तुझे अगर यकीन ना हो तो आजमा कर देख लेना, एक बार कदम बढ़ा कर तो देख लेना, तुझे मिलेगा वो हर कुछ जो तूने कभी सोचा भी ना था, एक बार Jharkhand Warrior के साथ कदम बढ़ा कर तो देख लेना। नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूं आप सभी छात्रों को आपके अपने परिवार Jharkhand Warrior पे। आज की क्लास बहुत है खास, क्योंकि हम आपको ले जाएंगे आपके सफलता के और भी पास। आज का सेशन है झारखंड करंट अफेयर, वार्षिक करंट अफेयर, एक ऐसा कलेक्शन जो आपके एग्जामिनेशंस में डायरेक्ट प्रश्न पूछे जाएंगे। ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, लेकिन आप सभी छात्रों से अनुरोध होगा कि इस वीडियो को पूरा देखिए। अगर पसंद आए एक लाइक कर देना, चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ये चैनल आपके सक्सेस में बहुत रोल अदा करने वाला है। ठीक है, और कमेंट भी करके मुझे जरूर बताना कि ये क्लास आपको कैसा लगा। अगला मैराथन हमारा आ रहा है एक हजार एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस का, Jharkhand GK का, एक भी प्रश्न बाहर जाने नहीं देंगे। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की क्लास को। मैं आपको बता दूं चौदह टॉपिक्स पढ़ रहे हैं करंट अफेयर के, और इन चौदह टॉपिक्स को हमने यहां पर पढ़ाया है जनवरी दो हज़ार तेईस से लेकर के दो हज़ार चौबीस तक। मजा आ जाएगा, टॉपिक वाइज थ्योरी भी है और एमसीक्यू भी हम लोग यहां पर कराए हुए हैं। ठीक है, एमसीक्यू एक्सपेक्टेड में है, थ्योरेटिकल आपको समझने के लिए। ठीक है, लेकिन उससे पहले आप सभी छात्रों को एक बहुत जरूरी बात कहना है बच्चा, अगर आपको फाइनेंशियली इश्यू है पढ़ाई करने में, और अगर आपने सपना देखा है कि भाई सीजीएल का एग्जाम हमें क्रैक करना है अगले दस दिनों के लिए, जो हमारे पास वक्त है उसमें क्या किया जाए, हम आपके लिए लेकर के आए हैं एक जबरदस्त क्रैश कोर्स। उसकी फीस क्या है पता है आपको? मात्र तीन सौ रुपया। ठीक है, तीन सौ रुपया में पूरा कंप्लीट पेपर टू आपको मिलेगा। क्वालिटी, ऐसा नहीं कि मैंने चार्जेस घटा दिए तो आपके क्वालिटी में कोई कॉम्प्रोमाइज होगा, बिल्कुल भी नहीं। आप क्लासेस ज्वाइन करेंगे आपको मजा आ जाएगा। ठीक है, पेपर टू के हिंदी, नागपुरी, खोरठा, अगर आपने इन तीनों में से कुछ भी लिया है आप क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ तीन सौ में अगले तीन दिनों के लिए। ठीक है, क्योंकि हमारे पास जो भी वक्त बचेगा उस पर पूरा का पूरा फोकस किया जाएगा। ठीक है, पेपर थ्री के छात्र अगर आपको चाहिए कि पेपर थ्री की क्लासेस कहां से करें सर, Jharkhand GK कहां से करें, कंप्यूटर कहां से करें, साइंस कहां से करें, रीजनिंग कहां से करें, ये सभी के लिए हमने चार्जेस रखा है ओनली फाइव हंड्रेड, ताकि इन कम समय में आप जो है आपकी बेहतरीन तैयारी हो सके क्रैश कोर्स से। ठीक है, तो अगले दो तीन दिनों के लिए आपकी क्लासेस यहां पर शुरू हो जाएंगी और हमारा ऐप आपको डाउनलोड कर लेना है जो कि प्ले स्टोर पे है। मैं आपको लिख के देता हूं, इन पंद्रह दिनों में जो क्वालिटी एजुकेशन आपको मिलेगा, हो सकता है कि आप इन पंद्रह दिनों में जीरो से हीरो तक भी जा सकते हैं और हो सकता है कि आप अपनी तैयारी जबरदस्त तरीके से कर सकते हैं। ठीक है, तो ये हमने आपको सबसे पहले बताया रैपिड फायर रिवीजन क्लासेस चलेगा। पेपर थ्री जो है थ्री नाइनटी नाइन, मैंने फाइव हंड्रेड के दिया, गलती से एक सौ बढ़ा भी दिया, लेकिन देखो थ्री नाइनटी नाइन है।
299 है सिर्फ और सिर्फ पेपर टू। अब सोचो इतना सस्ता कुछ नहीं हो सकता। पेपर थ्री की अगर हम बात करेंगे ना बच्चा, तो सभी के थ्योरी क्लासेस है, सभी के PDF नोट्स हैं एंड सभी के एक्सपेक्टेड जो है क्वेश्चन आंसर्स भी वहां पर दिए जाएंगे, ठीक है। लेकिन इसके साथ अभी आपकी लाइव क्लासेस भी होगा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे आने वाले दिनों में। ये चीजें सिर्फ सीजीएल के लिए है। इसकी वैलिडिटी तीस दिनों की होगी, मतलब अट्ठाईस फरवरी तक मान के चलो कि आपको ये वैलिडिटी मिलेगा, ठीक है। तो जितने भी बच्चे हैं बिल्कुल भी मत सोचना, जरा सा भी मत सोचना। तुम्हें अगर खोरठा की जरूरत है, मैंने पूरा खोरठा पढ़ाया है, मैं यूट्यूब पर बहुत ज्यादा समय नहीं दे पाता हूं खोरठा को लेकर के, समय ही नहीं दे पाता हूं, लेकिन खोरठा की जो कंटेंट है उसकी जो पावर है आप इसके अंदर जाने के बाद देखेंगे, ठीक है। उसके बाद हम दूसरे स्लाइड पर चलते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात टेस्ट सीरीज के बारे में, ये हमारा टेस्ट सीरीज का शेड्यूल है। Test series as per schedule हो रहा है। कल भी आपके टेस्ट सीरीज यहां पर लिए जाएंगे। पेपर टू के सारे टेस्ट सीरीज और पेपर थ्री के सारे टेस्ट सीरीज, एक ऐसा टेस्ट सीरीज कि आपके एग्जामिनेशंस का जो माहौल है ना वो आपके घर पे बना देने वाले हैं हम। मतलब एग्जामिनेशन सिलेबस और एग्जामिनेशन पैटर्न पे बेस्ड हमारा टेस्ट सीरीज आपके लिए अवेलेबल करा दिया गया है, जिसमें आप सभी स्टूडेंट एनरोल हो जाइए। ऐप आपको डाउनलोड कर लेना है, दोनों भाषाओं में टेस्ट होगा। पेपर थ्री के लिए हिंदी इंग्लिश दोनों भाषा रहेंगे। लेटेस्ट करंट अफेयर रहेंगे, दिसंबर तक के करंट अफेयर यहां पर इंक्लूडेड रहेंगे। इसके साथ साथ आपका रैंक आपको मेजर होगा, इतने हजार बच्चों ने ज्वाइन किया है तो आप देख सकेंगे कि हमारा झारखंड में रैंक क्या हो रहा है, हम कितने पानी में हैं, ठीक है। और पूरा टॉपिक वाइज वहां पर टेस्ट सीरीज नहीं है, बल्कि एग्जामिनेशन पैटर्न पे है। जैसे एग्जाम में सवाल पूछे जाते हैं उसी प्रकार से वहां पर सवालों को रखा गया है। तो हिंदी, नागपुरी, खोरठा और पेपर थ्री का जबरदस्त टेस्ट सीरीज यहां पर हमने लगा दिया है। ये कॉम्बो टेस्ट सीरीज है, आप जाइए और जाकर के ज्वाइन करके अंतिम समय में सीजीएल को उखाड़ के फेंकिए, ठीक है। आपको मजा आ जाएगा टेस्ट सीरीज देने में। देखो होता क्या है ना कि हम गलत टेस्ट सीरीज दे देते हैं, जैसे कभी ये पढ़ लेते हैं, कभी वो पढ़ लेते हैं, कभी टेस्ट सीरीज में आप देखते होंगे कि एक ही टॉपिक से दस बारह क्वेश्चन है, जबकि ऐसा नहीं है। टेस्ट सीरीज आपके सिलेबस पे बनना चाहिए, ठीक है, कि हाँ भैया ये ये टॉपिक है तो इससे इतने इतने सवाल आने चाहिए, इतने इतने सवाल, ठीक है। तो बिल्कुल भी देर मत करना, क्योंकि चार्जेस भी इसके बहुत कम है। ऐसा नहीं कि हम आपसे लूट रहे हैं, मेहनत लगता है उसी के चार्जेस ले रहे हैं। लेकिन याद रख लेना, इस टेस्ट सीरीज को लगाने के बाद आपको फील होगा कि हम बिल्कुल सही जगह पर आए हैं। डाउनलोड कर लो Jharkhand Warrior App जो कि प्ले स्टोर पर है, और जाइए टेस्ट सीरीज आप ज्वाइन करिए, ठीक है। मैंने सभी टेस्ट सीरीज का यहां पर पोस्टर लगा दिया है, कॉम्बो है, आप चाहे तो खोरठा और पेपर थ्री की भी साथ में ले सकते हैं, नागपुरी और पेपर थ्री का भी टेस्ट सीरीज साथ में ले सकते हैं, ठीक है। इलेवन JPSC की क्लासेस के लिए मैं आपको बता दूं कि इलेवन JPSC का एक एक डिटेल सबसे पहले यहां पर देने वाला हूं, चिंता की कोई बात नहीं है। कब इसका Notification आएगा पहले बता दिया जाएगा, रिलैक्स हो जाइए। और क्या कुछ भी है वो सारा चीज बता दिया जाएगा। सेवन टू टेंथ JPSC के सफलतापूर्वक समापन के बाद एक बार पुनः विज्ञापन आने वाला है इलेवेंथ JPSC का। हम तैयार हैं आपकी क्लासेस के लिए और ये क्लासेस आपके लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल होगा। एडमिशन ओपन कर दिया गया है, पेपर वन और पेपर टू। इंडिया के टॉप एजुकेटर आपको पढ़ाएंगे, मैं आपको पेपर टू पढ़ाऊंगा, आपको यकीन मानिए आपको मजा आ जाएगा। इसी के साथ शुरुआत करते हैं आज की क्लासेस को, जिसमें हम लोग झारखंड करंट अफेयर को ये करते हैं। थोड़ा सा एडवर्टाइजमेंट लंबा हो गया, एडजस्ट कर लेना क्योंकि जरूरी चीजें हैं। हो सकता है कि कोई बच्चा को टेस्ट सीरीज की जरूरत हो और उन्हें पता ना हो, आज मैंने इस वीडियो के माध्यम से बता दिया। अब बारी है आपकी झारखंड करंट अफेयर की। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और आगे बढ़ करके धुआंधार तरीके से करंट अफेयर का जादूगर बन जाओ।
झारखंड मंत्रिमंडल बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, हर एग्जामिनेशंस में पूछा जाएगा और यकीन मानिए मेरा, आपके 10 से 15 मिनट के वीडियोस, मतलब ये टॉपिक का 10 से 15 मिनट आपको एक नंबर दिलाने वाला है। तो चलिए इसको शुरुआत करते हैं। शुरुआत हमारी होगी झारखंड के माननीय मुख्यमंत्री जी से, श्री हेमंत सोरेन जी से। इनके पास बहुत सारे पद हैं और हम लोग बेसिकली इस झारखंड मंत्रिमंडल के टॉपिक्स में क्या जानना है ये पहले समझ लेते हैं। देखो, ये टॉपिक ऐसे तो जाना जाता है झारखंड में कौन क्या कहाँ, ठीक है, मतलब कौन कौन से व्यक्ति को किस मंत्री पद का प्रभार मिला है, या फिर झारखंड में कृषि मंत्री कौन है, झारखंड के पेयजल स्वास्थ्य मंत्री कौन है, ठीक है, शिक्षा विभाग के मंत्री कौन है, तो ये सारे सवाल एग्जामिनेशंस में पूछे जाते हैं। तो हम लोग देखते हैं कि हेमंत सोरेन जी के पास कौन से सीट्स हैं या फिर कौन से मंत्री का पदभार मिला है। तो शुरुआत हमारी यहीं से हो रही है, ठीक है। आपको ये चीज़ें समझ में आ गई कि कौन व्यक्ति किस मंत्री के पद पर आश्रित हैं। अब यहाँ से सवाल पूछेगा, हम अभी डिस्कस कर देंगे, आप उसे अच्छे तरीके से नोट डाउन कर लीजिएगा, एग्जाम में एक सवाल श्योर आ जाएगा। झारखंड के मुख्यमंत्री के पास, यानी कि माननीय हेमंत सोरेन जी के पास कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग इन्हीं के पास है। गृह कारा विभाग सहित मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग संसदीय कार्य सहित इनके पास है, ठीक है। मैं आपको बता देना चाहता हूं, इनके पास अभी वर्तमान में एक और पद शामिल किया गया है जिसका नाम है स्कूली शिक्षा साक्षरता साक्षरता, ठीक है, आप इसे लिख लेंगे, स्कूली शिक्षा साक्षरता विभाग। और वैसे सारे विभाग कार्य जो अन्य मंत्रियों को आवंटित नहीं है वो इनके पास है। तो बेसिकली आपको याद रख लेना है कि स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग हेमंत सोरेन जी के पास है, ये पद इनको अभी संभालना है। वहीं पर कार्मिक प्रशासन सुधार और गृह कारा विभाग, सचिवालय सहित ये सभी के पास, मतलब ये सारे जो मंत्री पद हैं वो इनको मिला है। और ये पॉइंट आपको अभी याद रख लेनी है, ठीक है। दो तीन बार देखोगे कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा और एग्जामिनेशंस में सवाल बन जाएंगे। क्लियर। अब यहाँ तो हमने कर लिया, चूंकि ये फेमस चेहरा है तो हम लोग ने इनको बहुत आसानी से कर लिया। अब बारी है श्रीमती जोबा मांझी। श्रीमती जोबा मांझी ये भी कैबिनेट मंत्री हैं, ठीक है। अब इनके बारे में आपको जानना है कि इनको कौन सा पदभार मिला है, तो मैं आपको बता देना चाहता हूं, चूंकि ये महिला हैं और इसीलिए आपको याद रख लेना है कि महिला बाल विकास और सामाजिक सुरक्षा जो विभाग है वो इनको मिला है। अगर हम कहें इसको दूसरे भाषा में तो सामाजिक कल्याण और महिला एवं बाल विकास विभाग श्रीमती जोबा मांझी के पास है। अब यहाँ पर याद रखने वाली बात यह है कि आपको कैबिनेट मंत्री में आपको ये पहली महिला नजर आई, अब आगे आएगा या नहीं आएगा ये आप खुद देखेंगे, लेकिन आप याद रख लीजिएगा चूंकि जोबा मांझी एक महिला है, इनको मिला है पोस्ट कौन सा, महिला बाल विकास व सामाजिक सुरक्षा विभाग। यहां तक तो क्लियर है जी, क्लियर है। यानी कि दो हमने अभी तक कर लिया। अब तीसरा पे आते हैं। तीसरा श्री सत्यानंद भोक्ता, झारखंड के श्रम रोजगार प्रशिक्षण और कौशल विभाग के मंत्री के रूप में इनको ये विभाग जो है वो सौंपा गया है। देखो अब कुछ कुछ ना ट्रिक लगाना पड़ेगा, जैसे याद करने के लिए हमें कोई चीज़ें एग्जैक्ट याद नहीं रहेंगी, बट अपने माइंड को ये चीज़ बताना होगा कि ऑप्शन के अकॉर्डिंग ये आंसर होगा। जैसे बात हो रही है रोजगार की, और यहाँ पर एक वर्ड छुपा है सत्य। अब आप लोग खुद जानते हैं कि रोजगार के नाम पर क्या सत्यता है, क्या मिथ्या है, ठीक है। तो ये सत्य और रोजगार को आप कनेक्ट कर लेना, ठीक है, कि क्या सत्य बोला जा रहा है, क्या नहीं बोला जा रहा है। क्लियर। तो ये सत्यानंद भोक्ता जी जो हैं वो झारखंड के श्रम रोजगार प्रशिक्षण और कौशल विभाग के मंत्री हैं। हमने अभी तक तीन कंप्लीट कर लिया। चौथा आते हैं हम लोग हफीजुल हसन अंसारी, ठीक है। और यहाँ से सवाल आपके एग्जामिनेशंस में आ, हो सकता है कि पूछा जाए, ठीक है। आ, इनसे पहले इनके पिताजी जो थे वो मंत्री प्रभार में थे, लेकिन बाद में इनको दिया गया, आप लोग को बहुत अच्छे तरीके से पता है। हफीजुल अंसारी जी का जो मंत्री पद में, झारखंड कैबिनेट में जो मंत्री के पद पर हैं, उनका विभाग है अल्पसंख्यक खेल एवं पर्यटन विभाग। तो हमने आपको पहले भी बताया है और आज भी मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि मान लो कि ये खेल मंत्री हैं, ठीक है, मान लो कोई पर्यटन मंत्री हैं, यही है, ठीक है, क्लियर। आपको याद रखना है तो सिर्फ और सिर्फ याद रखना है अल्पसंख्यक, बाकी आप खुद याद रख लेंगे। वो कैसे याद रखोगे? मान लो कि यहाँ पर कोई बच्चा खेल रहा है, ठीक है, या फिर आप भी आप ही खेल रहे हो, तो नहीं कहते हैं कि हाँफ गए हो, खेलते खेलते जो है ना हाँफ जाते हैं पूरा, जो है सो हपनी छूट जाता है। बस याद रख लिया हमने कि भाई खेलेंगे तो हफनी आ जाएगा। अच्छा, पर्यटन विभाग कैसे याद रखोगे? यार कहीं पर घूमने जा रहे हो, पर्यटन स्थल जा रहे हो, कोई हिल्स चढ़ रहे हो, ठीक है, तो वहां पर तो ऑटोमेटिक एनर्जी डाउन होगा, वहां भी कहोगे कि यार हफनी हो गया, समझ में आया कि नहीं? तो ये हफीजुल हसन अंसारी, आपको ये याद रख लेना है कि ये खेल मंत्री और पर्यटन विभाग भी इनको दिया गया है। साथ ही साथ इनको संस्कृति और अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री भी ये झारखंड के हैं। क्लियर हो गया जी। अब बढ़ते हैं हम लोग आगे। बेबी देवी, ठीक है, यहां पर ये चीजें हमने गलत कर दो, क्लियर हो गया। सिर्फ याद रख लेना है उत्पाद एवं मद निषेध विभाग। बेबी देवी आपको पता होगा झारखंड के पूर्व शिक्षा मंत्री स्वर्गीय श्री जगन्नाथ महतो जी की वाइफ हैं, और ये वर्तमान में इनको जो पद मिला है वो उत्पाद एवं मद निषेध विभाग का इनको प्रभार दिया गया है। तो एग्जामिनेशंस में मेरे अनुसार यहाँ से सवाल पूछे जा सकते हैं। बेबी देवी से सवाल जो है आपके अपकमिंग एग्जामिनेशंस 2024 में पूछा ही जाएगा, इसलिए आप इसे याद रख लीजिएगा, उत्पाद एवं मद निषेध विभाग। क्लियर हो गया। अच्छा, अब यहां पर आ जाता है हमारा बन्ना गुप्ता। अब यहां पर हमने कोई ट्रिक नहीं बताया, ट्रिक इसलिए नहीं बताया क्योंकि आपके माइंड को मैंने ये सूचना दे दी कि बाबू बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे है श्री बन्ना गुप्ता जी, ये झारखंड के स्वास्थ्य और चिकित्सा एवं परिवार कल्याण विभाग के मंत्री हैं, और साथ ही साथ इनको जो विभाग मिला है वो मिला है आपदा प्रबंधन विभाग। तो ये दो मुख्य रूप से आपको याद रख लेना है कि ये स्वास्थ्य मंत्री हैं, ठीक है। बन्ना गुप्ता झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री हैं। हम लोग कहते हैं ना यार कि स्वास्थ्य जो को ना सही बना के रखना पड़ेगा, बना करके रखना पड़ेगा, परिवार को सही बना करके रखना पड़ेगा, ठीक है, ताकि हम लोग आपदा से निपट सके, ठीक है। यानी कि हम ऐसा मजाकिया वाला ट्रिक नहीं, आप अपने अकॉर्डिंग भी चीज़ों को समझ सकते हैं कि स्वास्थ्य को सही बनाना है बन्ना गुप्ता याद रख लेना है। क्लियर? स्वास्थ्य सही रहेगा, सब कुछ सही रहेगा। तो झारखंड के बन्ना गुप्ता जी जो हैं वो झारखंड के स्वास्थ्य एवं चिकित्सा मंत्री के रूप में अभी कार्यरत है। अगला जो आता है वो आता है रामेश्वर उरांव जी। ये वित्त विभाग के मंत्री जो है इनको मिला है, कह सकते हो वित्त मंत्री। और इसको पूरा अगर हम पढ़ा जाए तो पढ़ा जाएगा वित्त या वाणिज्य कर, खाद्य योजना एवं विकास, सार्वजनिक वितरण और उपभोक्ता मामले के ये मंत्री हैं। अब देखो बात हो रही है पैसा कौड़ी की, ठीक है, खूब पैसा उड़ा है ये छोड़ा जे है ने, खूब पैसा, वित्त विभाग है भैया, सारा हिसाब किताब बांटना भी है, उपभोक्ता के मामलों को भी सुनना है, है ना। तो हम हम कह रहे हैं कि तुम्हें ना सिर्फ उरांव याद रख लेना है, हालांकि आपको अभी और उरांव मिलेंगे कि नहीं वो छोड़ दो, लेकिन फिलहाल में आपको ये याद रख लेना है उरांव। नहीं कहते हैं पैसा उड़ा दिया, तो ये याद हो जाएगा कि नहीं भैया सर ने कहा था कि कोई उरांव करके है पैसा उसा वाला मामला में, ठीक है, तो ये उरांव याद रख लेना कि पैसा उड़ा रहा है, समझ में आया कि नहीं। तो ये श्री रामेश्वर उरांव भी हमारा कंप्लीट हो गया। अब आते हैं बादल पत्रलेख जी, श्री बादल पत्रलेख जी, ये झारखंड के कृषि, सहकारिता, पशुपालन एवं मत्स्य विभाग के मंत्री हैं। अब इनके नाम में ही सब कुछ छिपा हुआ है, बादल। अब कौन नहीं जानेगा भाई कि कृषि और बादल का क्या संबंध है, तो इनको इनके नाम के जैसा इनको प्रभार मिला है, तो ये झारखंड के कृषि मंत्री हैं, ठीक है। बादल गाना भी बीच में चला था, आ, छोड़ो खैर गाना पे तो हट जाओ, लेकिन कृषि और बादल से क्या रिलेशन है आप खुद समझ लीजिए। अगर बादल में बारिश होगी तो फसल अच्छे उगेंगे, कृषि अच्छा होगा, है कि नहीं। बाकी पशुपालन और मत्स्य विभाग ये भी आपको साथ में याद रख लेना है। अगला आता है मिथिलेश कुमार ठाकुर जी, ये झारखंड के पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के मंत्री हैं, ठीक है। क्या नाम है इनका? श्री मिथिलेश कुमार ठाकुर जी। सवाल पूछेगा कि पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के मंत्री झारखंड के कौन है, याद रख लेना होगा मिथिलेश कुमार ठाकुर। याद रख लेना, कैसे भी ट्रिक लगा लेना, जैसे कि यार पनिया बड़ी मीठ है, है कि नहीं, हमें मीठ मिथिलेश लिखा हुआ है, मीठ कह लेना कि पानी तुम्हारे यहाँ का जो है ना बड़ी मीठा है वो, समझ में आया कि नहीं। तो ये मीठ और पानी इसे कनेक्शन कुछ भी लगा करके इसको याद रख लेना है। अब आते हैं हम लोग चंपई सोरेन जी, ठीक है, अब इनके बारे में जानना है। तो सबसे पहले यहाँ पर लिख लीजिए आप लोग कि अनुसूचित जाति एवं पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जनजाति विभाग के ये मंत्री हैं, ठीक है। ये पॉइंट आपको याद रख लेना पड़ेगा, क्लियर है ना। अल्पसंख्यक कल्याण छोड़ करके अनुसूचित जन, अनुसूचित जाति, पिछड़ा वर्ग और अनुसूचित जनजाति विभाग के ये मंत्री हैं, ठीक है। इनके साथ साथ ये परिवहन विभाग भी इनके पास है, याद रख लेना। परिवहन चार पाई फोर व्हीलर वाह हो, ठीक है कि नहीं, तो फोर व्हीलर चार पाई मतलब गाड़ी की बात हो रहा है, परिवहन विभाग, साथ ही साथ इनका ये भी इनका मंत्री प्रभार इनको दिया गया है। आगे आते हैं हमारा आलमगीर आलम जी, ये झारखंड के ग्रामीण विकास, ग्रामीण कार्य, पंचायती राज, संसदीय कार्य विभाग के ये मंत्री हैं। अब हमें ना यहाँ पर कनेक्ट करना पड़ेगा कि देखो पंचायती राज तो हमें याद है कि गांव घर से ही रिलेटेड है, लेकिन आलमगीर आलम को हम ग्रामीण विकास कैसे याद रखेंगे? तो देखो मैं विद इन सेकेंड ट्रिक बताता हूँ, भले आपको फालतू लगे लेकिन बाकी आप अपना ट्रिक लगा लेना, ठीक है। लेकिन मैं आपको याद करने का एक फंडा बताता हूँ। देखो होता क्या है ना कि गाँव में तुम जल्दी सो जाओगे और ऑटोमेटिक वहाँ के लोग जो होते हैं ना वो सुबह जल्दी उठ जाते हैं, गाँव वाले लोग। उनको कभी भी अलार्म की ज़रूरत नहीं होती है। किसको? गांव वाला को। अब चार पाँच बजे देखिएगा हड़िया बर्तन बज रहा है, बर्तन धोवा रहा है, गाय बैल डोंडा रहा है, सब चीज़ कर रहा है, समझ में आ रहा है कि नहीं? तो ये अलार्म वाला यहाँ पर सीन हो रहा है, तो याद रख लीजिएगा अलार्म की ज़रूरत नहीं है। कहाँ पर? गांव में, विलेजेस में, है ना। तो ये पॉइंट याद रख लीजिएगा कि आलमगीर आलम जो हैं वो ग्रामीण विकास और ग्रामीण कार्य और पंचायती राज मंत्री हैं, ठीक है। अब हमने भाई बहुत अच्छे से समझ लिया और बहुत अच्छे से कंप्लीट कर लिया कि झारखंड के मंत्रिमंडल में कौन क्या है। चलो कंप्लीट हो गया कि नहीं? बहुत बढ़िया। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, है कि नहीं? बहुत शानदार। वीडियो अगर पसंद आता होगा ना बाबू तो वीडियो को लाइक करते हुए चलना, कंजूसी मत करना। और अगर ज़्यादा पसंद आ जाए तो कमेंट बॉक्स में लिख देना कि सर बड़ी मज़ा आ रहा है, ताकि हम इससे भी खतरनाक वीडियो लाते रहें आपके लिए। अब हमने सबके बारे में जान लिया है तो झारखंड के राज्यपाल के बारे में भी जानना होगा, ठीक है। सीपी राधाकृष्णन जी, अभी सिर्फ नाम याद रख लीजिए, चंद्रा पोनुसामी राधाकृष्णन इनका पूरा नाम है, सीपी जो कि हमने शॉर्ट फॉर्म में कहा, और ये झारखंड के वर्तमान में राज्यपाल हैं, ठीक है। बाकी विस्तार रूप से हम लोग आगे हम लोग इनके बारे में डिटेल कि ये पहले कहाँ थे और ये कब झारखंड में ज्वाइन किए, मतलब इनको कब राज्यपाल का भार मिला, ये सारी चीज़ें हम लोग आगे समझेंगे। आगे देखते हैं, आगे आ जा रहा है हमारा, अरे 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 भगा दे रहे हैं सर, क्या बात है। देखो बच्चा यहाँ पर समझने की कोशिश करो, इसका ना पूरा का पूरा PDF मैं आपको Telegram ग्रुप Jharkhand Warrior पे शेयर कर दूंगा, ठीक है, जहां पर आपको इसका पूरा PDF मिल जाएगा। मतलब चौदह टॉपिक में आठ टॉपिक के PDF आपको Telegram पे मिलेंगे।
ठीक है, और अभी वर्तमान में, ओके, तो Jharkhand Warrior Telegram ग्रुप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पर जाकर के ज्वाइन कर लीजिएगा। अब हम इसको नहीं बताएंगे। अब पूछोगे क्या क्यों सर? देखो ये चीज़ें ना वन लाइनर है और ये चीज़ें मैं आपके ऊपर सौंप देता हूँ, ठीक है। जैसे झारखंड विधानसभा के अध्यक्ष कौन है, प्रभारी सचिव विधानसभा कौन है, नेता प्रतिपक्ष में कौन है, ठीक है। अभी इसको नहीं डिस्कस करने वाले हैं क्योंकि हमारा बहुत सारा टॉपिक्स कवर करना है, समझ में आ रहा है कि नहीं? तो ये मैं आपको PDF फॉर्म में दे दूंगा, लेकिन मैं आपको अभी ये बता सकता हूँ कि इसमें से सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट क्या है। देखो यहाँ बच्चा ध्यान से समझ लीजिएगा, जितने भी यहाँ पर मैंने लिख रखा है या फिर दे रखा है, ये पूरा PDF आपको मिलेगा तो आप रिवीजन कर लीजिएगा। लेकिन मेरे अकॉर्डिंग लोक लेखा समिति बहुत इंपॉर्टेंट है कि नीलकंठ सिंह मुंडा जी लोक लेखा समिति से जुड़े हुए हैं और ये पॉइंट आपको याद रख लेना है, ठीक है। बाकी आगे भी हम आपको लेके चलते हैं, बाकी टेंशन की कोई बात नहीं है, अभी हम आपको बहुत लंबा क्लास लेकर के जाने वाले हैं, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर है कि झारखंड के लोकसभा सदस्य, ठीक है, आपको पता होगा कि लोकसभा में सदस्यों की संख्या कितनी है झारखंड की, तो आप कहेंगे कि सर 14 है। तो ये 14 में से कौन कितने आ, कौन कौन से पार्टी के हैं, ये पॉइंट याद रख लेना होगा। क्लियर? मतलब सांसदों के बारे में आपको यहाँ पर जानने की ज़रूरत है। जैसे आपको यानी कि number one, number two, number three, number four, आपको एक ही दिन याद नहीं करना है, आपको तीन चार पाँच इसके लिए टाइम ले लेना है, ठीक है। यहाँ पर देख लीजिए मैक्सिमम जो है वो बीजेपी से आपको नज़र आ रहे हैं। ये गिरिडीह के जो जो हैं चंद्रप्रकाश चौधरी जी, ये आजसू के हैं। फिर आपको बीजेपी ही नज़र आएंगे, उनका जो राजनीतिक पार्टी है। फिर यहाँ पर जेएमएम है, कांग्रेस है, राजमहल से विजय कुमार हांसदा जी, जेएमएम और कांग्रेस गीता कोड़ा सिंहभूम। तो ये पॉइंट जो है लोकसभा में जो निर्वाचित सदस्य हैं उनके बारे में यहाँ पर मैंने लिस्ट बना करके दिया है, ताकि आप चीज़ों को याद कर सकें। हो सकता है कि सवाल पूछे या ना पूछे, मादा में टेंशन मत लेना, आराम से याद हो जाएगा, ठीक है। वहीं पर राज्यसभा में सदस्यों की संख्या के बारे में भी दे दिया है, जैसे छः है अगर मान लेते हैं तो छहों का नाम हमने लिख दिया है कि कौन कौन है और किस पार्टी से है, ठीक है। इनका कार्यकाल कब से कब तक होगा। तो परेशानी की कोई बात नहीं, इसे डिस्क्राइब करने की भी ज़रूरत नहीं है, आप ये वन लाइनर चीज़ें हैं और आप इसे कर लेंगे। आगे बढ़ते हैं जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे जितने भी आयोग हैं उसके अध्यक्ष वर्तमान में कौन है, ठीक है, और जिसमें से मैं टिक लगा रहा हूं उसी को आपको याद कर लेना है। झारखंड लोक सेवा आयोग यानी कि JPSC, Jharkhand public service commission के जो अभी अध्यक्ष हैं वो है डॉक्टर मेरी नीलिमा केरकेट्टा, ये यहाँ की अध्यक्ष हैं, ठीक है। वहीं पर झारखंड कर्मचारी चयन आयोग यानी कि JSSC के जो अध्यक्ष हैं वो है नीरज सिन्हा जी, ठीक है। और जैक जो क्लास टेंथ और ट्वेल्थ की परीक्षा आयोजित कराती है उसके जो अध्यक्ष हैं वो हैं अनिल कुमार महतो। तो ये तीन मोस्ट ऑफ, मोस्टली ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपको ये तीन याद रख लेना। इसके अलावा आप अपने अकॉर्डिंग याद रख लीजिएगा जो कि आपके लिए बेनिफिशियल होगा, लेकिन तीन मेरे नज़र में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी मैं आपको बात बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पर भी सवाल पूछे जाते हैं कि कौन पदाधिकारी किस पद पर है। जैसे झारखंड के वर्तमान मुख्य सचिव कौन है, तो एल खयांगते करके हम टर्म करेंगे इसको, ये झारखंड के वर्तमान मुख्य सचिव हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट होगा। मुख्य सचिव एल खयांगते, मतलब जो नाम आपको ये नया नजर नहीं आ रहा है, बड़ा अटपटंगा सा लग रहा है, लेकिन याद तो रखना पड़ेगा। मुख्य सचिव है कौन? एल खयांगते। वहीं पर पुलिस महानिदेशक में जो है वो है अजय कुमार सिंह, ठीक है। अजय कुमार सिंह झारखंड के पुलिस महानिदेशक के पद पर आश्रित हैं। और झारखंड राज्य चुनाव मतलब कि आयुक्त जो हैं, निर्वाचन आयुक्त, वो है डी के तिवारी। तो मेरे हिसाब से यहाँ पर भी तीन हमने इंपॉर्टेंट बताया। देखो पढ़ना तो बहुत कुछ है, लेकिन इंपॉर्टेंट भी पढ़ना ज़रूरी है। पहले हम इंपॉर्टेंट पढ़ेंगे, बाकी याद नहीं हो तो बाद में हम देख लेंगे, ठीक है कि नहीं। अब यहाँ पर हमने बता दिया, अब यहाँ पर तीनों हमने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टिक लगा दिया है कि बाबू तुम्हें ये तीनों चीज़ कवर कर लेने हैं किसी भी कीमत पे। एक तो पुलिस महानिदेशक, दूसरा राज्य निर्वाचन आयुक्त और तीसरा मुख्य सचिव। क्लियर है? अब हम बात करेंगे आपके कि राज्यपाल के प्रधान सचिव कौन है, मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव कौन है। तो याद रख लेने वाली बात यह है कि राज्यपाल के जो प्रधान सचिव हैं वो है नितिन मंदन कुलकर्णी और मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव हैं वंदना डाडेल। ये काफ़ी बार आपने सुना भी होगा नाम, ये जाना भी होगा, आपको देखने को मिला भी होगा। तो ये तीन फैक्ट इधर भी याद कर लेने ज़रूरी हैं। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। अब हमारा आ जाता है सवाल जहां से फंस जाता है एग्जाम में सवाल। ये one of the most important है, इसीलिए हमने इसको साइड कर लिया। ये झारखंड उच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश हैं वो वर्तमान में न्यायमूर्ति संजय कुमार मिश्रा जी हैं। वहीं पर महाधिवक्ता की बात करें तो राजीव रंजन जी हैं। अब यहाँ पर देखो दो चीज़ याद रख लेना, कंफ्यूजन कभी भी नहीं करोगे। एक संजय कुमार मिश्रा जो झारखंड उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं, तो दूसरा झारखंड पुलिस महानिदेशक का अजय। संजय और अजय, ये दोनों चीज याद रख लेना पड़ेगा। अजय जो है वो पुलिस विभाग में है, जो कभी नहीं हार मानते हैं, समझ में आ रहा है कि नहीं, डट करके लड़ जाते हैं। और संजय जो है उनको बड़े बहुत मतलब बढ़िया तरीके से डिसीजन देना होता है। संजय धीरज रख के चीज़ों को बोलते हैं। तो संजय जो है मतलब न्यायमूर्ति माननीय संजय कुमार मिश्रा जी जो हैं वो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं। ये पॉइंट भी हमें याद रख लेना होगा। क्लियर हो गया जी सर। अभी इंपॉर्टेंट चीज़ों को करा रहा हूँ, ये मत कहना है कि सर ने स्किप करा दिया। देखो याद करने के लिए तुम्हें PDF तो मिलेगा ही, तो चिंता की क्या बात है, तो आप चिंता बिल्कुल भी नहीं करेंगे। अब यहाँ पर कुछ खेल संगठनों के अध्यक्ष के भी सवाल यहाँ पर देखने को मिल रहा है। जैसे कभी-कभी पूछ लेता है कि भैया तीरंदाजी संघ के कौन है, भारतीय तीरंदाजी संघ के अध्यक्ष कौन है, हमने कह दिया अर्जुन मुंडा। तो ये सवाल बनता है एग्जामिनेशंस में, ठीक है, एक बार नहीं कई दफा। चलो ये भी क्लियर हो गया। अब यहाँ पर खेल संगठनों के अध्यक्ष से ना, ये तीरंदाजी संघ याद रख लीजिएगा और ओलंपिक संघ, ठीक है। बाकी सारा कुछ इंपॉर्टेंट है, लेकिन वन लाइनर चीज़ों को मैं क्या ही रटवाऊं, ठीक है, ये आपको आपके ऊपर हम छोड़ दे रहे हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बच जाता है, ये दो चीज़ें जो कि केंद्रीय मतलब झारखंड के कोई मिनिस्टर है या फिर कोई पॉलिटिकल है जो कि केंद्रीय कैबिनेट में मंत्री पद पे हैं, तो ये बहुत बड़ा बात है, ऐसे में सवाल बन सकता है भाई। तो झारखंड के अर्जुन मुंडा जो कि पूर्व मुख्यमंत्री भी रहे हैं झारखंड के 3 बार, वो कैबिनेट में, सेंट्रल कैबिनेट की मैं बात कर रहा हूँ, वहां पर जनजातीय मामलों के कैबिनेट मंत्री और कृषि मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार भी अभी इनके पास है। किनके पास? अर्जुन मुंडा के पास, ठीक है। वहीं पर कोडरमा के सांसद श्रीमती अन्नपूर्णा देवी, हम कह सकते हैं कि इनको शिक्षा राज्य मंत्री का पदभार मिला है, ठीक है। तो ये दो मंत्री, दो व्यक्ति झारखंड के जो केंद्रीय कैबिनेट में अपना रोल अदा कर रहे हैं, अपना सेवा कर रहे हैं, तो वो एक है अर्जुन मुंडा, तो दूसरा है अन्नपूर्णा देवी, ठीक है। तो ये जो हमारा पार्ट रहा है अभी, कौन क्या, ये जो पार्ट हमने अभी किया है, उससे एग्जामिनेशन में सवाल फंसेगा ही फंसेगा। मतलब आप अगर पूरा भी घूम ले, चारों तरफ घूम ले, तो मैं आपसे ये बात कहूँगा कि बाबू तुम्हारे एग्जाम में यहाँ से सवाल पूछे जा रहे हैं, इसे तुम आंख बंद करके याद कर लो। तो ये हमने राज्य, राज्य के जो मंत्रिमंडल से लेकर के जो भी चीज़ें हैं वो हमने समझा। अब बढ़ते हैं हम लोग आगे नेक्स्ट स्टेप टॉपिक की ओर, जहां से और भी करंट अफेयर को मजबूत बनाते हैं। हमारा अगला टॉपिक है झारखंड का प्रतीक चिन्ह। आपके आगामी जितने भी एग्जामिनेशंस हैं वहां पर इस टॉपिक से सवाल पूछे जा सकते हैं। आप सभी छात्रों को पता होगा कि 2019 में जब विधानसभा चुनाव हुए तो झारखंड में नई पार्टी ने सरकार बना लिया। यानी कि पहले हमारे पास इस राज्य में बीजेपी की सरकार हुआ करती थी, लेकिन 2019 के बाद जब इलेक्शंस हुए, विधानसभा चुनाव हुए, उसके बाद नई सरकार बनी जेएमएम और कांग्रेस के गठबंधन से।
चुनाव होने के बाद, रिजल्ट आने के बाद हमारा जो राज्य का प्रतीक चिन्ह है उसमें भी बदलाव देखने को मिला, यानी कि नया प्रतीक चिन्ह हमें मिल गया। ऐसे में अभी तक JSSC की परीक्षाओं में सवाल नहीं पूछे गए हैं इससे पहले, जबकि ये वीडियो अपलोड हो रहा है उससे पहले, लेकिन आने वाले समय में आपके एग्जामिनेशंस में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल अदा करेगा। तो हमें यह जानना है इस नए प्रतीक चिन्ह के बारे में, हमारे राज्य का प्रतीक चिन्ह कैसा है, किस प्रकार इसको बनाया गया है और क्या-क्या विशेषताएं इस प्रतीक चिन्ह में शामिल है। आइए हम लोग विस्तार से समझते हैं। तो सबसे पहले आप अपने स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होंगे ये प्रतीक चिन्ह, ये एक वृत्त आकार का प्रतीक चिन्ह है। इसे ध्यान से आप लोग देख लीजिए, यह आकार वृत्त है, इसका आकार और जो कलर आपको नजर आ रहा है वो हरा हरा नजर आ रहा है। हरा यानी कि हरियाली, हमारे झारखंड राज्य की हरियाली। इसकी विशेषताओं को भी जानेंगे, लेकिन यहाँ पर आप देख लेना कि ये जो आकार है वृत्त है। ध्यान देने वाली बात जो आपके माइंड को याद कराना है वो ये है कि ऊपर की ओर, इस वृत्त आकार के सबसे ऊपर की ओर हिंदी भाषा में झारखंड सरकार लिखा हुआ है, वहीं पर नीचे की ओर अंग्रेजी भाषा में गवर्नमेंट ऑफ झारखंड लिखा गया है। अब ये चीज़ आपको क्लियर हो गया होगा, ऊपर की ओर झारखंड सरकार और नीचे की ओर गवर्नमेंट ऑफ झारखंड। बीच में आप देखिएगा सत्यमेव जयते, ये जो तस्वीर आपको नजर आ रही है ये भी आपको याद करना है। याद इसलिए करना है, ये अशोक स्तंभ जो है आपको नोट डाउन कर लेना है। ऊपर की ओर हिंदी में, नीचे की ओर अंग्रेजी में और बीच में अशोक स्तंभ। आइए इसको और विशेष रूप से जानने की कोशिश करते हैं कि कब इसका लॉन्च किया गया, इसको कब कब इसकी शुरुआत हुई। तो सबसे पहले यहाँ पर हमने लिख रखा है कि 14 अगस्त 2020, जब झारखंड की राज्यपाल थी द्रौपदी मुर्मू। वर्तमान में ये द्रौपदी मुर्मू झारखंड की पूर्व राज्यपाल, भारत देश की राष्ट्रपति है और ये बहुत गौरव की बात है। पूर्व राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने 14 अगस्त 2020 को रांची के आर्यभट्ट सभागार में इसका अनावरण किया। ध्यान रखने वाली बात यह है कि ये डेट था 14 अगस्त, लेकिन इस प्रतीक चिन्ह को प्रभावी रूप से जो लागू किया गया वो किया गया 15 अगस्त 2020। हो सकता है आपके एग्जामिनेशंस में पूछ लेगा कि किस सभागार से इसका अनावरण किया गया, उससे तिथि से भी आप कंफ्यूजन हो सकता है। इसलिए आपको याद रखना है 14 अगस्त को अनावरण किया गया और 15 अगस्त 2020 से पूरे राज्य में इसको लागू कर दिया गया।
अब इस वृत्ताकार आकृति में क्या-क्या चीज़ें शामिल है हमारे प्रतीक चिन्ह में, वो चीज़ हमें याद करना होगा। जैसे हमारे वृत्ताकार जो प्रतीक चिन्ह है उसके पहले खंड में झारखंड सरकार लिखा गया है हिंदी और अंग्रेजी भाषा में। वहीं पर दूसरे खंड में 24 हाथियां दर्शाई गई हैं। ध्यान रखने वाली बात यह है कि हाथियों का जो कलर है वो सफ़ेद है। एग्जामिनर आपको कंफ्यूज करने के लिए हाथियों के कलर से संबंधित सवाल दे सकता है। तीसरे खंड में 24 पलास के फूल हैं। चौथे खंड में 48 नर्तक सौरा चित्रकारी का भी इसमें चित्र यहाँ पर अंकित है। वहीं पर पांचवा खंड में 60 सफेद वृत्त हैं और केंद्रीय खंड में अशोक स्तंभ है। अब इसको हम लोग थोड़ा सा समझने का प्रयास करते हैं अपने तरीके से। ध्यान से देखिएगा इस तस्वीर को कि ये जो हमारा पहला खंड है जहाँ पे झारखंड सरकार लिखा हुआ है, वहीं पर दूसरे खंड की अगर हम बात करें तो हाथियों की संख्या 24 है। हमेशा याद रख लेना है कि हाथी जो थे चित्रकारी में वो कितने थे, वो 24 थे। ठीक है, इसे मैं सही स्पेलिंग लिख दूं जी, ठीक है। वहीं पर तीसरा खंड में पलास के फूल के बारे में बताया गया है कि पलास के जो फूल हैं वो भी कितने हैं, वो भी 24 हैं। इसको भी हमने याद कर लिया। और चौथा खंड जो है वो यहाँ पर देख लेना है कि 24 से सीधा ये 48 हो गया और 48 में सौरा चित्रकारी नृत्य करते हुए यहाँ पर प्रदर्शित किए गए हैं। यानी कि 24 हाथी है, 24 पलास के फूल हैं और 24 के यानी कि दोनों 24 24 हैं। एंड हम आगे बढ़ रहे हैं 48 में, जिसमें सौरा चित्रकारी यहाँ पर शामिल है। वहीं पर ये पांचवा खंड अगर हम नज़र डालें तो इसमें डॉट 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 जो वाइट वाइट कलर का आपको दिख रहा है, जिसको हम लोग सफ़ेद वृत्त बोलेंगे, इसकी जो संख्या दर्शाई गई है वो 60 दर्शाई गई है। ध्यान दीजिएगा कि इसका भी जो कलर है वो सफ़ेद है। सबसे पहले तो हमें ये याद रख लेना है कि 24, 24, 48 और 60, ठीक है, ये चीज़ें हमें याद कर लेनी है। परीक्षा में जो सवाल पूछे जाएंगे वो पूछे जाएंगे कि बताओ यार प्रतीक चिन्ह में हाथियों की संख्या कितनी है, पलास की संख्या कितनी है और ये 48 क्या है, सौरा चित्रकारी, सफ़ेद डॉट की संख्या कितनी है। तो ये चीज़ें हमें याद रख लेना होगा। और ये जो बीच में है वो किसकी तस्वीर है, ये हमने पढ़ लिया, हमने जान लिया और हमें याद भी हो गया। मतलब 24, 24, 48 और 60। क्लियर है।
अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। आखिर ये जितने भी, अगर हम बात करें हाथी की, तो हाथी की क्या विशेषता है, इस प्रतीक चिन्ह में हाथी को क्यों शामिल किया गया है, पलास के फूल को क्यों शामिल किया गया है। वास्तव में आपको जानकारी है इस बात की कि हाथी हमारे राज्य का जो है वो राजकीय पशु है, ठीक है। वहीं पर पलास भी फूल है, है ना। अब इसकी विशेषताओं से सवाल पूछे जाएंगे। ये जो वृत्त आकार यहाँ पर दिया गया है ये दर्शाता है राज्य की प्रगति को, और वृत्तों के खंडों में हरा रंग, जैसा कि हमने आपको कहा था कि हमारा जो वृत्त है वो ग्रीन ग्रीन दिखता है, ये ये बताता है कि झारखंड की जो हरी भरी धरती है वो वन संबंध जो संपदा है वो परिपूर्ण है। वहीं पर सफ़ेद हाथी झारखंड का ऐश्वर्य एवं प्रचुर प्राकृतिक संसाधन को दर्शाता है। ये पॉइंट भी आपको याद रख लेने हैं। वहीं पर झारखंड के जो पलास फूल है, राजकीय पुष्प, राज्य का अप्रतिम प्राकृतिक सौंदर्य को दर्शाता है। जब ये पलास फूल खिलता है ना, तो मानो हमारी जो जंगलें होती हैं, जहाँ पर इसके पेड़ होते हैं, वो वादियाँ खूबसूरत होता है। और यही कारण है कि ये हमारा राजकीय पुष्प भी है। सौरा चित्रकारी जनजातियों की समृद्धि सांस्कृतिक विरासत को दर्शाता है। हमारे झारखंड में चित्रकारी, उसमें भी सौरा चित्रकारी यहाँ की सांस्कृतिक जो हमें विरासत में मिली है उसे यह दर्शाने की कोशिश करता है। वहीं पर अशोक स्तंभ जो है वो भारत के उत्तम सहकारी संघवाद में झारखंड की सहभागी भागिता एवं अद्वितीय भूमिका को भी यह दर्शाता है। तो I hope कि ये पॉइंट भी आपको क्लियर हो गया होगा। अब दो गिने चुने फैक्ट बचे हैं, बाकी ये टॉपिक हो जाएगा फिनिश। जैसे कि प्रतीक चिन्ह को बनाने में समय कितना लगा, तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इस प्रतीक चिन्ह को बनाने में 205 दिन लगे हैं और हो सकता है कि परीक्षा में यह सवाल पूछ दिया जाए। ये कुछ स्टेटमेंट है जिसको हमने ज़रूरी समझा है आपको बताने के लिए, जैसे कि यह प्रतीक चिन्ह हमारी संस्कृति को रेखांकित करता है और यह हमारी असीमता और हमारी चेतना का प्रतीक है। ये स्टेटमेंट माननीय मुख्यमंत्री हमारे हेमंत सोरेन जी के द्वारा ये दिया गया था जब इसको लॉन्च किया जा रहा था। तो हमने प्रतीक चिन्ह के बारे में बहुत कम समय में, अर्थात 10 मिनट में हमने बहुत अच्छे से समझ लिया और मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूँ कि आपने अपना 10 नंबर सिक्योर कर लिया। बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की ओर।
अगला टॉपिक, भारतीय राज्य वन सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021, आगामी सभी परीक्षाओं के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक। और मैं आपको बता देना चाहता हूं कि ये एक ऐसा टॉपिक है, मतलब मैंने ना आपके लिए वो टॉपिक लेकर के आया है जो एग्जामिनेशन में पूछेगा ही पूछेगा, मतलब ना नहीं कर सकता है। समझ में आ रहा है कि नहीं? जैसे हमारा राज्य जो है, यहाँ पर जंगलों की बहुलता है, बहुत पेड़ पौधे पाए जाते हैं। अब यहाँ का जो सर्वेक्षण किया गया 2021 का, उसकी रिपोर्ट सामने आए। अब एग्जामिनर जो है वो यहाँ से सवाल तो पिक करेगा ही करेगा। सेवन JPSC में हमने देखा कि 2019 के फॉरेस्ट सर्वे जो रिपोर्ट आया था उससे सवाल मैक्सिमम पिक किए गए थे, तो आपके आगामी एग्जामिनेशंस में भी पिक किए जा सकते हैं, जैसे इलेवन JPSC हो गया, ठीक है, और JSSC के सारे आने वाले एग्जामिनेशंस में, सभी एग्जामिनेशंस में, मतलब ठीक है कि नहीं। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस टॉपिक को। इस आंकड़ों को याद करने की हम लोग सबसे पहले कोशिश करेंगे। थोड़ा सा डिफिकल्ट लगेगा लेकिन याद हमें हो जाएगा। जैसे हमने कहा कि कुल भौगोलिक क्षेत्रफल, अब इसको समझते हैं कि क्या बोल रहा है। तो ये है कि जो झारखंड का भौगोलिक क्षेत्रफल है वो उनासी हजार सात सौ सोलह वर्ग किलोमीटर है फॉरेस्ट रिपोर्ट 2021 के अनुसार। ध्यान रखिएगा, हम लोगों ने पढ़ा है उनासी हजार सात सौ चौदह, लेकिन जब भी सवाल अगर पूछेगा 2021 के अकॉर्डिंग कि जो रिपोर्ट आया है उसके अकॉर्डिंग, तो ये आंकड़े आपके सामने हैं, ठीक है, ये तो सभी को पता है। अब यहां पर याद रखने वाली बात यह है कि झारखंड में कुल वन भूमि कितनी है, वनों का क्षेत्रफल परसेंटेज में कितना है, ठीक है, और भारत में वन क्षेत्रफल में झारखंड का हिस्सा कितना है, ठीक है। तो शुरुआत हमारी यहीं से होनी चाहिए और यहीं से हमें याद रखना होगा। मैं आपको बता देना चाहता हूं कि उनासी हजार सात सौ सोलह वर्ग किलोमीटर झारखंड की कुल भौगोलिक क्षेत्रफल है, जिसमें से कुल वन भूमि की अगर हम बात करेंगे तो तेईस हजार सात सौ इक्कीस वर्ग किलोमीटर सिर्फ और सिर्फ जंगल है, ठीक है। और अगर हम परसेंटेज में अगर पूछा जाए या परसेंटेज में चीजों को याद रखा जाए तो उनतीस दशमलव सात छह ये हमारा आ जाता है प्रतिशत में कि कुल भौगोलिक क्षेत्रफल इतना है, जिसमें से वन क्षेत्रफल, वन भूमि, ये तेईस हजार आपको याद रखना है बाबू, ठीक है। ये तेईस हजार सात सौ इक्कीस तो याद रखना ही है, लेकिन तेईस हजार एटलीस्ट अपने माइंड को बैठा देना कि भैया उनासी हजार में तेईस हजार यहाँ पर हमें याद रखना है कि ये जंगल झाड़ियों वाला भरा पड़ा है। अगर परसेंटेज की बात करेंगे तो परसेंटेज है लगभग लगभग तीस प्रतिशत, यानी कि उनतीस दशमलव सात छह प्रतिशत। जब आप इस वीडियो को दो तीन बार रिपीटेड मोड में देखोगे, स्पीड करके देखोगे, तो यहाँ पर चीजें आपको ऑटोमेटिक रिवाइज हो जाएंगी। क्लियर है? अब बात करते हैं भारत के वन क्षेत्रफल में झारखंड का हिस्सा, तो तीन दशमलव तीन शून्य जो प्रतिशत है वो आ जाता है भारत के वन क्षेत्रफल में झारखंड का हिस्सा। ठीक है, तो ये तीन पॉइंट हमने कवर कर लिया बाबू। पहला चीज तेईस हजार सात सौ इक्कीस वर्ग किलोमीटर, दूसरा जो हमने कहा उनतीस दशमलव सात छह प्रतिशत, और भारत के वन क्षेत्रफल में जो हिस्सा कहा वो कहा तीन दशमलव तीन शून्य प्रतिशत। तो ये पॉइंट भी हम लोगों ने कवर कर लिया। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर क्या चीजें हैं, सीधा डायरेक्ट पॉइंट पे आते हैं जहां से एग्जामिनेशंस में सवाल बनेगा और जहां पर आपको लगेगा कि सर आपने ना बहुत सही चीज बताया। जैसे हमने ये रिपोर्ट जान लिया, अब हम जानते हैं कि सबसे ज्यादा वन किस जिले में है, सबसे कम जो है वो किस जिले में है। ठीक है, तो दो तरीके से हम लोग अभी बात करने वाले हैं, पहला क्षेत्रफल की दृष्टि से, तो दूसरा प्रतिशत के दृष्टि से। तो सबसे पहले शुरुआत हमारी हो रही है क्षेत्रफल की दृष्टि से। तो झारखंड में सबसे ज्यादा वन क्षेत्रफल जो है अगर किसी जिले में है तो वह जिला है पश्चिमी सिंहभूम। आपको पता होगा यहाँ धान ऊन खेती बाड़ी बहुत होता है और ये सबसे बड़ा जिला भी है क्षेत्रफल में। ठीक है, वहीं पर 2021 के फॉरेस्ट सर्वे रिपोर्ट के अनुसार झारखंड का जो सबसे ज्यादा वन क्षेत्रफल है वो है पश्चिमी सिंहभूम। क्लियर है, जहां पर जो आंकड़ा सामने आया है वो 3368, बस इतना दो तीन बार लिख लेना कि सबसे ज्यादा जो है वो है पश्चिमी सिंहभूम, कितना है 3368, याद हो जाएगा। क्लियर जी सर। अब हम बात करेंगे कि न्यूनतम क्षेत्रफल कहाँ है, तो वही हमारा जामताड़ा। ठीक है, जामताड़ा में 106 वर्ग किलोमीटर जो है वो यहाँ का वन आबादी है क्षेत्रफल में। ठीक है, दो चीजें कर लिया, 3368 सबसे ज्यादा सबसे बड़ा जिला कौन सा है झारखंड का, पश्चिमी सिंहभूम एरिया वाइज, और सबसे छोटा अगर हम बात करेंगे वन के दृष्टिकोण से तो वो आ जाता है जामताड़ा, वही जामताड़ा जो आप लोगों ने वेब सीरीज में देखा है। ठीक है, वहां सोच लेना, मैं तो पहले भी ट्रिक बताया है कि यार वहां ना जाम कर देता है, सीमुआ ले लेता है और दूसरा जो है सो जाम कर देता है, है कि नहीं, जमा कर देता है पैसवा, और पेड़वे नहीं है उधर, इधर उधर छिपेगा कहाँ आदमी। ठीक है, साइबर क्राइम की बात कर रहा हूँ, वैसे तो प्रचलित है ना, मजाक कर रहा हूँ, ध्यान से समझ लेना, लेकिन, लेकिन याद करने के दृष्टि से। ठीक है, तो न्यूनतम वन क्षेत्रफल जो है वो जामताड़ा में 106। ठीक है, दो तीन बार एक ही चीज को रिपीट कर रहा हूँ ताकि चीजें आप इरिटेट मत होना, याद कराने के लिए ऐसा कर रहा हूँ। ठीक है, अब हमने क्षेत्रफल में जान लिया, अब हम लोग वन प्रतिशत में जानेंगे। तो सबसे ज्यादा जो वनों का प्रतिशत है, वन प्रतिशत वाला जो जिला है वो है लातेहार। ठीक है, अब यहां पर यह चीज याद रख लेना बाबू कि लातेहार जो जिला है वो सबसे ज्यादा यहां पर वन प्रतिशत है, छप्पन प्रतिशत, और सबसे कम वही जामताड़ा, 5.85%, यानी कि जामताड़ा क्षेत्रफल की दृष्टि से भी सबसे कम है और वन प्रतिशत की भी दृष्टि से सबसे कम है। अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से बात की जाएगी तो 106 वर्ग किलोमीटर है मात्र, और अगर प्रतिशत की दृष्टि से बात की जाएगी तो 5.85% है, जो कि सबसे कम है। क्लियर हो गया ना जी। अब हमने कह दिया सबसे ज्यादा कहां पर है लातेहार, क्षेत्रफल में सबसे ज्यादा पश्चिमी सिंहभूम, लेकिन प्रतिशत में लातेहार, ये बात याद रख लेनी है। अब यहां तक माइंड पे आई थिंक कि चला गया होगा जो जो मैंने आपको फैक्ट बताए। अब हम लोग आते हैं अति सघन वन, ठीक है, और मध्यम वन, खुला वन। अब इसको थोड़ा सा ना समझना पड़ेगा कि ये सघन वन क्या है, आ, मध्यम सघन वन क्या है, इसको समझना होगा, ठीक है। तो देखो क्या है ना कि सघन वन हम उन वनों को कहते हैं जहां पर वृक्ष वितान का जो घनत्व होता है वो 70% और उससे अधिक होता है। अब घनत्व समझ रहे हो ना, 70% से ज्यादा जो घनत्व है जहां पर, उसको बोलते हैं हम लोग सघन वन, ठीक है। यानी कि ये वाला हम बात कर रहे हैं, ठीक है। यहां पर जो आंकड़ा आया है सघन वन के बारे में क्या है, देखो दूसरे भाषा में समझो, मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। ये जो हमने कहा सबसे ज्यादा जिला, परसेंटेज और क्षेत्रफल, यहां तक क्लियर है? यस, यहां तक क्लियर है। अब हम लोग सघन वन, मध्यम वन और खुला वन को समझ रहे हैं कि भैया झारखंड में कितना सघन वन है, कितना मध्यम वन है और कितना खुला वन है। देखो ये आंकड़ा तो हमारा 23,700 जो हमने याद करा है 21 ही है, ठीक है, जिसमें से सघन वन जो है वो है अति सघन वन 2601। ये कैसे याद रखोगे? देखो घनत्व यहाँ पर इस अति सघन वन में ना 70% से वृक्षों का वितान घनत्व होता है, मतलब एक ही जगह में ओरी बोरी, समझ में आ रहा है कि नहीं? अब मध्यम सघन वन में क्या होता है, जो वृक्षों का जो वितान घनत्व होता है वो 40 से 70% होता है, ठीक है। और तीसरा जो खुला वन होता है जहां पर वृक्षों का जो घनत्व होता है वो चालीस, 10 से 40% होता है, ठीक है। अब नहीं समझ में आया, देखो घनत्व क्या होता है ये पहले समझ लेना, काम बन जाएगा, ठीक है। मान लो एक ही जगह हम 70 गो पेड़ है, अगल बगल सटले सटले सटले, ठीक है। अब यहाँ मध्यम सघन में तनी दूर दूर है, 40 गो है वो एरिया में, एक कोई लिमिटेड एरिया है, मान लो कि यहाँ पर 70 गो है और बोरी भर ले है। मैं समझाने के लिए दूसरी भाषा में समझा रहा हूँ, ठीक है। अब ये हो गया अति सघन वन। अब वही लिमिटेड एरिया में 40 गो, एगो यहाँ है, एगो यहाँ है, एगो यहाँ है, तो थोड़ा सा गैप है, ठीक है। खुला वन मतलब दूर दूर में, लिमिटेड एरिया तो है लेकिन एगो यहाँ है तो इतना दूर में एगो, तो उसका जो एरिया दिया गया है वो 10 से 40। ये हालांकि डेटा याद नहीं रखना है, तुम्हें क्या याद रखना है बाबू, तुम्हें याद रख लेना है कि 23,721 में से जो हमारा सघन वन है, अति सघन वन है, वो है 2601। मध्यम सघन वन है वो है 9689 और खुला वन जो है वो है 11431। यानी कि सबसे ज्यादा खुला वन है 11000, उसके बाद मध्यम सघन वन है 9000 और अति सघन वन जो है वो है 2600। ऐसे करके याद रख लेना, ठीक है। 11000, 9000, 2601, ये 26001 का ही लिखा गया, ठीक है ना। तो ये चीज हमें याद कर लेना है और बाबू आप लोगों ने याद भी कर लिया ऐसा मुझे लगता है, ठीक है। तो ये कौन-कौन से वन है? अति सघन वन, मध्यम सघन वन और खुला वन। ये तीनों को 11, 9 और 2601 याद रख लेना है, काम बन जाएगा। अब लगे हाथ याद भी रख लेना है कि अति सघन वन जो है उसका क्षेत्रफल सबसे ज्यादा कहाँ है, तो वो है लातेहार। लातेहार प्रतिशत में भी सबसे ज्यादा था और अति सघन वन क्षेत्रफल के मामले में भी सबसे ज्यादा अगर कहीं है तो वो लातेहार जिला में है। लेकिन याद रख लीजिएगा कि अति सघन मामले में अगर सबसे कम कोई वन है तो वो वहां पर है पाकुड़। न्यूनतम अति सघन वन क्षेत्रफल है किसका? पाकुड़ का। यहां पर जामताड़ा नहीं आएगा। जब हम अति सघन वन की बात करेंगे ये एक अलग टॉपिक हो गया और ये हमें लातेहार याद रख लेना है और अति सघन वन के बारे में न्यूनतम में पाकुड़ याद रख लेना है, ठीक है। अब मध्यम सघन वन हमने नहीं दिया, इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट क्या है? खुला वन का क्षेत्रफल सबसे ज्यादा कहाँ है? पश्चिमी सिंहभूम, ऑफ कोर्स वहीं पर होने वाला है खुला वन, ठीक है। वहीं पर न्यूनतम जो खुला वन क्षेत्रफल है वो है जामताड़ा, ठीक है। याद रखने में कोई दिक्कत नहीं है यार। वैसे भी सबसे ज्यादा क्षेत्रफल जो है वो पश्चिमी सिंहभूम का है और जामताड़ा का सबसे कम है। खुला वन के बारे में भी सेम चीज है, तो याद रखने में कोई कंफ्यूजन नहीं है, ठीक है। तो ये चीजें हम लोगों ने अभी समझ लिया, अति सघन वन, मध्यम सघन वन, खुला वन, ये तीनों चीजों को हमने याद कर लिया। दो तीन बार चीजों को देखोगे, रिवाइज करोगे, चीजें याद हो जाएंगी। अब देखिए जो मुझे लग रहा है इस टॉपिक से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वो ये लग रहा है कि बताइए कि 2019 से 21 में सर्वाधिक वन क्षेत्र वृद्धि जो है वो किस जिले का रहा है। मेरे अकॉर्डिंग ये सवाल तो फंसेगा कोई ना कोई परीक्षा में। तो ये गढ़वा जिला जो है जहाँ पर सबसे ज़्यादा वृद्धि दर जो है वो देखा गया है और ये बात आपको याद रख लेनी है। जितना इंपॉर्टेंट है उतना ही बता रहा हूँ। अब आगे बताते हैं, आगे आ जाता है हमारा, एक सेकेंड गाइस, सुरक्षित वन और संरक्षित वन।
अवर्गीकृत वन, ठीक है। बीच में अगर कुछ डेटा आ जाता है, जैसे ये आ गया, तो इसको इसको लेकर के ना कंफ्यूजन बिल्कुल भी नहीं करना, ठीक है। मैं आपको बता रहा हूँ जहां जरूरी है वहां बताएंगे, PDF में वही कंटेंट रहेगा जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ऐसे देख करके कंफ्यूज मत करना कि सर आपने वहां ये दे रखा है। आराम से समझो, जहां पर ज़रूरत हो रही है वहीं पर चीज़ों को यहाँ पर एलिबरेट कर रहे हैं, घबराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। अब हम बात करेंगे, हमने अति सघन वन जान लिया, हमने आ, मध्यम सघन वन जान लिया, अब हम लोग जान रहे हैं कि सुरक्षित वन क्या है, संरक्षित वन क्या है और अवर्गीकृत वन क्या है। इसके बाद इसमें झारखंड की प्रतिशत कितनी है, ठीक है। वहां पर नौ ग्यारह छब्बीस सौ याद रखा था ना, नौ हजार सॉरी ग्यारह हजार नौ हजार छब्बीस सौ एक, ये याद करवाया था, ये सघन वाला कंसेप्ट था। अब यहाँ पर दूसरा चीज़ याद रखवाएंगे, क्या याद रखवाएंगे, अठारह हजार, ठीक है, पैंतालीस सौ और सोलह सौ छियानवे, लगभग सात सौ याद रखवा लेंगे, ठीक है, ठीक है ना। तो पहले समझो कि सुरक्षित वन होता क्या है, ठीक है, सुरक्षित वन और संरक्षित वन क्या होता है। देखो संरक्षित वन की अगर हम बात करें, जिसे हम लोग प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट कहते हैं, तो वो हमारा जो राज्य में सबसे ज़्यादा संरक्षित वन ही है, लगभग पचहत्तर दशमलव तीन तीन प्रतिशत ये हमारा रिपोर्ट्स आया है। पचहत्तर दशमलव चालीस भी आपको कहीं नहीं मिलेगा, कहीं कहीं मिलेगा, लेकिन आपको यहाँ पर याद रख लेना है पचहत्तर प्रतिशत तो एटलीस्ट याद रखना ही रखना है, ठीक है। अब संरक्षित वन क्या होता है? संरक्षित वन वैसे वनों को कहा जाता है कि जहां प्रतिबंध सी, मतलब प्रतिबंध सीमा के अंदर कुछ भी मानवीय गतिविधियों की अनुमति नहीं होती है, ठीक है। यहाँ एक सीमा तक पशु चराने, लकड़ी काटने की अनुमति होती है, लेकिन शिकार करने की अनुमति यहाँ पर नहीं होती है। वहीं पर सुरक्षित वनों पर क्या होता है कि वनों के इस प्रकार में प्रजातियों को उनके प्राकृतिक स्थान में संरक्षित किया जाता है और इस प्रकार के जो फॉरेस्ट होते हैं वो पूर्ण रूप से प्रतिबंध होता है मानवीय गतिविधियों का। क्या समझाया यार, क्या समझ में आ रहे हो? देखो हमने कहा आपको, इसको बोलते हैं रिजर्व्ड, आरक्षित वन। आरक्षित वन उन वनों को कहेंगे जहां पर ह्यूमन एक्टिविटी अर्थात मानवीय गतिविधियों को पूरे तरीके से बैन किया गया है, उसको कहते हैं रिजर्व फॉरेस्ट। और जहां पर कुछ रिस्ट्रिक्शन के साथ ह्यूमन एक्टिविटी हो सकती है, मानवीय जो गतिविधियां हैं हो सकती है, मान लो कोई चला गया जंगल में, ये सब चीज़ें हो सकती हैं, उसको बोलेंगे हम लोग प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट अर्थात संरक्षित वन, ठीक है। और मतलब जहाँ पर कोई प्रतिबंध नहीं होता है ज़्यादातर, उसको हम लोग कहेंगे अवर्गीकृत वन। तो ये तीनों वनों के प्रकार हैं, जिसमें से हमने कहा सुरक्षित वन सत्रह प्रतिशत है, ये याद रख लेना।
संरक्षित वन, ठीक है, प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट जो है, प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट जो है वो पचहत्तर दशमलव तीन तीन प्रतिशत है। और जिसको हम लोग कहा कि अनक्लासिफाइड या फिर अनक्लास्ड जो फॉरेस्ट है वो है 6.75%, ठीक है। ये सवाल भी इंपॉर्टेंट है गाइस कि प्रति व्यक्ति वन एवं वृक्षारोपण जो है वो 0.08% है। क्लियर हो गया जी बच्चा, बहुत शानदार, बहुत शानदार तरीके से आपने कर दिया है। और देखो यहाँ पर ना कंफ्यूजन मत हो, तुम्हारी परीक्षा में सवाल नहीं फंसेगा। ये हमने सुरक्षित वन, संरक्षित वन और अवर्गीकृत वन के डेटा लिखा है। हम कहेंगे भाई 18,000 लिखो, ठीक है, 4500 लिखो और फिर 1696 लिखो। जैसे आपने लिखा था ना 11,000, 9,000, 2601 मध्यम वाला और ये वाला ये, बाकी परसेंटेज तो हमने बता दिया। बाकी यहाँ पर कुछ आपको जानने की ज़रूरत नहीं है, ये तो पूरा डिटेल में हम आपको फिर आ, बाद में पढ़ाएंगे, ठीक है। तो ये जो फॉरेस्ट रिपोर्ट से जहाँ तक मुझे लगता है कि सवाल आने चाहिए वो चीज़ें मैंने आपको यहाँ पर बता दी है, ठीक है। अब जब हम लोग आ, कुछ सेट्स प्रैक्टिस करेंगे, जब क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे तो वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। जो बच्चे टेस्ट सीरीज नहीं बाई किए हैं, टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लीजिएगा। और आप जब टेस्ट सीरीज ज्वाइन करिएगा हमारे ऐप Jharkhand Warrior से, तो वहाँ पर आपको जो है नज़र आएगा इस टॉपिक से सवाल, क्योंकि हमने हर टेस्ट में यहाँ पर इस टॉपिक से सवाल किए हैं, ठीक है। ऐप को डाउनलोड कर लेना है प्ले स्टोर से और डाउनलोड करके टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना है। जिस किसी का भी आपको टेस्ट सीरीज चाहिए, हर टेस्ट सीरीज हमारे यहाँ अवेलेबल है, हिंदी अंग्रेजी बाइलिंगुअल है विद एक्सप्लेनेशन, ठीक है। आगे बढ़े, यस सर बढ़ते हैं। मज़ा आ रहा तो मैं बार बार कहता हूँ कि बाबू लाइक करते चलना, ताकि हम लोग आगे और भी मज़ा मतलब बढ़िया तरीके से पढ़ सकें। समझ में आ रहा है कि नहीं? यस सर। अगला टॉपिक आ जाता है हमारा झारखंड विधानसभा चुनाव 2019। अब देखो कभी-कभी ना एग्जाम में करंट अफेयर से सवाल पूछे जाते हैं तो 2-3 साल पहले के भी पूछ लिए जाते हैं। वर्तमान का साल हो रहा है 2024 और हम बात कर रहे हैं 2019 की। तो कुछ ऐसे मुद्दे होते हैं, कुछ ऐसी उपलब्धियां होती हैं या फिर कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि हर एग्जामिनेशन में पूछा जाना तय हो जाता है। अब अगर हम बात करें खेल कूद वाला सेक्शन का, तो खेल कूद में 2011 का जो राष्ट्रीय खेल हुआ था वहां से भी सवाल पूछे जाते हैं, है कि नहीं? अब आप तो ये नहीं कहेंगे कि 2011 वाला पूछ ले रहा है करंट अफेयर में। तो बात ऐसा है कि 2019 का जो विधानसभा चुनाव हुआ था वो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए हमको ये टॉपिक को पढ़ना ही पड़ेगा। अब चलिए इसको हम लोग बहुत अच्छे तरीके से पहले कंप्लीट करते हैं, ठीक है। 2019 में झारखंड में विधानसभा चुनाव हुआ कुल पांच चरणों में, और आपको सिर्फ इतना याद रख लेना है कि पांच चरणों में ये चुनाव जो है वो संपन्न हुआ। आपको ये याद नहीं रखना है कि पहला चरण कब हुआ था, दूसरा चरण कब हुआ था, तीसरा चरण कब हुआ था, या फिर चौथा चरण कब हुआ था, पांचवा चरण कब हुआ था। लेकिन आपकी जानकारी के लिए मैं सिर्फ चीज़ों को बता दे रहा हूं कि पहला चरण तेरह सीटों के लिए हुआ था, फिर बीस सीटों के लिए, सत्रह सीटों के लिए, पंद्रह सीटों के लिए और सोलह सीटों के लिए, यानी कि कुल पांच चरणों में इस विधानसभा चुनाव का समापन हुआ, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसके रिजल्ट पे, ठीक है, यानी कि जो मतगणना की गई वो कब की गई, तेईस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस। क्लियर है, तेईस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को इसकी मतगणना की गई और इसके जो परिणाम हुए, आइए इस परिणामों से संबंधित ही परीक्षा में सवाल पूछे जाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि इस चुनाव का जो परिणाम रहा वह किस प्रकार से रहा। जैसे चुनाव हुए कुल इक्यासी सीटों पर, आप सभी को पता होगा विधानसभा सीटों की संख्या। इसमें से जो जेएमएम जो है उन्होंने तीन सीटों पर जो है विजय प्राप्त किया। तीस सीटों, माफी चाहूंगा, तीस सीट आप कहेंगे, तीस, ये जेएमएम अर्थात झारखंड मुक्ति मोर्चा ने तीस सीटें प्राप्त करी। भारतीय जनता पार्टी ने कुल पच्चीस सीटें प्राप्त करी और कांग्रेस ने सोलह। मेनली आपको ये तीन ही चीज याद रखनी है, जैसे मैं आपको समझा रहा हूं कि तीस जेएमएम उसी की सरकार है यहां पे, फिर पच्चीस आपका बीजेपी, सोलह आपका कांग्रेस, ठीक है। कांग्रेस और जेएमएम का जो है गठबंधन की सरकार झारखंड में चल रही है। तो ये बात याद रख लेना है कि बीजेपी के पच्चीस सीट पर वो विजय प्राप्त हुआ था, वहीं पर जेएमएम और कांग्रेस, जेएमएम तीस और कांग्रेस सोलह, ठीक है। तो ये तीनों चीज मैं आपको दस बार रिपीट कर दिया और आपको चीजें याद भी हो गई होंगी, तीस, पच्चीस एंड सोलह, एक सीरीज में आप याद रखेंगे तो चीजें आपके माइंड में बैठ जाएगी। अब हम बात करते हैं झारखंड विकास मोर्चा, ये जेबीएस के, जेबीएम के बात कर रहा हूं, ठीक है। तो झारखंड विकास मोर्चा ने इस चुनाव में तीन सीटें अर्जित करी थी, आजसू ने दो सीटें और निर्दलीय के दो उम्मीदवार थे। एग्जामिनेशन में पूछ सकता है कि कौन कौन, एक जो थे, एक थे अमित कुमार यादव और दूसरा आपको ये कमेंट बॉक्स में बताना है। और ये जो दूसरा का नाम है वो बहुत चर्चा में रहे हैं और इन्होंने बहुत बड़ा चीज़ किया है अपने चुनावी आ, मतलब कि जब परिणाम आ रहे थे, जब चुनाव लड़ रहे थे तो, ठीक है। तो कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना कि ये दूसरे निर्दलीय पार्टी कौन थे जिन्होंने चुनाव जीता भी था, ठीक है। वहीं पर राजद की अगर हम बात करें तो एक हैं एनसीपी की बात करें तो एक और भाकपा माले ये भी एक। तो यहाँ पर समझ लेना कि देखो मैंने कितना बताया अभी आपको, तीस पच्चीस सोलह, ये कंसेप्ट क्लियर हो गया। झारखंड विकास मोर्चा तीन, आजसू दो, निर्दलीय दो, यानी कि आजसू और निर्दलीय ने दो दो सीटें प्राप्त करी और राजद, एनसीपी और भाकपा माले ने एक एक सीटें प्राप्त करी। तो ये याद रखने में आसान हो जाएगा और आप बहुत बेहतरीन तरीके से चीज़ों को याद भी कर लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। अब हमें कुछ चीज़ों को याद करना है, जैसे कि सबसे अधिक वोटों से कौन से प्रत्याशी जीते, सबसे कम वोटों से कौन जीते, ठीक है। तो सबसे अधिक वोटों से जो जीतने वाले हैं वो हैं पाकुड़ विधानसभा से आलमगीर आलम, ठीक है। आलमगीर आलम जो हैं वो सबसे अधिक वोटों से जीते हैं पाकुड़ विधानसभा में, और सबसे कम वोटों से अगर जीते हैं तो वो है भूषण बारा, ठीक है। ये सिमडेगा के विधानसभा से ये आते हैं भूषण बारा। तो ये सबसे अधिक सीटों के बारे में बात करा हमने, और ये हमने बात करा सबसे कम सीटों के बारे में, यानी कि सिमडेगा विधानसभा से जो विजय प्रत्याशी हैं वो है भूषण बारा, सबसे कम वोटों से, और सबसे ज्यादा से आलमगीर आलम, ठीक है। इस विधानसभा चुनाव 2019 में जो हुआ था उसमें सबसे जो युवा विधायक रही हैं वो रही हैं अंबा प्रसाद, ये बड़का गांव की हैं। और इनका जो इस बार जो विधायिका है, मतलब कह सकते हो कि ये विधायक जो बने हैं, बनी हैं, वो सबसे युवा विधायक है। आप इनको जानते भी होंगे, आपने इनको देखा भी होगा, ठीक है, सोशल मीडिया का ज़माना है। और वहीं पर अगर हम बात करें सबसे उम्र दराज विधायक जो है वो है हमारे वित्त विभाग के रामेश्वर उरांव जी, ठीक है। ये लोहरदगा के हैं, याद रख लीजिएगा, लोहरदगा के हैं रामेश्वर उरांव। क्लियर। सबसे अधिक वोटों से, सबसे कम वोटों से युवा विधायक कौन है, उम्र उम्र दराज विधायक कौन है, ये चीज़ें हमने कर लिया। इसके साथ साथ हम लोगों ने एक चीज़ नोट डाउन करने वाली बात रखी कि 2019 विधानसभा चुनाव में 10 महिलाएं सदन पहुंची, यानी कि अगर एक इक्यासी सीटों के लिए अगर चुनाव हुआ है तो कुल 10 महिलाएं ऐसी हैं जो कि वो सदन पहुंची हैं, ठीक है। 10 महिलाएं जो हैं वो जीती हैं। तो ये विधानसभा चुनाव से आपको ये चीज़ें याद रख लेना है, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ और बता दिया हमने कि 22 ऐसे विधायक हैं जो पहली बार विधायक बने, मतलब इक्यासी विधानसभा सीट लड़े गए, जिसमें से 22 नए चेहरे नजर आए नए व्यक्ति के रूप में, जो कि नए विधायक के रूप में उभरे हैं। वहीं पर कुछ उपचुनाव जो कि अभी हुआ है, उस उपचुनावों के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि मे बी सवाल तो यहाँ से फंसेगा ना, हो सकता है, ये मेरा मानना है कि सवाल यहाँ से पूछ सकता है, ठीक है। मैं कभी भी अगर एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस कराता हूँ तो हैश टैग रोशन सर लिख देता हूँ ताकि आपको एग्जामिनेशंस में सवाल छूटे ना। अब जैसे यहाँ पर क्या है कि दुमका है, तो दुमका से जो उपचुनाव हुआ था नवंबर 2020 में, उसमें बसंत सोरेन जी का जीत हुआ था। ये हेमंत सोरेन जी के भाई हैं, इनका पार्टी भी जेएमएम है। और बेरमो से जो उपचुनाव हुआ उसी समय, वहां पर कुमार जयमंगल, ठीक है, इन्होंने जीत हासिल करा था। इनका एक उपनाम भी है, आपको याद होगा, कांग्रेस से हैं ये। और ये दोनों दुमका से और बेरमो से, याद रखिए दुमका से हेमंत सोरेन ने जब छोड़ा था तब वहां पर उपचुनाव हुआ था और इस्तीफा देने के बाद तो बसंत सोरेन जी यहाँ से जीत दर्ज किए थे। 2020 की ये बात हो रही है। 2021 में मधुपुर से चुनाव हुआ था, जिसमें हफीजुल हसन जी, आ, इनका जो अभी वर्तमान के खेल पर्यटन और अल्पसंख्यक विभाग के मंत्री हैं, इन्होंने जीत दर्ज करा था 2021 में। जेएमएम पार्टी से इनका संबंध है, जेएमएम के हैं, झारखंड मुक्ति मोर्चा के हैं। और मांडर में भी उपचुनाव हुए, शिल्पा शिल्पी नेहा तिर्की कांग्रेस की हैं ये, और 2022 में इनको नियुक्त किया गया, मतलब ये चुनाव से जीत गए, ठीक है, नेहा शिल्पी, शिल्पी नेहा तिर्की, ओके। सुनीता चौधरी, अभी रिसेंटली चुनाव हुआ था आजसू के, मतलब रामगढ़ में जो खाली हुआ था, इसके पीछे रीजन भी था, वहां पर भी आजसू के जो पार्टी के विजेता रहे हैं सुनीता चौधरी। देखो कभी-कभी होता क्या है ना कि कुछ चीज़ अगर मैं बताना चाहता हूँ तो जिहा लड़खड़ा जाता है, नहीं बोलते हैं कि जिहा लबलबा गया, वही चीज़ हो जाता है। अब क्या करें, हैं तो झारखंडी ने हो जाता है, तो उस चीज़ को आप मिस्टेक समझ लेना, ठीक है ना। जैसे हम पहले नेहा शिल्पी बोल दिए तो होना चाहिए शिल्पी नेहा, तो उतना मत सोचना। इतनी सुन भी कुछ गलती होता है तो बचपन बोलता है सर आप जी ऐसे मिस्टेक, अरे बाबू हम भी तो आदमी हैं, है कि नहीं, हम कोनो भगवान थोड़ी हैं, समझ में आ रहा है, गलती तो होगा ही, इस चीज़ को समझिएगा, ठीक है। तो भाई हम लोगों ने उपचुनाव पढ़ लिया, और मेरे समझ से इस 2019 के विधानसभा चुनाव से ज़्यादा इम्पोर्टेंट 2020 से लेकर के 2023 तक जो उपचुनाव हुए हैं वो आपके एग्जामिनेशंस में फंसने के पूरे पूरे चांसेस है। अब बता मुझे कितना टाइम लगा, 10 मिनट लगा। बहुत विस्तार से भी इस टॉपिक को हम पढ़कर पढ़ाए हैं तो 10 मिनट लगा, क्या बिगड़ गया मेरा, ठीक है। तो समस्या हो गया समाप्त। अब बढ़ते हैं हम लोग अगले टॉपिक की ओर, ठीक है।
आशा करता हूं कि ये वीडियो आप सभी को पसंद आ रहा होगा, लेकिन मैं एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन देने के लिए आया हूं। जिन भी भाई बंधु ने अभी तक टेस्ट सीरीज नहीं ज्वाइन करा है, ये ज्वाइन कर लीजिए। ये मैं आपको बार बार कहने के लिए इसलिए आ रहा हूं क्योंकि आपका जो टेस्ट सीरीज है वो एग्जामिनेशन पैटर्न पे है, आप चीजों को एनालिसिस कर पाएंगे। ऐसा नहीं कि हमने टेस्ट में अकड़ बकड़ बम्बे वो कुछ भी क्वेश्चन डाला है। जो जो टॉपिक आपके सिलेबस में मेंशन है वो वो टॉपिक वहां पर आपको बताया जाएगा कि बाबू आपका ये चीज में स्कोर कम हो रहा है, आप इसे इंप्रूवमेंट करिए। मान लीजिए झारखंड के स्वतंत्रता संग्राम के बारे में आप लोगों को पढ़ना है या फिर झारखंड गठन आंदोलन के बारे में पढ़ना है और आपने नहीं पढ़ा है और टेस्ट सीरीज में आप गलत कर रहे हो, आपको ये हिंट्स दिया जाएगा कि ये टॉपिक आपको कर लेना चाहिए। ठीक है, लिमिटेड है ये सभी छात्र, झारखंड के तमाम जिलों से बच्चे जो है हमारे इस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर चुके हैं, आप भी करिए। ठीक है, हमारा ऐप अभी तक सत्तर हजार बच्चों ने डाउनलोड करा है, आप भी जाइए और अपना रैंक वहां पर देखिए कि दस हजार, पांच हजार, एक हजार में कितना हमारा रैंक आ रहा है। पेपर टू और पेपर वन सबसे बेस्ट एनालिसिस के लिए होगा। Thank you. Class अगर पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक भी करते चलना।
देखिए हम लोग पांचवा टॉपिक में पहुंच चुके हैं और पांचवा टॉपिक जो है, मतलब कितना ही वक्त लगा, डेढ़ घंटे में हम लोग पांच टॉपिक सलेट दिए, टाइम ही नहीं लग रहा है। मैं इसीलिए रिकॉर्डेड में डाल रहा हूँ, लाइव में ना ये वीडियो तीन घंटे की हो जाती है, अभी तक पांचवें टॉपिक में ही रहते है ना। तो गाइज यहाँ पर समझना, आज अभी जो हम लोग पांचवा टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं उसका नाम है इंपॉर्टेंट ऐप्स, यानी कि झारखंड में जितने भी एप्लीकेशंस बनाए गए उससे किसी ना किसी को बेनिफिट्स हुआ। ANDROID APP की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, तो उससे भी सवाल पूछा जाता है। जैसे समझ लीजिए कि आप यूज़ कर रहे हैं Jharkhand Warrior App, आपको बेनिफिट हो रहा है, आपको शिक्षा प्राप्त हो रहा है, आप एग्जामिनेशन से रिलेटेड चीज़ों को देख रहे हैं, है ना। लेकिन आप सब इतना जान लीजिए कि झारखंड में जितने भी महत्वपूर्ण ऐप्स हैं जो बनाए गए उससे रिलेटेड भी सवाल पूछा जा सकता है। ये आज का ट्रेंड कहता है, ठीक है, इसलिए हमने इसको टॉपिक में शामिल किया। तो चलिए इसको आराम से पहले समझते हैं। ओके, तो सबसे पहले आता है हमारा झारखंड बाजार मोबाइल ऐप, ठीक है। ये कहानी है तब की जब पूरा देश विदेश लॉकडाउन में बंद था, ठीक है। उस समय एक ऐप आया था झारखंड में जिसका नाम था झारखंड बाजार ऐप, और ये ऐप जो था वो शहरी क्षेत्र के अंतर्गत दो किलोमीटर के अंतर्गत दायरे में अगर लोग हैं तो उनको खाद्य वस्तुओं की होम डिलीवरी कराने के उद्देश्य से माननीय मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी के द्वारा बाजार मोबाइल ऐप को लॉन्च किया गया। ये बात हो रही है कि अगर कोई भी शहरी इलाका था लॉकडाउन के समय और वहाँ पर कोई तो बाहर निकलता नहीं था सामान लाने के लिए, ठीक है, तो दो किलोमीटर के दायरे के अंदर, ठीक है, आप यहाँ इस मोबाइल से ऑर्डर करते झारखंड बाजार ठीक है। और झारखंड बाजार मोबाइल ऐप से आप ऑर्डर करने के बाद आप चीज़ आपके घर में होम डिलीवरी हो जाता है। जैसे अभी अब जोमेटो आ गया है, ठीक है, स्विगी आ चुका है, खाना मंगाइए एकदम और खाइए। उसी प्रकार से यहाँ पर खाद्य वस्तुओं के बारे में होम डिलीवरी की बात कही गई थी, ठीक है ना। चलो दूसरा आता है आरोग्य झारखंड ऐप, ठीक है, ये भी आरोग्य झारखंड ऐप है। देखो कोरोना समय की ही बात है, ये ऐप आया था जब कोरोना जांच मिलने में जो परेशानी आ रही थी उसको देखते हुए राज्य सरकार ने इसे, इस ऐप को विकसित किया था कि जांच में कुछ दिक्कतें आ रही हैं कि क्या, तो उसको लेकर के आरोग्य झारखंड ऐप को लॉन्च किया गया, ठीक है। तो ये दो ऐप, बाजार वाला तो समझ गए बच्चा कि बाजार से सामान लाने वाली बात हो रही है, आरोग्य वाला भी समझ गए। झारखंड कोरोना सहायता मोबाइल ऐप, ये भी मुख्यमंत्री जो थे हमारे हेमंत सोरेन जी ने, वो बाहर फंसे जो मजदूर थे उनको सहायता करने के उद्देश्य से इस ऐप को लॉन्च किया था और वो सहायता भी कर रहे थे, आर्थिक मदद कर रहे थे। वो इस ऐप के माध्यम से एक हज़ार रुपया न्यूनतम और अधिकतम दो हज़ार की आर्थिक सहायता राशि देने की बात कहे थे। झारखंड कोरोना सहायता मोबाइल ऐप, यानी कि जो झारखंड से बाहर जो मजदूर रहते हैं, जो काम करते हैं, मजदूरी करते हैं, उनको वापस लाने की मुहिम थी एक तरफ से समझ लीजिए, क्योंकि चारों तरफ से ट्रांसपोर्टेशंस बंद थे और वो फंसे हुए थे, उनके पास पैसा नहीं था, तो इस ऐप के मदद से उनको वापस लाया जा रहा था। कुछ आर्थिक सहयोग के दृष्टिकोण से इसको लॉन्च किया गया था, ठीक है। अब हम बात करेंगे द टीचर ऐप, ये भी झारखंड सरकार ने लॉन्च किया था। जितने भी गवर्नमेंट जो टीचर थे उनको इस ऐप के मदद से ऑनलाइन प्रशिक्षण देने की बात कही थी, ठीक है। वो ये भी जो ऐप था ना, वो उस ज़माने का ही था, मतलब मैं ज़माना बोल रहा हूँ तो ज़्यादा पीछे मत समझिएगा, ज़माना बोल रहा हूँ तो ये मतलब कि कोरोना काल, ठीक है ना। तो द टीचर ऐप की मदद से जितने भी गवर्नमेंट स्कूल के टीचर्स थे उनको ट्रेनिंग देने की बात कही गई थी। क्लियर। फैसिलिटी ऐप मैं आपको बता देना चाहता हूँ, फैसिलिटी ऐप भी कोरोना मरीजों के प्रबंधन से रिलेटेड है और ये झारखंड में फैसिलिटी ऐप की मदद से कोरोना मरीजों का प्रबंधन किया जा रहा था। क्लियर। अब हम बात करते हैं किसान मेल ऐप। तो किसान मेल ऐप जो था वो चतरा के इमरान अंसारी और उनके मुंबई के जो दोस्त ने मोदी के संदेश लोकल को वोकल बनाने के उद्देश्य से इस ऐप को लॉन्च किया था। ये देख लीजिएगा आप लोग, लिखा हुआ है किस तरीके से इसका लोगो है, किसान मेल ऐप, ठीक है। तो ये मेरे हिसाब से ज़्यादा इंपॉर्टेंट अभी के लिए नहीं रहेगा, लेकिन पूछ सकता है, कोई गारंटी भी तो नहीं है। अगला है <clears throat> बिरसा वेदर फोरकास्ट ऐप, ठीक है। बिरसा कृषि विश्वविद्यालय ने राज्य मौसम विभाग के साथ मिलकर के 4400 पंचायतों के लिए वेदर फोरकास्ट ऐप को लॉन्च किया है। और ये वेदर फोरकास्ट जो ऐप है वो ध्यान रखने वाली बात ये है कि मौसम से रिलेटेड है, नो डाउट, जी हाँ। तो ये मौसम विभाग के साथ इन्होंने पैचअप किया है और मौसम विभाग के साथ बातचीत करने के उपरांत झारखंड के कुल 4400 पंचायतों में वेदर फोरकास्ट ऐप को लॉन्च किया गया है, ठीक है। क्रिकेटरों ऐप अभी आप लोग जानते होंगे, मिहिर दिवाकर और धोनी, एम एस धोनी काफ़ी चर्चा में रहे हैं कुछ बिजनेस को लेकर के, और अभी आ, कुछ कुछ चीज़ें सामने आई हैं, ठीक है, आप धीरे धीरे समझ जाएंगे। तो क्रिकेटर ऐप जो था वो महेंद्र सिंह धोनी और उसके दोस्त मिहिर दिवाकर ने लॉन्च किया था, और ये एक्चुअली कोरोना टाइम का ही था जब क्रिकेट पूरे तरीके से बंद हो चुका था, सारे स्पोर्ट्स बंद हो चुके थे। तो उस समय ऑनलाइन क्रिकेट खेल को बढ़ावा देने के लिए इस ऐप को लॉन्च किया गया था कि ऑनलाइन ही हम सब कुछ सिखाने वाले हैं, ऐसा कुछ। तो ये धोनी जी और मिहिर दिवाकर उनके दोस्त के मिलान के बाद ये ऐप मिला था, मतलब बना था। अब इंपॉर्टेंट आ जाता है यहाँ पर प्रज्ञाम ऐप इंपॉर्टेंट है। 30 मार्च 2020 को इस ऐप को लॉन्च किया गया और जितने भी आपको याद होगा ई सेवा जो था ना वो क्या था कि आपको कहीं पर जाना है अगर बाहर तो आपको ई पास की ज़रूरत होती है, ई पास बनाना पड़ता है। आपके पास ई पास है, है कि नहीं? तो ये प्रज्ञाम ऐप जो था उस समय के लिए बहुत ज़्यादा कारगर था और इसी उद्देश्य से झारखंड सरकार ने इसको लॉन्च किया था कि भाई ज़रूरी सेवाओं के लिए ई पास सुविधा के लिए इस ऐप को तैयार किया गया था। कब? लॉकडाउन के समय में। आई थिंक ये चीज़ आपको समझ में आ रही होगी, जहाँ तक मुझे ये चीज़ें फील हो रही हैं, ठीक है। अब हम आगे मिलते हैं मिशन ऐप पे, ठीक है। मिशन सक्षम ऐप, ये ऐप जो था वो था ग्रामीण विकास विभाग ने इसको लॉन्च किया था और जितने भी प्रवासी मजदूर थे उनके डेटा को एकत्रित करना इसका मूल उद्देश्य था। इस ऐप के माध्यम से प्रवासी मजदूरों का डेटा को एकजुट करना, ठीक है। अगला आता है झार भूमि पोर्टल। ये सभी छात्रों को पता होगा और अगर नहीं पता है तो आप लिख लीजिए क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। झार भूमि जो पोर्टल है वो राज्य सरकार के द्वारा भूमि रिकॉर्ड के लिए शुरुआत किया गया। मतलब आप अपने ज़मीन के रिकॉर्ड देख सकते हैं कि उसका रसीद कटा है या नहीं कटा है, लगान दिया है या नहीं दिया है, इस तरीके की चीज़ें। तो इस पोर्टल के माध्यम से आप खसरा, खतौनी जमीन, ठीक है, और ज़मीन रजिस्ट्री विवाद संबंधी विवरण आदि सभी संपूर्ण जानकारी आप देख सकते हैं। रैती है, जीएम है, का है, नहीं है, पूरा जिमे जी, मतलब जमीनवा का रिकॉर्ड जो है ना झार भूमि पोर्टल से आप देख सकते हैं। समाधान पोर्टल क्या था? ऑनलाइन सुविधा देने के लिए Jharkhand POLICE के द्वारा सभी तरह के ऑनलाइन सुविधा देने के लिए शुरुआत की गई थी। समाधान पोर्टल इंपॉर्टेंट है। रेरा ऑनलाइन पोर्टल जो है वो भूमि संपदा नियामक प्राधिकार रेरा का ऑनलाइन इसका उद्घाटन हेमंत सोरेन के द्वारा किया गया था, ठीक है। पोर्टल के जो लाभ थे वो कुछ इस प्रकार से कि रियल एस्टेट से जुड़े मामलों में क्लियरी मतलब क्लियरली सब चीज़ दिख सके और तेज़ी से काम हो सके, ठीक है। उसके बाद आ जाता है हमारा झारखंड रेरा ऐप, जो कि हमने अभी आपको डिस्कस भी किया, यहाँ पर देख सकते हैं। और ये रेरा ऐप और ये झारखंड रेरा ऐप, ठीक है। अब मैं आपको सीधा इंपॉर्टेंट वाला ऐप पे ले चलता हूँ जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। वैसे तो ऐप तो डेली लॉन्च होते हैं, ठीक है, लेकिन मैंने आपको वही ऐप पढ़ाने की सोचा है जो आपके एग्जामिनेशंस में पूछा जाए। ये ऐप इंपॉर्टेंट है, रक्षक ऐप एसपी सौरभ कुमार द्वारा बीट पुलिसिंग के तहत सिमडेगा जिला में समाहरणालय के एसपी कार्यालय में रक्षक ऐप जो है वो लॉन्च किया गया, ठीक है। होम आइसोलेशन ऐप जो था, यानी कि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका उद्देश्य था कि कोरोना के जो संक्रमित व्यक्ति जिनके लक्षण नहीं प्रकट हो पा रहा है तथा जो अन्य बीमारियों से ग्रस्त नहीं है एवं होम आइसोलेशन में रहना चाहते हैं, उनको लिए ये सुविधा सबसे ज़्यादा था होम आइसोलेशन ऐप के तहत, ठीक है। अगला आता है 17, जो कि आता है पोस्ट इन्फो। डाक कर्मियों, ग्राहक और बचत एजेंट, डाक विभाग एजेंट सभी को सुविधा प्रदान करने के लिए डाक विभाग के द्वारा इस ऐप को लॉन्च किया गया था, ठीक है। 17 कंप्लीट हो गया। अब सीधा सीधा हम लोग आ जाते हैं इम्पोर्टेंट पे। 18 नंबर आता है हमारा कि कम मतलब सीएम सपोर्ट ऐप, ठीक है। बहुत लोगों ने इसको अच्छा भी कहा, बहुत लोगों ने खराब भी कहा। अब इसके पीछे कारण क्या था कि भाई पेट्रोल के दाम ने आसमान में उड़ रहे थे, तो सरकार ने सीएम सपोर्ट ऐप के जरिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के द्वारा राशन कार्ड जितने भी धारक हैं उनको दो पहिया वाहन के लिए हर महीने अधिकतम 10 लीटर पेट्रोल देने की बात कही थी, उसमें सब्सिडी देने की बात कही थी। मतलब वो 10 लीटर आपको देंगे हर महीने, उसमें 25 रुपया का सब्सिडी रहेगा, ठीक है। यानी कि 250 रुपया आपको, आपको पूरा पैसा लगेगा, लेकिन पर लीटर में आपको 25 रुपया छूट रहेगा, और वो 25 रुपया 10 लीटर जो है 10 लीटर लेने के बाद या पहले भी आपके अकाउंट में आएगा। जैसे गैस के सिलेंडर में कैसे होता है कि भैया गैस के दाम हो 600 और हम लबो 1400 तुम्हारे खाते में जाएगा, तो यही कहानी है यहाँ पर। सब्सिडी जो है वो आपके बैंक अकाउंट में जाएगा, ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। विधिक सेवा ऐप जो है ये है विधि विभाग कह सकते हो, निशुल्क जो है जरूरतमंद लोगों के लिए ऑनलाइन कानूनी सहायता प्रदान करना, ठीक है। वहीं पर झार जल ऐप लॉन्च किया गया कि अगर आपको किसी भी प्रकार का शिकायत है पेयजल संबंधित तो आप इस ऐप के मदद से शिकायत दर्ज कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग। शक्ति ऐप, शक्ति ऐप महिलाओं की सुरक्षा एवं बचाव के लिए झारखंड पुलिस की पहल ऐप के माध्यम से किसी भी आपात स्थिति में महिलाओं के द्वारा महिलाओं के द्वारा सीधी सीधे जो है पुलिस नियंत्रण कक्ष तथा साथ ही उनके रिश्तेदारों दोस्तों के मोबाइल फ़ोन पर मुसीबत होने की सूचना दे सकते हैं ये शक्ति ऐप के मदद से। जी गुरुजी ऐप जो था वो ऑनलाइन एजुकेशन के लिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा लॉन्च किया गया और ये आपको याद रख लेना है। ऐप की सुविधाएं, लॉगिन के लिए स्टूडेंट को स्टूडेंट आईडी चाहिए, लॉगिन के बाद छात्र ऑनलाइन क्लास भी कर सकते हैं और ऐप पर एक क्लास से बारहवीं क्लास तक के सभी किताबें उपलब्ध हैं, ठीक है। तकरीबन 2700 ऑनलाइन वीडियो भी अपलोड है और ऐप पर विद्यार्थियों की पढ़ाई के अनुरूप उन्हें राज्य स्तर पर रैंक भी देखने को मिलेगा। बेसिकली ये जो जी गुरुजी ऐप है वो पढ़ाई से रिलेटेड है, बच्चे यहाँ पर बारहवीं तक पढ़ाई कर सकते हैं, आपके सब सारे स्टडी मटेरियल भी यहाँ पर अवेलेबल है, तो ये लॉन्च किया गया था। झार नियोजन पोर्टल, देखो 2021 स्थानीय उम्मीदवार के नियोजन अधिनियम 2021 एवं नियमावली 2022 के इस पोर्टल का उद्घाटन किया गया और इस पोर्टल में लाभ जो मिलेंगे कि प्राइवेट सेक्टर की नौकरियां में 25 मतलब 75% आरक्षण का लाभ ये पोर्टल दिया गया है, ठीक है। और इस पोर्टल के माध्यम से सरकार के द्वारा नियुक्त एवं रोजगार दृढ़ कह सकते हो ढूंढ रहे जितने भी अभ्यर्थी हैं उनको प्लेटफॉर्म देने का प्रयास किया जा रहा है। मतलब इस पोर्टल से आप चीज़ों को जानकारी इकट्ठा कर सकते हैं अगर आप किसी भी चीज़ के रोजगार के तलाश में हैं तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। Sports dot Jharkhand dot government dot in ये पोर्टल भी बनाया गया मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के द्वारा। झारखंड खेल विभाग की वेबसाइट और खिलाड़ियों के लिए पोर्टल की शुरुआत की गई और वेबसाइट में खेल की सारी गतिविधियों, स्टेडियम और खेल योजनाओं के साथ साथ स्टार खिलाड़ियों की जानकारी यहाँ पर उपलब्ध रहेगा। इसको हम समझेंगे कि ये अंतिम ऐप होगा और इसके बाद हमारा ऐप वाला भी जो चीज़ है वो भी कंप्लीट हो जाएगा। देखो एक एक ऐप इंपॉर्टेंट है, इरिटेट मत होना, आराम से चीज़ों को करते जाना, समस्याएं नहीं है, आराम से कर लोगे, ठीक है।
संत जेवियर कॉलेज के एमबीए विभाग के पूर्ववर्ती छात्रों द्वारा ये स्टार्टअप के तहत विकसित किया गया इस ऐप को। लॉकडाउन की अवधि में ऑनलाइन शिक्षा पर निर्भरता को देखते हुए मोबाइल ऐप द्वारा छात्र छात्राओं को प्राणी विज्ञान के विभिन्न विषयों पर जूलॉजी, बॉटनी, बायोटेक्नोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी जैसे विषयों पर C S I R, U G C NET और जे आर एफ आदि परीक्षा की तैयारी ऐप पर निःशुल्क टेस्ट सीरीज उपलब्ध कराने की बात इस ऐप के तहत किया गया। तो बेसिकली हमारा ऐप यही था, हमने कोशिश करा कि जल्दी से हम आपको ऐप पढ़ा दें, मतलब ज़्यादा टाइम टेकन ना हो। 25 मेरे द्वारा प्रेडिक्टेड इंपॉर्टेंट ऐप है जिसको आप लोगों को कर लेना है। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे और इसको समझने की कोशिश करते हैं कि क्या है नेक्स्ट टॉपिक। ओके, देखिए नेक्स्ट टॉपिक जो है वो आता है झारखंड के चर्चित स्थल। अब मैं आपको बता दूं कि यहाँ से सवाल कैसे पिक करता है क्वेश्चंस, वो भी समझा देता हूँ। जैसे कि हाल ही में झारखंड का जो उलीहातू स्थान है वो बहुत ज़्यादा चर्चा में रहा। ऐसा इसीलिए क्योंकि इस उलीहातू जगह पर भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहाँ पर आए थे। किस लिए आए थे? ये जो जगह है वो उलगुलान के महानायक हमारे धरती आबा यानी कि भगवान धरती आबा की धरती है। तो वो 15 नवंबर यानी कि आ, मतलब इस मौके पे वहाँ प्रधानमंत्री यहाँ पर आए थे। तो सवाल तो बन जाता है। अब आप कहेंगे कि सर यहाँ पर तो द्रौपदी मुर्मू जी का तस्वीर दिख रहा है, आप प्रधानमंत्री की बात कर रहे हैं। तो शुरुआत ही यहीं से किया है, चूँकि ये PDF में हमने ऐड नहीं करा है। अभी मैं आपको इसको पहले बता दूं कि जितने भी झारखंड में फेमस प्लेसेस हैं जो हाल फिलहाल में चर्चाओं में रहा है, उनसे सवाल पूछे जाएंगे। तो आइए हम लोग एक एक करके समझते हैं। तो शुरुआत हमारी होती है उलीहातू से। बात करेंगे 15 नवंबर 2022, ठीक है, और 15 नवंबर को ही भगवान बिरसा मुंडा जी का जन्म हुआ है 1875 में। तो हमारे राज्य का भी स्थापना दिवस है 15 नवंबर को। तो 15 नवंबर 2022 को भगवान बिरसा मुंडा के जन्म दिवस के अवसर पर, राज्य के स्थापना दिवस के अवसर पर झारखंड की पूर्व राज्यपाल और भारत की वर्तमान राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी धरती आबा के पैतृक गांव उलीहातू जाकर के पुष्प अर्पित इन्होंने किया। और ये चीज भी हम लोगों को याद रखना है। अब हम बात करते हैं 15 नवंबर, ठीक है, 15 नवंबर 2023 की। 15 नवंबर 2023 को भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी भी यहाँ पर आए। इस जगह पर इन्होंने भी पुल पुष्प जो है वो अर्पित किया, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ समझ लीजिएगा कि ये पहला मौका था जब दो सालों के अंदर, मतलब कि भारत के राष्ट्रपति कोई आते हैं यहाँ पे और भारत के प्रधानमंत्री कोई आते हैं। समझ में आ रहा है कि नहीं? तो ये पॉइंट कितना इंपॉर्टेंट बन जाएगा, द्रौपदी मुर्मू जी राष्ट्रपति और नरेंद्र मोदी भारत के प्रधानमंत्री। ये फर्स्ट टाइम था जब कोई मंत्री यहाँ पर आ रहे हैं और ये बहुत गौरव की बात है। सिंपल सी बात आप लोग समझ लीजिए। तो ये पॉइंट हम आई थिंक आपको ये क्लियर हो गया होगा, जो मैंने अभी आपको डिस्कस किया, जो मैंने आपको अभी बात बताया, वो चीज़ें आपको यहाँ पर एक्चुअल में कंसेप्ट क्लियर हो गया। अब हम लोग चले आते हैं यहाँ पर दूसरे पे, उली हाथू से सीधा आ जाते हैं देवघर में। अब देवघर क्यों आए? क्योंकि मेरा दिल बोलता है भाई कि एग्जाम में सवाल फंसेगा भाई, फंसेगा यहाँ से, ठीक है, इसलिए हम यहाँ पर चले आए। पढ़ाने के लिए तो बहुत कुछ है, अभी हम आपको बहुत पूरा लेक्चर यहाँ पर समझाएंगे, लेकिन देवघर वाला कंसेप्ट समझना ज़रूरी है। ये झारखंड का दूसरा यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा खोला गया देवघर ऐसे स्थान पर, देवघर बाबा नगरी, जहाँ पर सावन के महीने में लाखों लाख यहाँ पर जो आते हैं श्रद्धालु पूजा करने के लिए, उसी जगह पर इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी खोला गया और ये झारखंड का दूसरा एयरपोर्ट था। प्लस पहला एम्स जो है, एम्स जो है वो यहीं पर खोला गया, ठीक है। तो ये पॉइंट भी हम लोगों को याद रख लेना पड़ेगा कि दूसरा इंटरनेशनल हवाई अड्डा ये इंपॉर्टेंट हो गया, फिर एम्स का यहाँ पर खुलना ये भी इंपॉर्टेंट हो गया। समझ में आ रहा है कि नहीं? उसके बाद संथाल परगना मतलब स्पाइडा की बात हो रही है, विकास के लिए जो गठित स्पाइडा है उसका मुख्यालय भी देवघर हो गया है, स्पाइडा, ठीक है, राइडा, बाइडा, हालांकि इसको हम लोग बीआईडा भी पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ पर याद रख लेना होगा जो स्पाइडा है उसका जो मुख्यालय है वो अभी देवघर कर दिया गया है। ये तीसरा फैक्ट है। वहीं पर चौथा इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन ध्यान रख सकते हैं, देवीपुर में प्लास्टिक पार्क की स्थापना का यहाँ पर प्रावधान है और क्यू कॉम्प्लेक्स का निर्माण भी जो है वो अभी प्रगति पर है। तो ये देवघर के बारे में हम लोगों ने जान लिया, हम लोगों ने उलीहातू के बारे में जान लिया और बहुत अच्छे से जाना, ऐसा नहीं कि कुछ भी यहाँ पर समझ करके निकल लिए, ठीक है। अब आ जाते हैं हम लोग पतरातू डैम के बारे में, ठीक है। इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं, जान लेते हैं, क्योंकि हो सकता है कि यहाँ से भी सवाल पूछा जाए। क्यों पूछा जाएगा? क्योंकि ये जो जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन हुआ था, उसके जो डेलीगेट्स थे या फिर कह सकते हो उसके जो प्रतिनिधि थे, वो यहाँ पर आए थे घूमने के लिए। इस पतरातू स्थान पर आकर के इन्होंने घूमा है, ठीक है। तो ये बात याद रख, मतलब यहाँ से सवाल बन सकता है, ठीक है। जैसे मोदी जी आए हमारे उलीहातू में, उसी प्रकार से यहाँ पर कौन आ रहे हैं? यहाँ पर जी ट्वेंटी का जो शिखर सम्मेलन हुआ था उसके भागीदारी जो प्रतिनिधि हैं वो भ्रमण के लिए। पतरातू जो है वो रामगढ़ जिले में है, सबको पता होगा। और ये जो इसको जिलेबिया घाटी बोलते हैं, जल्दी से कमेंट बताओ। आपको एक नज़ारा बड़ा खूबसूरत दिखेगा, देख रहे हो यहाँ से, यहाँ से देखोगे तो ये पूरा रोड दिखेगा। ये जो एकदम जिलेबिया जैसा बनल है, कितना खूबसूरत नज़ारा है ये एक तरफ से समझो। और बगल में एक डैम भी है जिसका नाम है पतरातू डैम, ठीक है। इंपॉर्टेंट तो तब बन जाता है बच्चा जब यहाँ पर, यहाँ पर प्रतिनिधि यहाँ पर आते हैं घूमने के लिए। वैसे तो इम्पोर्टेंट है ही, लेकिन इस नज़रिए से भी ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट बन जाता है। क्लियर हो गया? चलो भाई अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। इंपॉर्टेंट पहले पढ़ लेते हैं, उसके बाद हम लोग आगे चलेंगे, ठीक है। किसी को घबराना नहीं है कि सर आप ना छोड़ छोड़ के पढ़ा रहे हो, मैं सब कुछ बताने वाला हूँ अभी। जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स हैं उन सभी डिस्ट्रिक्ट्स के बारे में बताएंगे, क्या कुछ है, इसकी विशेषताओं को हम लोग अभी समझेंगे, आप एकदम बेफिक्र रहिए, ठीक है। अब जैसे हम लोग पतरातू पढ़ रहे थे, रामगढ़ जिले में है, तो रामगढ़ जिले की भी विशेषता को थोड़ा सा जानने की कोशिश करते हैं बेहतरीन तरीके से। अब झारखंड के जो रामगढ़ जो डिस्ट्रिक्ट है, जो 2007 में जो इसकी स्थापना हुई, यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि ये झारखंड का पहला ऐसा जिला बना जो खुले में शौच मुक्त है, ठीक है। तो इसलिए इसका इम्पोर्टेंस बढ़ जाता है। स्वच्छ भारत अभियान के तहत भारत में ये निर्णय लिया गया था कि खुले में शौच जो है उसको मुक्ति दिलाया जाए, उसके लिए बाथरूम का अरेंजमेंट सरकार कर रही थी। तो रामगढ़ हमारा झारखंड का एक ऐसा जिला जहाँ का पहला ऐसा जिला है जिसमें खुले में शौच मुक्त ये जिला बन गया है, और इसके जो प्रथम इंजीनियरिंग कॉलेज की जो है स्थापना भी है वो यहाँ पर की जा रही है। ये खुले में शौच मुक्त जिला तो बना, इसके साथ साथ एक और उपलब्धि अपने नाम कर लिया, वो ये कर लिया कि जितने भी घर हैं उसमें बिजली कनेक्शन करने वाला ये झारखंड का पहला जिला बन गया। मतलब बिजली कनेक्शन भी इसने सभी घरों में कर दिया और ऐसा करने वाला फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट बन गया, और खुले में शौच मुक्त करने वाला भी जिला ये बन गया कौन? रामगढ़, ठीक है। तो ये दो पॉइंट इससे रिलेटेड आपको याद रख लेना पड़ेगा ताकि आप लोग को कभी भी एग्जामिनेशंस में आ, फंसे नहीं आप कि क्या कुछ है सर। देख लिया ना आपने, मैंने समझा दिया बहुत बढ़िया तरीके से, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, मैं यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ तो इसको भी ले लेते हैं। एक तो गोड्डा, दूसरा बोकारो। बोकारो चर्चा में क्यों है? बोकारो चर्चा में इसलिए हो सकता है क्योंकि देखो हम लोग बहुत बड़ा कोरोना महामारी से आ, बाहर उभरे हैं, रे कोरोना, ठीक है। तो ये कोरोना जो है, रे कोरोना बोलते हैं हम लोग इसको, ठीक है। चाइनीज बहुत परेशानी हुआ, पूरा विश्व जो है इससे त्राहीमान त्राहीमान किया है। तो बोकारो डिस्ट्रिक्ट में पहले व्यक्ति जो है वो यहाँ पर इनकी मृत्यु हुई थी कोरोना के कारण से। बोकारो डिस्ट्रिक्ट के ही वे व्यक्ति थे जिनकी मृत्यु हुई थी और हम लोग टीवी में देख रहे थे और डरा जा रहे थे, अरे बाप रे शुरू हो गलो झारखंड में भी, अब तो सब मोर भी जो है कि नहीं। तो बोकारो जो था वहां पर ऐसा हुआ। गोड्डा में गणतंत्र दिवस मेले को राज्य सरकार के द्वारा राजकीय मेला का दर्जा दिया गया। राजकीय मेला, यहाँ पर जो मेला लगा था गणतंत्र दिवस पे, मेला महोत्सव, उसको राजकीय मेला का दर्जा दिया गया, ठीक है। तो ये बोकारो वाला भी बात क्लियर हो गया और ये गोड्डा वाला भी बात क्लियर हो गया। अब हम बात करते हैं और भी जगह का जहां से सवाल बन सकते हैं, पहले उसको कंप्लीट करने की कोशिश करते हैं, फिर वन बाय वन चीज़ों को हम लोग समझेंगे, ठीक है। अगला आता है नवरत्नगढ़ का किला या नवरत्नगढ़। ये एक्चुअल में नागवंशी राजा का महल यहाँ पर हुआ करता था, जैसे कि आप लोगों ने झारखंड के इतिहास के बारे में पढ़ा। तो यहाँ पर जब पुरातत्वों का शोध जब आरंभ हुआ और उसके उपरांत जो रिजल्ट्स आए वो ये आए कि खुदाई करने के बाद राजा दुर्जनशाल का जो महल है वो यहाँ पर मिला। वही राजा दुर्जनशाल जिसके बारे में आप लोगों ने पढ़ा है कि इसको मुगल काल में बारह वर्षों का कारावास भी हो गया था और हीरो की पारखी भी इसको कहा जाता था, वही राजा दुर्जनशाल का यहाँ पर महल प्राप्त हुआ है नवरत्न गाड़क नमक स्थान में, ठीक है। इसके अलावा भी यहाँ प्राप्त हुआ है रानी तालाब में दरवाजा मिला है, ये पॉइंट भी आपको याद रख लेना होगा एग्जामिनेशंस पॉइंट ऑफ व्यू से। तो देखो, उली हाथू पढ़ लिया, पतरातू डैम पढ़ लिया, रामगढ़ पढ़ लिया, बोकारो पढ़ लिया, गोड्डा पढ़ लिया, है कि नहीं, और नवरत्नगढ़ भी पढ़ लिया। नवरत्नगढ़ हम अगर पढ़ रहे हैं ना तो हमें ऐसा लग रहा है कि नहीं भाई सही में इतिहास से जुड़ा हुआ चीज़ है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, गुमला से गुमला में एक व्यवस्था अपनाई गई पुलिस विभाग के द्वारा कि digital beat police QR based attendance, ठीक है, मतलब क्यूआर बेस्ड अटेंडेंस, सीधा सीधी समझो, क्यूआर होता है ना वो, यहाँ पैसा भेज दिए, स्कैन करो और पैसा भेज दो, उसी पद्धति पर यहाँ पर क्या है कि police QR based attendance system लागू करने की बात कही गई और ऐसा करने वाला झारखंड जो है पहला जिला बन गया। और मैं आपको बता रहा हूँ यही सब सवाल एग्जामिनर पिक करता है, ठीक है। इस सिस्टम के मुख्य विशेषता यह है कि पुलिसकर्मी अपने बिट में जाकर के क्यूआर से अपनी जो उपस्थिति है वो बना पाएंगे। तो गुमला में जो है ना क्यूआर कोड वाला पद्धति यहाँ पर अपनाया गया और ये चीज़ भी आप लोगों को ध्यानपूर्वक समझ लेना है और याद भी कर लेना है। अब हमने यहाँ तक ये पढ़ा लिया। अब हम आते हैं एक पहाड़ी के बारे में जानते हैं। देखो हमने बोकारो के बारे में जान दिया, भैया कोरोना वाला बात बोकारो में हुआ, यस बच्चा याद सभी को है। पतरातू डेलीगेट्स आए थे जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का, वो पॉइंट याद हो गया, यस सर, ठीक है। उली हातू कौन आया था यहाँ पे उली हातू में? उली हातू में प्रधानमंत्री भी आए थे और राष्ट्रपति भी आए थे। अब अगला है हमारा लुग्गुबुरु घंटाबाड़ी। देखो सवाल पूछ चुका है एग्जाम में, 2023 के परीक्षाओं में पूछ चुका है, ठीक है, कि यहाँ पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन गए थे तो किस जगह पर, कौन से जगह पर है ये, ठीक है। तो देखो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जगह है लुग्गुबुरु जो घंटाबाड़ी है वो स्थान है बोकारो के ललपनिया नामक स्थान में, ठीक है। और यहाँ पर 22वां अंतर्राष्ट्रीय सरना धर्म महासम्मेलन यहाँ पर आयोजन हुआ था। ये आप तस्वीर देख सकते हो आप, इस जगह पर 22वां अंतर्राष्ट्रीय धरना मतलब सॉरी सरना धर्म महासम्मेलन का आयोजन किया गया था। और इस महासम्मेलन का जो उद्घाटन है वो हमारे माननीय मुख्यमंत्री श्री हेमंत सोरेन के द्वारा किया गया 8 नवंबर, ठीक है। तो यहाँ पर सवाल फंस सकता है, यहाँ पर एक्चुअली में लोग यहाँ पर आते हैं और लोग श्रद्धालु बन करके आते हैं लुगु बाबा की यहाँ पर दर्शन के लिए, यहाँ पर पूजा करने के लिए यहाँ पर आते हैं। तो इस कंडीशन में हमारे एग्जामिनेशंस में सवाल तो फंसेगा फंसेगा, क्योंकि यहाँ पर आ, सरना धर्म को लेकर के यहाँ पर सम्मेलन आयोजन किया गया था और माननीय मुख्यमंत्री यहाँ पर गेस्ट के रूप में आए भी थे उद्घाटन करने के लिए। अगला जो चर्चित स्थान है वो है त्रिकुट पर्वत रोपवे। याद होगा आपको मीडिया के माध्यम से, न्यूज़ के माध्यम से आप लोगों ने पढ़ा होगा कि भाई ये जो स्थान है वो काफ़ी चर्चा में रहा है। मैं बता रहा हूँ चर्चित स्थल, दैट मीन्स जो स्थल चर्चाओं में रहा है उससे सवाल फंसेगा।
अब ये रोपवे वाला क्या माजरा है वो तो आप जानते ही हैं कि भाई देवघर के सामने जो रोपवे था वो अटक गया था। वहाँ पर लोगों ने एनडीआरएफ के टीम उसको बचाव कर गई और बचा भी लिया, ठीक है। आप न्यूज़ पे लगातार थे। तो देखो यहाँ पर बात क्या है ना कि रोपवे, तो पहली चीज़ तो ये देख लो, इसको बोलते हैं रोपवे। ये पहाड़वा से वो पहाड़वा एकदम ऊंचाइयों से आपको ले जाएगा, ठीक है। कहियो बैठल है नहीं बैठल है ना, अरे हमू नहीं बैठल है, छोड़ो ने, जब बैठल तो एक दिन घूम लिया जाएगा नौकरी चाकरी के बाद। आप लोगों का नौकरी चाकरी हो जाए उसके बाद आप लोग घूमिए जा करके एक बार कि हाँ चलो ठीक है। हालांकि कुछ नहीं होगा वहाँ, ये तो एक हादसा था जो कि हो गया और टल भी गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहाँ पर कुछ तकनीकी खराबी हो गया था इस जगह पर, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जहाँ पर बीचे में बहुत लोग फंस गया था, ठीक है। और उसका बचाव जो है वो एनडीआरएफ की जो टीम है उन्होंने किया, ठीक है। और ये जो हादसा हुआ था वो झारखंड के देवघर जिले में हुआ था। और कहा जाता है कि जो रोपवे है वो ज़मीन से लगभग लगभग 1500 फीट इसकी ऊंचाई है और उसके आसपास जो नदियां हैं, तलहटी जो है, वो मयूराक्षी नदी से घिरी हुई है, ठीक है। अब रोपवे की लंबाई भी एग्जैक्ट याद रखना ज़रूरी नहीं है, लेकिन यहाँ पर मैंने लिख रखा है ताकि आपको दिक्कत ना हो। ज़रूरी ये है कि ये रोपवे हादसा कहाँ पर हुआ था, किस पर्वत पे हुआ था, ठीक है, किस नदी के तलहटी पे, ये चीज़ भी जानना ज़रूरी है, ठीक है। तो ये हमने त्रिकुट पर्वत के बारे में जान लिया। अब आ जाते हैं हम लोग दूसरा पर्वत, जिसको हम लोग कहेंगे पारसनाथ पर्वत। अरे भाई JSSC ने इतना बार पूछा है सवाल, इतना बार पूछा है कि मत पूछिए। वास्तव में इसकी विशेषता क्या है? झारखंड का सबसे ऊंचा पर्वत पारसनाथ पहाड़ कह लो कि भाई ये सम्मेद शिखर जी के नाम से भी जाना जाता है। और ये हाल में चर्चा में इसीलिए रहा था क्योंकि हमारे गवर्नमेंट के द्वारा इस स्थान को तीर्थ पर्यटन स्थल के रूप में बदलने की अधिसूचना दी गई थी, ठीक है, इसीलिए ये चर्चा में काफ़ी रहा। ऐसा कहा गया है कि जो जैन धर्म के ये जो स्थान है वो बहुत पवित्र स्थान है, एक प्रकार से जैन धर्म का तीर्थ स्थल है, एक प्रकार से जैन धर्म का मक्का है, एक प्रकार से कह सकते हो कि आ, बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर लोग बहुत आस्था रखते हैं, ठीक है। और ये गिरिडीह जिले में है शिखर सम्मेलन, आ, कह सकते हो कि आ, शिखर जी, जिसको हम सम्मेलन गलती से हमने कह दिया, सम्मेद शिखर जो है वो गिरिडीह में है, जिसको हम लोग पारसनाथ पहाड़ी भी कहते हैं। और 24 में से 20 तीर्थकर यहाँ पर मोक्ष की प्राप्ति यहाँ पर किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों ने कवर कर लिया कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट चर्चित स्थल से। अब आगे देखते हैं कि क्या कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट बचा हुआ है किसी किसी स्थल से, ठीक है।
अब देखो हम लोग रांची में आ गए हैं, यानी कि झारखंड की राजधानी रांची। अब यहाँ पर तो चर्चा का स्थल तो रहेगा ही भाई, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे कार्य होते ही हैं। देखो यहाँ पर सबसे ज़्यादा चर्चा का क्या है मेरे अकॉर्डिंग, बटरफ्लाई पार्क, ठीक है। और यहाँ पर जो बिरसा जैविक उद्यान है, जो चिड़ियाघर जिसको आप लोग सुनते आ रहे हैं, और मांझी में, तो यहीं पर भारत का सबसे बड़ा बटरफ्लाई पार्क जो है वो निर्माण किया जा रहा है। कभी समय मिले तो जाइए घूमने के लिए। तो बटरफ्लाई पार्क जो है वो यहाँ पर बन रहा है और ये बात आप याद रख लीजिएगा, ठीक है। अब और भी चीज़ इंपॉर्टेंट है कि भाई रांची में टाटा स्टील कंपनी के सहयोग से ब्राम्बे में कैंसर अस्पताल का कार्य जो है प्रगति पर है। अब ब्राम्बे में सेंट्रल यूनिवर्सिटी भी है। यहाँ पर याद रखने वाली बात यह है कि टाटा स्टील कंपनी के सहायता से कैंसर हॉस्पिटल यहाँ पर खोला जा रहा है, ठीक है। तो दूसरी ओर बटरफ्लाई पार्क खोला जा रहा है, बिरसा मुंडा जैविक उद्यान में खोला जा रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ चीज़ें और भी हैं जिसे आपको याद करने की ज़रूरत है। जैसे जो गेतलसूद डैम है रांची का, वहाँ पर सोलर प्लांट बनाया गया है, वो भी तैरता हुआ। कितना वॉट का भाई? तो 150 मेगावाट का तैरता हुआ सोलर प्लांट यहाँ पर बनाया गया। ओके, अब हम बात करते हैं यहाँ पर एक चीज़ और कि पहले ट्राइबल थीम पार्क का स्थापना जो वो कहाँ किया गया। तो पहले ट्राइबल थीम पार्क का जो स्थापना है वो धुरवा नामक स्थान पर किया गया है, ठीक है ना। बाकी झारखंड का पहला फार्मेसी पार्क भी रांची के बीजूपाड़ा में खोला गया। तो रांची वाला तो इम्पोर्टेंट है ही, आप सभी को याद रख लेना चाहिए, क्योंकि इम्पोर्टेंट था ये भी। हालांकि एग्जाम नहीं हुआ वो अलग चीज़ है, लेकिन सवाल बन सकता है या फिर बन जाता। जैसे विवेकानंद की जो 30 फीट ऊंची प्रतिमा है उसका अनावरण 12 जनवरी 2020 में किया गया। ऊंचाई इसकी देख लीजिए 30 फीट। कहाँ पर किया गया? रांची का जो बड़ा तालाब है उसमें टापू पर विवेकानंद जी का प्रतिमा का अनावरण किया गया, ठीक है। अब यहाँ पर और भी इम्पोर्टेंट लग रहा है लेकिन उतना नहीं, लेकिन मैंने यहाँ पर लिख रखा है ताकि आप PDF जब रिवीजन करें तो चीज़ें यहाँ पर आप सभी के बीच क्लियर हो सके, ठीक है। रांची हमने कर लिया है बाबू, हम खूंटी भी हम लोग कर लिए हैं, ठीक है। लेकिन खूंटी में एक चीज़ और हमें इंपॉर्टेंट लग रहा है, जैसे उलीहातू तो हमने कर लिया है, लेकिन खूंटी डिस्ट्रिक्ट में एक चीज़ याद रख लेना कि यहाँ पर देखो, अब ये मत कहना कि सर आपने इसको छोड़ दिया, आपने इसको छोड़ दिया, मैं सब कुछ बताने वाला हूं, आप बेफिक्र रहिए। लेकिन यहां पर यह बात याद रख लेना कि जो हमारे मरांग गोमके नाम से विख्यात अर्थात जयपाल सिंह मुंडा जी, उनका जो गांव है टकरा गांव, वहां पर अर्जुन मुंडा जी जो कि जनजातीय कल्याण मंत्री हैं अभी कैबिनेट में, सेंट्रल गवर्नमेंट में, तो वहां आदर्श ग्राम बनाने की यहां पर घोषणा इन्होंने किया है कि जो जयपाल सिंह मुंडा का जो जन्मस्थल है, जो गांव है, वहां पर हम लोग आदर्श ग्राम बनाने की घोषणा इन्होंने किया है। इसके साथ साथ खूंटी जगहों में बोरी बांध मॉडल को राष्ट्रीय जल शक्ति पुरस्कार मिला है। खूंटी जिला प्रशासन द्वारा जो निर्माण किया गया था बोरी बांध मॉडल, उसको राष्ट्रीय जल शक्ति पुरस्कार के रूप में नवाजा गया है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से, ठीक है। अच्छा, यूपीएससी ने भी नहीं छोड़ा है ये सवाल। आप जाएंगे तो ये सवाल यूपीएससी हजारीबाग जिला से सवाल पूछा ही जाता है, ठीक है। JSSC और JPSC भी पीछे नहीं रहेगा भाई, ठीक है। यहाँ पर कुछ घटनाएं घटी। क्या घटनाएं घटी कि भगवान बुद्ध की जो छह प्रतिमाएं हैं वो पुरातात्विक जो पुरातत्व जो विभाग है वो अपने सर्वेक्षण के दौरान यहाँ पर पता लगाया कि यहाँ पर जो है वो भगवान बुद्ध की छह प्रतिमाएं हैं, और ये पॉइंट आप लोगों को याद रख लेना है, ठीक है। बौद्ध भगवान के प्रतिमाओं से संबंधित सवाल यहाँ पर पूछा जा सकता है, ठीक है। हजारीबाग जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा इसके लिए प्रचलित भी है और बहुत पहले से यहाँ पर लोग आ रहे हैं शोध करने के लिए, और बहुत सारी चीज़ें यहाँ से प्राप्त हुई हैं। बौद्ध के अवशेष, मूर्तियों में लिखी कुछ कुछ लिपियाँ जिसका अध्ययन का निर्णय लिया गया, कुछ मिली थी पहले चीज़ें, उसके बाद यहाँ पर लगातार रिसर्च जो है वो जारी है। तो ये चीज़ भी हमें जानना होगा। हजारीबाग पुरातत्व विभाग के द्वारा यहाँ पर शोध जो है वो किया जा रहा है, ठीक है। मैं चाहूँगा कि आप सभी बच्चे इस वीडियो को लाइक करते हुए चले। मैं आपको बता देना चाहता हूँ अभी रात के दो बज के पचपन मिनट हो रहे हैं और आपके लिए ये वीडियो मैं शूट कर रहा हूँ। रीज़न सिर्फ है आपकी सफलता और कुछ भी नहीं है, इसीलिए मैं कहूँगा कि आप वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट अगर आपको वीडियो बहुत पसंद आए तो कमेंट करके मुझे एक बार ज़रूर बताना कि सर वीडियो एक्चुअल में कैसा लगा, ठीक है। तो ये हजारीबाग वाली बातें हमने बता दिया, देवघर वाली बातें बता दिया, पतरातू वाली बातें भी हमने बता दिया। अब हम बात करेंगे थोड़ा सा जहां पर इंपॉर्टेंट होगा वहां पर, ठीक है। आप कहेंगे सर कहां पर इंपॉर्टेंट होगा,
अब ये तो बता दीजिए। अब हम थोड़ा सा दिखाते हैं इसको।
क्या है बच्चा, ध्यान से देखो, लोहरदगा और गोड्डा, ठीक है। हालांकि ये सवाल मैं आपको बता दूं मेरे अकॉर्डिंग इंपॉर्टेंट है, हालांकि जितने भी बता रहा हूं इंपॉर्टेंट है। गोड्डा जिला चर्चा में इसीलिए रहा क्योंकि केंद्र सरकार ने यहां पर अडानी पावर कंपनी को चौदह हजार करोड़ रुपया दिया है। इसके आर्थिक क्षेत्र बनाने की यहां पर मंजूरी भी मिली है, विशेष आर्थिक क्षेत्र किसको भाई, अडानी पावर कंपनी को, गोड्डा जिला। तो ये पॉइंट भी आपको मतलब फैक्चुअल बातें हैं जो कि आपको याद रख लेना पड़ेगा। अडानी पावर कंपनी कहाँ से रिलेटेड है, गोड्डा जिला से रिलेटेड है, बन सकता है सवाल, इसलिए मैंने ये चीज़ें आपको बताई। वहीं पर लोहरदगा को आ, कहा गया है कि भारत सरकार के स्वास्थ्य सेवा और बिंदुओं के आधार पर नीति आयोग ने इसे राज्य में प्रथम स्थान दिया है। इंपॉर्टेंट हो जाएगा सवाल, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा कि 2018-19 में भारत सरकार के स्वास्थ्य सेवा के बिंदुओं के आधार पर किसके द्वारा राज्य में प्रथम स्थान दिया गया है, तो वो नीति आयोग है। ठीक है, और ये पॉइंट आप लोगों ने कवर कर लिया, समझ में आ गया। अब हम लोगों ने क्या-क्या कर लिया, हम लोगों ने रामगढ़ कर लिया, गोड्डा कर लिया, गोड्डा के अलावा लोहरदगा भी कर लिया। ठीक है, अब इसके साथ साथ थोड़ा सा हम लोग हम जान लेते हैं जमशेदपुर के बारे में। वास्तव में आ, कह सकते हो कि यहाँ पर आ, जमशेदपुर जो है, जो कि काफ़ी चर्चा में रहा है, ऐसा इसीलिए नहीं कि उसके सौ साल पूरे हुए, उसका नाम का सौ साल पूरे हुए, लेकिन जमशेद जी टाटा को हर कोई जानता है और झारखंड में जमशेदपुर को तो लोग जानता ही जानता है। ठीक है, अगर रांची है तो जमशेदपुर भी कहीं ना कहीं एग्जिस्ट है बड़े शहरों के लिस्ट में, या फिर यहाँ पर बड़े पर्सनालिटीज़ के लोग रहते हैं, ऐसा कह सकते हो। ठीक है, तो तीन मार्च दो हज़ार उन्नीस उन्नीस को जमशेदपुर नामकरण का सौ वर्ष पूरा हुआ और यहाँ पर विमेंस कॉलेज झारखंड का प्रथम महिला विश्वविद्यालय भी बना। ध्यान देने वाली बात यह है कि 2019 को इसका सौवां नामकरण का वर्ष पूरा हुआ है, इसीलिए ये चर्चा में रह सकता है और सवाल पूछा जा सकता है। वहीं पर एक गम्हरिया पंचायत है, सरायकेला खरसावां डिस्ट्रिक्ट का एक जिला जो है सरैया सरायकेला खरसावां, वहां पर एक गहमरिया जो पंचायत है, वहां का जो एक पहला पंचायत ये बन जाता है जो कि खुले में स्वच्छ से मुक्त घोषित है। यानी कि रामगढ़ तो हमने जान ही लिया डिस्ट्रिक्ट के बारे में, लेकिन पंचायत के बारे में हम लोग को यहाँ पर जानने का अवसर मिला है। तो याद रख लीजिएगा, गम्हरिया जो पंचायत है वो खुले में मुक्त जो है वो घोषित करार दिया गया। ठीक है, वहीं पर चास जो कि बोकारो में है, वहां पे चास नगर निगम को एक्सी एस्पिरेशनल कह सकते हो, एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट के श्रेणी में स्वच्छता एक्सीलेंस के भी अवार्ड से नवाजा गया। ठीक है, क्लियर हो गया। अब हम एक दो और बताने वाले हैं, उसके बाद इसके सारी चीजें हम फैक्ट जो है वो PDF में हम इंक्लूड कर देंगे। जैसे अगर पाकुड़ की बात करेंगे तो इंडियन रिजर्व बटालियन, जिसको हम लोग आईआरबी कहते हैं, आदिम जनजाति बटालियन का मुख्यालय दुमका की जगह में पाकुड़ को किया गया, ठीक है। यानी कि इंडियन इंडिया रिजर्व बटालियन, आदिम जनजाति बटालियन का जो मुख्यालय है वो पहले दुमका हुआ करता था, लेकिन इसको शिफ्ट कर दिया गया कहाँ? ये शिफ्ट किया गया पाकुड़ में। क्लियर हो गया ना? तो ये पाकुड़ वाला, अरे भाई बात हो रही है वहां, पकड़ो पकड़ो पकड़ो, बटालियन लोग पकड़ते ना है, चोर लोग को कौन पकड़ता है? बटालियन लोग पकड़ता है। तो ये चीज हमें याद हो जाएगा। क्लियर हो गया? चलो अब हमने बोकारो कर लिया, मैं आपको दिखा रहा हूं कि हमने कहाँ कहाँ नहीं किया, ठीक है, और कौन इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ भी हमारा समझने के लिए ज़रूरी है, ठीक है। गुमला हमने कर लिया है बाबू, बहुत बढ़िया कि वहाँ पर क्यू आर बेस्ड अटेंडेंस हो रहा है, ठीक है। दुर्जन साल का जो महल है उसके बारे में हम लोगों ने जान लिया। अब हम लोग उलुंग जलप्रपात के बारे में जानेंगे। अब उलुंग जलप्रपात ही क्यों पढ़ रहे हैं, यहाँ पर जलप्रपात और क्यों नहीं आए जलप्रपात? ऐसा इसीलिए क्योंकि हो सकता है कि सवाल पूछ दे। वास्तव में जो झारखंड के पूर्व राज्यपाल थे रमेश बैस, वो अपने परिवार के साथ यहाँ के स्थान का भ्रमण कर रहे थे, ठीक है। और यह जो जलप्रपात है वो खूंटी जिला के रनिया प्रखंड क्षेत्र के घोर नक्सल प्रभावित क्षेत्र में दक्षिण कोयल नदी पर ये स्थित है। अब अगला जो चर्चित स्थल है वो आता है सुकरी गढ़ा, ठीक है, ये भी रामगढ़ जिले में है, ठीक है, सुकरी गढ़ा। और यहाँ पर केंद्र की आपूर्ति योजना से ज्वेलरी क्लस्टर का यहाँ पर निर्माण किया जाता है, ज्वेलरी क्लस्टर, ठीक है। और यहाँ पर जो अभी टेक्निकल, टेक्निकली जो देखा जाए तो जिस टेक्निक का इस्तेमाल हो रहा है वो रिसेंटली के ज़माने में आधुनिक मशीनों से सोना तथा चांदी के जेवर यहाँ पर बना करके आपूर्ति यहाँ पर कारीगर कर सकेंगे। और रामगढ़ के लगभग लगभग कहा गया है कि सुकरीगढ़ा में 500 कारीगर परंपरागत रूप से जेवर का निर्माण जो है वो करते आ रहे हैं, ठीक है। अब ये दो बच गया इंपॉर्टेंट। पहला लुगु पहाड़, यहाँ पर 1500 मेगावाट का एक हाइड्रो पावर प्लांट लगेगा जो कि डीवीसी के द्वारा लगने वाला है। वहीं दूसरी ओर ये जो आदित्यपुर है वहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर को पूर्वी भारत में निवेश का सबसे बड़ा गेटवे बनाने के तहत 500 करोड़ का यहाँ पर निवेश किया जाना है। और इस औद्योगिक क्षेत्र में बेरासी एकड़ भूमि पर क्लस्टर जो है वो बनाया गया है। तो जितने भी इंपॉर्टेंट यहाँ पर जगह थे मेरे अनुसार वो हमने यहाँ पर डिस्क्राइब कर दिया। बाकी PDF में चीज़ें रहेंगी, जैसे आप लोग इससे बहुत अच्छे तरीके से रिवाइज कर सकते हैं, चीज़ों को पढ़ सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर एक मेला और पढ़ लीजिए, दुबिया खाड़। दुबिया खाड़ पलामू में प्रतिवर्ष फरवरी माह में लगने वाला आदिवासी कुंभ मेला है, इसलिए इंपॉर्टेंट बन जाता है ये। और इस राज्य सरकार द्वारा राजकीय मेला का दर्जा प्रदान जो है इस मेले को किया गया है। तो हो सकता है कि आपके आने वाले एग्जामिनेशंस में इससे सवाल पूछ ले और आप कहीं ना कहीं कंफ्यूज करते रह जाएं कि यार सर ने नहीं बताया है, इसलिए हमने ज़रूरी समझा कि इस PDF को, इस कंटेंट को पहले आपको कराया जाए और आप बहुत अच्छे से सेटिस्फाई हो जाएं और आपके एग्जामिनेशन में सवाल एकदम से ना छूटे, ठीक है। तो ये चर्चित स्थल का कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ हमने आपको बता दिया, बाकी आपके PDF में रहेंगे तो उसे देख लीजिएगा। बाकी हम लोग नेक्स्ट टॉपिक को भी तो पढ़ना है, एक ही टॉपिक में कितना देर तक रहेंगे। तो जितना भी ज़रूरी चीज़ था, जो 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 लगा मुझे कि नहीं बताना चाहिए, वो हमने आपको यहाँ पर बता दिया है और आप उससे बहुत ज़्यादा संतुष्ट भी हैं। तो चलिए हम लोग बढ़ाते हैं इस सेशन को आगे। हमारा अगला जो टॉपिक आ जाता है वो आ जाता है पुरस्कार यानी कि अवार्ड। ध्यान रखिएगा आप सभी स्टूडेंट कि हम लोग इस टॉपिक को बहुत अच्छे से समझेंगे और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि देखो दो तरीके से हम अवार्ड पढ़ते हैं, एक तो भाई शुरुआत से लेकर के अंत तक और एक करंट अफेयर को लेकर के, है ना। तो हम लोग अभी करंट दृष्टि से ये चीज़ें हम लोग पढ़ने वाले हैं, तो बहुत ही ध्यान से, बहुत ही प्यार पूर्वक आप चीज़ों को समझेंगे और याद भी करते हुए चलेंगे, ठीक है। जहाँ तक आपको मैं बता सकूँ बताता हूँ, ठीक है। बाकी मैं आपको बता दे रहा हूँ कि एग्ज़ाम में सवाल बाहर नहीं जाएगा बाबू, आराम से चीज़ों को याद करते रहिएगा और बार बार रिवीजन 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 ज़रूरी है, ठीक है। चलिए, और जिन बच्चों ने क्लासेस को नहीं ज्वाइन करा है, जाओ Jharkhand Warrior App डाउनलोड करो और क्लासेस को जा कर के ज्वाइन करो। ये हमारा आपका पर्सनली है। जो कुछ भी आपका एग्जामिनेशन बचा हुआ है, जितने भी अभी टाइम बचे हुए हैं आपके परीक्षा को, आप उसमें अपनी प्रिपरेशन बहुत बढ़िया तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। ये हमारा झारखंड का सबसे कह सकते हो कि बेस्ट प्लेटफॉर्म होने वाला है, क्योंकि हमारा रिजल्ट का जो रेशियो होगा वो ज़बरदस्त होगा, आपका भी सिलेक्शन होगा, हमारा मान बढ़ेगा, हमारा सम्मान बढ़ेगा। और यही कोशिश के साथ हम आप लोगों को पढ़ा रहे हैं कि एक दिन ऐसा भी आएगा जब आपका नाम गूंजेगा और हम यहाँ पर आके कहेंगे कि मेरा ये जो बच्चा है, स्टूडेंट जो है, आज एएसओ बन गया, डीएसपी बन गया, Jharkhand POLICE में सेलेक्ट हो गया, बहुत सारे जितने भी वैकेंसीज हैं सभी में, मतलब दिल से खुशी लगता है यार, उस चीज़ को आप लोग फील करो, ठीक है। ये सब चीज़ समझिएगा, ठीक है ना। तो 2020 से शुरुआत होती है पद्मश्री पुरस्कार से, ठीक है। पद्मश्री पुरस्कार 2020 में शशधर आचार्य जी को मिला था, ठीक है। और इनका जो संबंध है वो छऊ नृत्य से है, क्योंकि ये कलाकार हैं, छऊ नृत्य के बहुत ही प्रसिद्ध कलाकार हैं और छऊ नृत्य के उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए ही ये जाने जाते हैं पूरे देश विदेश में। और यही कारण है कि इनको जो है वो पद्मश्री पुरस्कार मिला शशधर आचार्य जी को।
ये सरायकेला खरसे सरायकेला के रहने वाले हैं। और आपको ये चीज़ याद रख लेना है अभी। देखो मैं आपको याद कराने की कोशिश करता हूँ, मैं याद नहीं कराया अभी तक वीडियो में कुछ भी याद नहीं कराया। रीज़न क्या था कि वीडियोस बहुत लंबा हो जाता है, लेकिन मैं जब याद कराने पे उतरूंगा तो चीज़ें आपके माइंड पे बैठ जाएंगी, ठीक है। 2020 में आप याद रख लीजिएगा कि छऊ नृत्य के उत्कृष्ट प्रदर्शन के विख्यात प्रसिद्ध व्यक्ति शशधर आचार्य जी को पद्मश्री पुरस्कार दिया गया, ठीक है। सरायकेला के रहने वाले हैं। वहीं पर मधु मंसूरी हंसमुख जी, इनको भी पद्मश्री पुरस्कार मिला और ये नागपुरी गायक और गीतकार हैं और रांची के रहने वाले हैं। इनका झारखंड आंदोलन में भी इनका महत्वपूर्ण भूमिका है। कभी आपको टाइम मिले तो इनका गीत सुन लीजिएगा और इनका गीत जो है वो बड़ा ज़बरदस्त लगेगा आपको, जहाँ पर आप सुनेंगे गांव छोड़ब नहीं जंगल छोड़ब नहीं, बड़ा मज़ा आएगा, ठीक है। आपने झारखंड का बहुत सारा गाना सुना होगा, जैसे कि हाय रे हमर सोना झारखंड, है ना। उसी प्रकार से ये भी आपको बहुत मज़ा लगेगा, एकदम लगते रहेगा कि झूमते रहे झूमते रहे। और वैसे भी झारखंड की विशेषताएं हैं, यहाँ की संस्कृति, यहाँ के गान, यहाँ के नृत्य, है कि नहीं। तो 2020 में दो लोगों के बारे में आपको याद रखना है, एक तो छऊ नृत्य से संबंधित है तो दूसरा गीतकार हैं, गायक हैं, ठीक है। इन्होंने अढ़ाई सौ भी ज़्यादा गीत लिखा है भाई, ये गाया है। अब 2021 में एक लोगों को मिला था, सिर्फ और सिर्फ एक, नाम है छुटनी महतो, ठीक है। छुटनी देवी सरायकेला के ये बीरबांस गांव के हैं, उम्र इनका 60 साल से अधिक है और इनको जो पद्मश्री मिला था एकमात्र थे 2021 में, सिर्फ एक लोगों को मिला था झारखंड से, वो मिला था डायन बिसाई के खिलाफ संघर्ष के लिए, ठीक है। इनको ये पद्मश्री अवार्ड मिला है, तो आप याद रख लीजिएगा, छुटनी महतो डायन बिसाई के खिलाफ संघर्ष के लिए 2021 में। 2020 नृत्य और गीत, 2021 डायन बिसाई के खिलाफ के संघर्ष की कहानी, और 2022 में गिरधारी राम गौंझू को जो है ये अवार्ड मिला है। ये कौन है ये याद रखना है। इनको भी 2022 में सिर्फ एक लोगों को मिला है। साहित्यकार और क्षेत्रीय भाषाओं के ये विद्वान हैं और ये बात आपको याद रख लेना पड़ेगा कि इनको इसीलिए ये अवार्ड भी मिला है, ठीक है। 2022 में आपने याद कर लिया, 2020 में दो लोगों को, 2021 में एक लोगों को, 2022 में एक लोगों को। अब हम आ जाते हैं 2023 में, ठीक है, जो कि एकदम लेटेस्ट करंट अफेयर है। जानुम सिंह सोय 2023 में मिला है, घाटशिला के ये निवासी हैं। हो हो भाषा के विकास के लिए इनको ये पुरस्कार मिला है और इनके उपन्यास और कविता संग्रह भी प्रकाशित हो चुके हैं, 4 कविता एवं एक उपन्यास। बहुत इंपॉर्टेंट है। 2023 वाला तो एकदम गलती से भी मत भूल लेना, क्योंकि सवाल जो है वो फंसेगा एग्जाम में, एकदम समझ लेना, ठीक है। अब जो अदर जो है, जो कि जो इम्पोर्टेंट है उसको हम लोग पहले कर लेते हैं, ठीक है, और जो इम्पोर्टेंट नहीं होगा उसको चलेंगे, ठीक है। <clears throat> देखो, दुर्गा प्रसाद मुर्मू जी को संगीत नाटक अकेडमी पुरस्कार 2022 मिला है।
ये इनका योगदान कला के क्षेत्र में बहुत अतुल्य है, कह सकते हो। लोकगीत कलाकार व वाद्य यंत्र बनम के ये प्रशिक्षक हैं और बहुत अच्छा है, आ, इनको ये पुरस्कार मिला है। वहीं पर बात करें विनोद सिंह के बारे में तो विनोद सिंह को भी 2022 में बिरसा मुंडा उत्कृष्ट विधायक पुरस्कार मिला है। वहीं पर अगर हम बात करें, देखो 2022 वाला तो याद रखना ही रखना है, ठीक है, लेकिन 2023 में रामचंद्र सिंह को ये पुरस्कार मिला है, ठीक है। तो यहाँ पर याद रख लीजिए कि 2022 में बगोदर विधानसभा क्षेत्र से सीपीआई माले विधायक विनोद कुमार सिंह को ये पुरस्कार नवाजा गया। अब मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि यार ये विनोद कुमार सिंह से ही ज़्यादा हमको इंपॉर्टेंट लग रहा है, 2023 से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों? क्योंकि इनको जो राशि मिली थी ना, वो उनके विधानसभा क्षेत्र के महाविद्यालयों में पाठ्य पुस्तक उपलब्ध कराने के लिए वो बोले कि हम अपना जो भी सामान राशि मिलेगा वो हम दे देंगे, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर इनको अलग बनाता है। और 2023 में भी जो कांग्रेस विधायक हैं रामचंद्र सिंह को ये पुरस्कार देने की बात कही गई और मिला भी है, ठीक है। चलो अब हम आ जाते हैं शुभम गौरव सिंह, आगे बढ़ते हुए जल देखते हैं रतन टाटा। रतन टाटा जी को डिलीट की मानद उपाधि दी गई है, यूनिवर्सिटी के द्वारा दिया गया, महाराष्ट्र के H S N C university के द्वारा ये अतुल्य योगदान के लिए इनको दिया गया। और इनको ये अवार्ड देने के बाद इनका स्टेटमेंट था कि मुझे बहुत ही आ, सुखद अनुभव हो रहा है इस तरीके की चीज़ें। ये महान व्यक्ति हैं रतन टाटा जी, बहुत ही विख्यात व्यक्ति हैं और इनका स्वभाव भी बहुत बढ़िया है, ठीक है। आयुष कुमार को इंडिया यूथ आइकन दो अवार्ड जो है 2022 जो है वो मिला है। किसको? आयुष कुमार को। और आपको ये पॉइंट याद रख लेना है कि जेबी इंडिया व युवा खेलकूद महासंघ की ओर संयुक्त रूप से जो है इनको अवार्ड दिया गया है। क्लियर? अब मैं थोड़ा सा ना इंपॉर्टेंट वाला में चला जाता हूँ, हालांकि आपको PDF में दे दूंगा तो आप चीज़ें यहाँ पर कवर कर लोगे, मुझे पूरा बिलीव है, लेकिन जो इम्पोर्टेंट है उसे हम लोग थोड़ा सा पहले कर लेते हैं, ठीक है, ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा हो ना हो। ये सालगे हांसदा एवं मिहिर वत्स, इनको साहित्य युवा पुरस्कार मिला है, ठीक है। साहित्य अकेडमी युवा पुरस्कार 2022 से नवाजा गया। और इनकी रचना, ये आपको बताना है, इनकी रचना के उपरांत इनको ये अवार्ड दिया गया, ठीक है। जैसे जानम दिसोम उजाडोक काना, ठीक है, जन वीरभूम विराम हो रही है के लिए बारीगोड़ा के सालगे हांसदा को यह अवार्ड मिला। जबकि अंग्रेजी में लिखित एक नॉवेल है टेल्स ऑफ हजारीबाग, ठीक है, इनके लिए हजारीबाग के मिहिर वत्स को ये अवार्ड दिया गया। तो ये दो व्यक्ति के नाम आपको बेसिकली याद रख लेने, अपने दिमाग पे फिट कर लेना है, जो कि मुझे लगता है कि इम्पोर्टेंट है, ठीक है। बाकी तो PDF में आपको सब कुछ दिया ही जाएगा। अगला आता है शिप्रा मिश्रा जी, राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार से इनको नवाजा गया। ये विज्ञान की शिक्षिका रही हैं, जमशेदपुर के Tata workers union plus two high school की ये शिक्षिका हैं और इनको जो है राष्ट्रीय शिक्षिका मतलब पुरस्कार दे करके इनको नवाजा गया, ठीक है। पंकज सेठ, ये भी इंपॉर्टेंट होगा। राष्ट्रीय सेवा सदन अवार्ड 2022 पशुपालन के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए कृषि केंद्र द्वारा वैज्ञानिक डॉक्टर पंकज सेठ को यह सम्मान दिया गया है। सेवा सदन के लिए पंकज सेठ को दिया गया, ये पॉइंट याद रख लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, ये लास्ट हम करेंगे। मत सोचना कि सर कोई चीज़ स्किप कर रहे हैं, देखो बताने के लिए ना मैं बहुत चीज़ बता सकता हूँ, इतने सारे अवार्ड दिए जाते हैं कि उसको बताते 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 जो है आदमी थक जाएगा, लेकिन क्या है कि इंपॉर्टेंट चीज़ों को बता रहे हैं, ज़रूरी है, एग्जाम में फंसेगा, समझ में आ रहा है कि नहीं। प्रतिष्ठित देवी शंकर अवस्थी सम्मान 2021 युवा कवि आलोचक, ठीक है, ये जो है आपको याद रख लेना है, इनको मिला है, ठीक है। ये मूल निवासी बोकारो के हैं और यह सम्मान उनकी आलोचना की पुस्तक कोलाहल में कविता की आवाज़ के लिए दिया गया है। तो ये भी सवाल फंसेगा एग्जामिनेशंस में, फंस सकता है, ठीक है। अब हम लोग ना अभी बहुत सारे अवार्ड पढ़ने हैं, अगर आप मैं बात करूं तो बहुत सारे अवार्ड 2023 में पढ़ने हैं। मैं आप सभी बच्चों को कहना चाहता हूं कि देखो अभी हम लोग थ्योरेटिकल पार्ट इतना करेंगे क्योंकि अभी पेड क्लासेस में भी चीज़ों को कवर कराना है। अब ये मत सोचना कि सर यहाँ पर आपने आधा कराया, ये सब कुछ भी नहीं सोचो बाबू। मैं कह रहा हूँ कि आपकी जो फीस है क्लासेस के वो 499 कर दिया गया है 1 मंथ के लिए, मतलब सीजीएल वाले बच्चों के लिए, ठीक है, सीजीएल वाले बच्चों के लिए। आप वहाँ पर आएंगे एक एक टॉपिक डिटेल में, जैसे हम लोग पढ़ने वाले हैं बजट, ठीक है, आर्थिक सर्वेक्षण, खेल कूद, ठीक है, खेल कूद, ये सारा कुछ डिटेल में पढ़ेंगे। और अवार्ड, मुझे एक चीज़ बात की गौरव हो रही है कि मेरे जो स्टूडेंट हैं, जैसे कि हमारा जो बच्चा है रविकांत भगत, उनको भी अवार्ड मिला है, वो भी चर्चा में रहा है, तो बहुत प्राउड फील हो रहा है, ऐसा लग रहा है कि मैं उसको कब पढ़ाऊँ, ठीक है।
तो अच्छी बात है, ये हम आपको पढ़ाने वाले हैं आज की क्लासेस में, आपके ऐप पे क्लासेस चलेगा। लेकिन मैं आपको आने वाले जो अपकमिंग टॉपिक्स है, जैसे बजट है, खेलकूद है, इस, इसके एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस मैं करा दे रहा हूँ, जिससे आपके एग्जामिनेशंस में सवाल बाहर नहीं जाएं और आप ऐसा नहीं कहें कि सर आपने नहीं कराया, हम करा दे रहे हैं बच्चा, ठीक है। तो ये हमने अभी तक छः सात टॉपिक कवर करे हैं, ठीक है। मतलब 14 टॉपिक्स में दो घंटा के अंदर अंदर ही हमने इतने सारे टॉपिक्स कवर करे हैं, ठीक है। तो देखो यार, मैं आप सभी से यही कहना चाहूँगा कि बहुत मेहनत लगता है, आप भी मेहनत करिए, हम भी मेहनत कर रहे हैं, ठीक है। आपको टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना ही चाहिए, ये हमारा पर्सनली रिकमेंडेशन रहेगा कि टेस्ट सीरीज जाओ बिल्कुल एग्जामिनेशन पैटर्न पे, मतलब आपको इधर उधर कुछ नहीं, एग्जामिनेशंस पैटर्न पे ही देखने को मिलेगा। जैसा एग्जामिनेशंस में सवाल पूछा जाएगा वैसा ही हम लोग वहां पर कराने वाले हैं। तो बिल्कुल भी मत घबराओ और जाओ। और ये अवार्ड वाला रिकंटिन्यू होगा आगे से क्लासेस आपके ऐप पे, ठीक है। और एक दिन में ही करंट अफेयर समेटेंगे हम लोग, चाहे वो बजट हो, आर्थिक सर्वेक्षण हो, खेलकूद हो, निधन हो, चर्चित व्यक्ति हो, ये सारी चीज़ें जो हैं, ठीक है। लेकिन अभी क्या करने वाले हैं, तो अभी हम लोग एमसीक्यू करने वाले हैं एक्सपेक्टेड, ठीक है, जो सवाल फंसेगा तो ये एमसीक्यू भी कर लोगे बच्चे सभी को तो काम हो जाएगा, ठीक है। चलिए, थैंक यू सो मच. आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले टॉपिक की ओर, जो कि एमसीक्यू सीरीज शुरू हो रहा है।
आशा करता हूं कि ये वीडियो आप सभी को पसंद आ रहा होगा, लेकिन मैं एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन देने के लिए आया हूं। जिन भी भाई बंधु ने अभी तक टेस्ट सीरीज नहीं ज्वाइन करा है, ये ज्वाइन कर लीजिए। ये मैं आपको बार बार कहने के लिए इसलिए आ रहा हूं क्योंकि आपका जो टेस्ट सीरीज है वो एग्जामिनेशन पैटर्न पे है, आप चीजों को एनालिसिस कर पाएंगे। ऐसा नहीं कि हमने टेस्ट में अकड़ बकड़ बम्बे वो कुछ भी क्वेश्चन डाला है। जो जो टॉपिक आपके सिलेबस में मेंशन है वो वो टॉपिक वहां पर आपको बताया जाएगा कि बाबू आपका ये चीज में स्कोर कम हो रहा है, आप इसे इंप्रूवमेंट करिए। मान लीजिए झारखंड के स्वतंत्रता संग्राम के बारे में आप लोगों को पढ़ना है या फिर झारखंड गठन आंदोलन के बारे में पढ़ना है और आपने नहीं पढ़ा है और टेस्ट सीरीज में आप गलत कर रहे हो, आपको ये हिंट्स दिया जाएगा कि ये टॉपिक आपको कर लेना चाहिए, ठीक है। लिमिटेड है ये सभी छात्र, झारखंड के तमाम जिलों से बच्चे जो है हमारे इस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर चुके हैं, आप भी करिए, ठीक है। हमारा ऐप अभी तक सत्तर हजार बच्चों ने डाउनलोड करा है, आप भी जाइए और अपना रैंक वहां पर देखिए कि दस हजार, पांच हजार, एक हजार में कितना हमारा रैंक आ रहा है। पेपर टू और पेपर वन सबसे बेस्ट एनालिसिस के लिए होगा। थैंक यू. क्लास अगर पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक भी करते चलना।
चलिए बढ़ते हैं अगले टॉपिक की ओर, और इसका थ्योरेटिकल हमने नहीं कराया तो इसका एमसीक्यू करा देते हैं, ठीक है, जिसका नाम है खेल परिदृश्य। खेल कूद से सवाल पूछा जाएगा, ज्यादा सवाल नहीं कराएंगे, मोस्ट एक्सपेक्टेड सवाल कराएंगे जो एग्जाम में पूछेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला सवाल है कि सैफ अंडर 18 महिला फुटबॉल प्रतियोगिता जिसका आयोजन जेआरडी स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स जमशेदपुर में किया गया था, उसका विजेता कौन था? देखिए अभी हाल ही में अंडर 18 महिला फुटबॉल प्रतियोगिता का आयोजन किया गया झारखंड के जमशेदपुर जगह पर, और वो जगह था जेआरडी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, जिसमें जो विजेता बना है वो बांग्लादेश बना है, याद रख लीजिएगा। फुटबॉल का प्रतियोगिता जेआरडी टाटा कॉम्प्लेक्स में हुआ और वहां पर जमशेदपुर में इसका आयोजन हुआ, विजेता बांग्लादेश। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। 36वें राष्ट्रीय खेल गुजरात में झारखंड कुल 13 पदकों के साथ कितने स्थान पर रहा? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है बाबू। 36वां राष्ट्रीय खेल हुआ, 34वां आपने पढ़ा है, ठीक है। 36वां में झारखंड के कुल 13 पदक जीते हैं, ठीक है, और उसका जो रैंक रहा है वो 18वां रैंक रहा है। तो ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है, कि जो अभी राष्ट्रीय खेल हुआ झारखंड में कुल कितने पदक जीते, कितने स्थान पर रहा, ठीक है। इंडियन करंट अफेयर में पूछ सकता है कि ये खेल कहाँ आयोजन हुआ, ठीक है, लेकिन झारखंड में तो यही सवाल बन सकता है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड की लवली चौबे और रूपा रानी तिर्की ने भारतीय लॉन बॉल टीम 2022 में कौन सा पदक जीता है? ठीक है, तो ये दोनों नाम याद रख लीजिएगा, क्योंकि हम आर्चरी जान रहे हैं, हम फुटबॉल जान रहे हैं, हॉकी जान रहे हैं, क्रिकेट जान रहे हैं, लेकिन लॉन बॉल में भी झारखंड की कोई बेटियां हैं जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता है, स्वर्ण पदक जीता है, और ये पॉइंट भी आपको क्लियर कर लेना है, ठीक है। उसके बाद बढ़ते हैं, झारखंड के सुनील बहादुर ने गुजरात में आयोजित जो 36वें राष्ट्रीय खेल है उसमें स्वर्ण पदक जीता, और सुनील बहादुर का संबंध किस खेल में है? अभी हमने एक सवाल पीछे किया कि 36वें राष्ट्रीय खेल जो हुआ उसमें हमारा झारखंड का रैंक एटीन्थ था, हम लोगों ने इतना मेडल जीता, जिसमें से झारखंड के एक खिलाड़ी सुनील बहादुर करके हैं, वो 36वें राष्ट्रीय खेल में गोल्ड मेडलिस्ट हैं और इनका जो संबंध है वो है लॉन बॉल से। अब देखो स्पोर्ट में सवाल पूछा जा सकता है कि सुनील बहादुर का संबंध किस खेल से है। मैं कह रहा हूं हूबहू प्रश्न छपेगा आपके एग्जामिनेशंस में, तो ये पॉइंट भी आप लोग क्लियर कर लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेशनल फुटबॉलर अष्टम उरांव को झारखंड सरकार ने किस योजना का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो ये फुटबॉलर हैं, सबसे पहले तो याद रख लो, उड़ा के मारते हैं ये उरांव करके, आप लोग याद रख लेना, अष्टम उरांव जी। और इनको सावित्री बाई फूले किशोरी समृद्धि योजना के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में सरकार ने इनको नियुक्त किया गया है, ठीक है। झारखंड के निम्नलिखित में से कौन पूर्व राष्ट्रीय बॉक्सर की राष्ट्रीय जज व रेफरी बने हैं? मतलब ये झारखंड की रहने वाले हैं और ये जज भी बने हैं, रेफरी भी बने हैं, और आपको ये बताना है कि कौन है वो बॉक्सिंग खिलाड़ी, पूर्व बॉक्सिंग खिलाड़ी। तो सुनीता एक्का करके आपने टर्म करना है, जो कि ये बॉक्सिंग खिलाड़ी हैं जिनको रेफरी भी बने हैं और ये जज भी बने हैं, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, झारखंड के किस फुटबॉल खिलाड़ी का चयन नेपाल में आयोजित अंडर 19 चैंपियनशिप के लिए भारतीय फुटबॉल टीम में किया गया? मतलब फुटबॉल में भी हमारे झारखंड के खिलाड़ियों का चयन हो रहा है। उसी प्रकार उसी क्रम में अंडर 19 चैंपियनशिप के लिए जो कि नेपाल में हो रहा है, झारखंड के एक खिलाड़ी हैं जिनका नाम है विजय मरांडी, उनका चयन किया गया है इस खेल के लिए। ठीक है, चलो विजय भव विजय। झारखंड की सुजाना लकड़ा ने इतिहास रचते हुए एस जी आई एफ प्रतियोगिता में झारखंड को 100 मीटर हंड-, हंडल्स में कौन सा पदक दिलाया? तो वो गोल्ड मेडल दिलाया। देखो कभी भी ना गोल्ड मेडल वाला ऑप्शन आएगा तो ज़रूरी नहीं है कि गोल्ड मेडल ही आंसर करना, हो सकता है कि आंसर और भी हो जाए। ठीक है, ये सवाल इंपॉर्टेंट है मेरे इंपॉर्टेंट मेरे दृष्टिकोण से, इसीलिए आपको याद रख लेना है। ठीक है, झारखंड के उस, उस दृष्टिहीन खिलाड़ी का नाम बताइए जो 2022 में दृष्टिबाधित क्रिकेट वर्ल्ड कप विजेता टीम के सदस्य रहे हैं। हाल ही में द फॉलो अप की टीम ने, मतलब ये बहुत अच्छी आ, समझ लो कि इनका पूरा बायोग्राफी कवर किया था, आप लोगों ने देखा भी होगा। तो इस खिलाड़ी में एक झारखंड के मान को आगे बढ़ाया है। ऐसा इसीलिए कि जो विश्व कप हुआ था 2022 दृष्टिबाधित विश्व कप जो है, उसमें सुजीत मुंडा जो है वो भारतीय टीम के हिस्सा रहे हैं। और ये पॉइंट भी आप लोगों को याद रख लेना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है बच्चा, इसको याद रखना ही रखना है आप सभी को। ठीक है, मतलब इसे आप क्लियरली याद रखोगे। अगला, झारखंड की कौन सी एथलीट चीन में संपन्न एशियन गेम्स में भारतीय महिला टीम की चार गुना सौ मीटर रील दौड़े, मतलब रिले दौड़ में शामिल थी? तो ये आंसर जो हो जाएगा वो आप आराम से आंसर कर लेंगे। देखो ऐसे सवालों को आपको रट जाना है, फ्लोरेंस बारला करके जो है वो टर्म करेंगे। ठीक है, निम्नलिखित में से सलीमा टेटे के बारे में कौन सा कथन गलत है, ऐसा यहाँ पर किया गया है। तो नीलिमा टेटा के बारे में आपको पता होना चाहिए कि यह झारखंड की प्रथम महिला हॉकी खिलाड़ी नहीं है, बल्कि ये जो निक्की प्रधान है वो झारखंड की प्रथम हॉकी खेलने वाली खिलाड़ी है। तो ये ऑप्शन एक, एक नज़र में ये चीज़ गलत हो जाएगा। ठीक है ना। अगला प्रश्न है कि हाल ही में हरियाणा में संपन्न राष्ट्रीय स्ट्रेंथ लिफ्टिंग प्रतियोगिता में झारखंड के किस खिलाड़ी ने जूनियर कैटेगरी में राष्ट्रीय रिकॉर्ड के साथ दो स्वर्ण पदक जीता है? तो उस खिलाड़ी का नाम है नील अमृत। ठीक है, अगला सवाल, अगला प्रश्न है 26 सितंबर 2023 को झारखंड की बेटियों ने इतिहास रचते हुए बासठवें सुब्रतो कप बालिका राष्ट्रीय स्कूली प्रतियोगिता का खिताब लगातार दूसरी बात संत पैट्रिक स्कूल आवासीय बालिका फुटबॉल प्रशिक्षण केंद्र गुमला ने किसे हरा करके जीता? तो ये जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हरियाणा को हरा करके ये खिताब को अपने नाम किया है। ठीक है, चलिए धड़धड़ा के हम क्वेश्चंस को पढ़ते हैं और आंसर भी करते हैं। चीन के हांगझोउ में 23 सितंबर 5 अक्टूबर तथा 19वें एशियन गेम्स में झारखंड के कितने खिलाड़ियों को शामिल किया गया था? तो याद रख लेना है, कुल झारखंड के 11 खिलाड़ियों को 19वें एशियन गेम्स में शामिल किया गया था, ठीक है। झारखंड का वह क्रिकेटर खिलाड़ी कौन है जिसका चयन विश्व कप 2023 के लिए भारतीय टीम में किया गया, जिसे हाल ही में बांग्लादेश के खिलाफ एक द-, एक दिवसीय मैच में दोहरा शतक लगाया? ईशान किशन, ठीक है। और मैं ये चीज़ कह रहा हूँ, स्क्रीनशॉट ले लो, सवाल पूछने जा रहा है एग्जामिनेशंस में, JSSC और JPSC दोनों, ठीक है। दोहरा शतक लगाया इन्होंने और कह सकते हो कि ये वर्ल्ड कप के हिस्सा भी रहे हैं, ठीक है। एशियन गेम चीन में संपन्न हुआ। भारतीय महिला हॉकी टीम में निम्नलिखित में से कौन से खिलाड़ी थे एशियन गेम में शामिल? तो वो थी ब्यूटी डुंगडुंग, जो थी वो हॉकी टीम में शामिल थी एशियन गेम में, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, झारखंड का वह पहला आदिवासी क्रिकेटर कौन है जिसका चयन आईपीएल टीम गुजरात टाइटंस में किया गया? तो ये सवाल रॉबिन मिंज हो जाएगा, इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से। गुजरात में किया गया, 3 खिलाड़ियों का चयन किया गया है, उसमें से एक रॉबिन मिंज भी हैं, याद आपको रख लेना है, ठीक है। तो चलो भाई, ये हम लोगों ने बहुत फास्ट फास्ट तरीके से, आ, स्पोर्ट्स कंप्लीट कर लिए, मुझे लगता है इतना ही सवाल आना चाहिए, ठीक है। अब सूचकांक देखो, बहुत बच्चा को ना बहुत बोर लगता है सूचकांक, यार सर बहुत माथा दर्द है, सर्वेक्षण भी आपको माथा दर्द है, ठीक है। देखो वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसीलिए हम जल्दी जल्दी चीज़ों को करा रहे हैं, ठीक है। अदरवाइज वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, रिवीजन के लिए वक्त भी तो चाहिए, इसीलिए जल्दी जल्दी कर लेते हैं, काम बन जाएगा। सवाल याद कर लेना, ठीक है, काम हो जाएगा। हाल ही में राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण N F S, N F H S पाँच के पांचवें दौर के दूसरे चरण की राष्ट्रीय रिपोर्ट जारी की गई। इस रिपोर्ट के अनुसार राज्य के प्रजनन क्षमता दर 2.26 है। इस रिपोर्ट के अनुसार झारखंड के कितनी प्रतिशत महिलाएं एनीमिया से जूझ रही हैं? सवाल इंपॉर्टेंट है बच्चा, एग्जाम में फंसेगा, याद रख लीजिएगा। झारखंड की लगभग लगभग 25.3% जो महिलाएं हैं वो एनीमिया के मतलब पीड़ित हैं, समझ लो, उसके लिए ये रिपोर्ट जारी किया गया है, ठीक है। आगे आता है नीति आयोग द्वारा जारी सूचकांक 2021 के अनु-, अनुसार स्वास्थ्य सेवाओं के मामले में झारखंड के कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो स्वास्थ्य सेवाओं के मामले में झारखंड का जो रैंक है वो है 13वां, ठीक है, याद रख लीजिएगा। नीति आयोग के द्वारा बहुत एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है। नीति आयोग के द्वारा पहली बार जारी बहुआयामी गरीबी सूचकांक रिपोर्ट के अनुसार देश के सबसे गरीब राज्यों में झारखंड का कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? ठीक है, और ये बात आप याद रख लीजिएगा कि भाई जो सबसे गरीब राज्यों में जो झारखंड का रैंक जो प्राप्त हुआ है वो प्राप्त हुआ है दूसरा, ठीक है। ये बहुत अच्छी बात नहीं है, लेकिन याद रख लेना पड़ेगा, क्या पता एग्जाम में पूछ लिया जाए।
प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद 24 दिसंबर 2022 को जा, जारी सामाजिक प्रगति सूचकांक एसपीआई में झारखंड का कौन सा स्थान प्राप्त है? याद कर लेना, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कि भैया इसमें ना वो चौंतीसवां रैंक पे आते हैं। हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्रालय के अंतर्गत रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया द्वारा जारी डेमोग्राफिक सैंपल सर्वे रिपोर्ट जारी की गई है, जिसमें 18 वर्षों से कम उम्र की बालिकाओं का शादी का आंकड़ा लिया गया है। इस रिपोर्ट के अनुसार झारखंड के किस राज्य में सबसे अधिक बालिकाओं की शादी कम उम्र में होती है? ठीक है, ऑप्शंस हैं, ऐसे सवाल का उत्तर क्या करोगे भाई? ठीक है, मैं तो कहता हूँ ऐसा सवाल पूछेगा ही पूछेगा। सबसे ज़्यादा हम लोग रैंक वन पे हैं, सबसे ज़्यादा कम उम्र में शादी झारखंड में हो रहा है। नवीकरणीय ऊर्जा के उपयोग में देश का कौन सा स्थान है? इस पे याद रखने वाली बात यह है कि भैया नवीकरणीय जो उपयोग में देश का जो झारखंड का स्थान है वो है तेरहवां, ठीक है, याद रख लीजिएगा, तेरहवां रैंक है। चलो शाबाश। अगला प्रश्न है, नीति आयोग के द्वारा जारी तीसरा इनोवेशन इंडेक्स में झारखंड का कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये स्थान जो है वो दसवां प्राप्त हुआ है, किसमें? इनोवेशन इंडेक्स में। वहीं पर नीति आयोग के द्वारा 17 जुलाई 2023 को भारत के राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों के लिए जारी निर्यात तैयारी इंडेक्स ईपीआई 2022 में कौन सा रैंक प्राप्त हुआ है? तो यहाँ पर याद रख लेना पड़ेगा, कोई भी ट्रिक लगाओ लेकिन याद कर लेना, बीसवां रैंक प्राप्त हुआ है, ठीक है। सात जून 2023 को जारी पांचवें राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक में बड़े राज्यों की सूची में झारखंड को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये बीसवां रैंक प्राप्त हुआ है झारखंड को, तो दो लगातार बीस-बीस रैंक, ठीक है। अगला है हमारा भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानव मानक प्राधिकार एफ डबल एस ए आई द्वारा विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस के अवसर पर सात जून 2022 को जारी खाद्य सुरक्षा सूचकांक में झारखंड का पूरे देश में कौन सा स्थान प्राप्त है? तो वो स्थान प्राप्त है सोलहवां, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, जीवन की गुणवत्ता मामले में झारखंड का कौन सा शहर पूरे देश में अव्वल रहा है? तो वो शहर जो है आपको बताना है, पूरे देश में हमारी राज्य की राजधानी गुणवत्ता के मामले में सबसे अव्वल रहा है। वहीं पर अगर हम बात करें धनबाद के बारे में, केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के द्वारा वर्ष 2023 के लिए जारी अंतर्राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग फ्रेमवर्क एनआईआरएफ, ठीक है, ऐसे सवाल पूछते हैं ना फंस जाते हो, इसलिए ये सवाल को ऐड किया गया है, के अनुसार आईआईटी आईएसएम धनबाद को बयालीसवां स्थान हासिल हुआ है। मैनेजमेंट कैटेगरी में एक्सएलआरआई जो कि जमशेदपुर में है उसको कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? देखो कितना घुमा के सवाल दिया गया है, ठीक है। अब यहीं से सवाल बन सकता है, इस क्वेश्चन से ही सवाल बन सकता है, इसलिए आप चीज़ों को याद करते हुए चलिएगा, ठीक है। ये आप लोगों ने कर लिया।
अगला आता है centre for science and environment CSE द्वारा 2021-22 के प्रदर्शन के आधार पर तैयार की गई रैंकिंग में सस्टेनेबल, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, सतत विकास लक्ष्य जिसको बोलते हैं, उसमें पूरे देश में झारखंड का कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? भाई याद करो, ठीक है। अभी इसको हम एलिब्रेट नहीं कर सकते हैं क्योंकि वीडियो मुझे लंबा नहीं करना है, जितना जल्दी हो सकता है ये सारे टॉपिक्स को भी सलटना है और आपको कंप्लीट करके धुआंधार मचा देना है, ठीक है। ये सारे सवाल ना रट जाना बस मेरे अनुसार, क्योंकि इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है। ये देखो इतना लंबा सवाल क्या पूछा है, झारखंड राज्य प्रदूषण नियंत्रण board, centre for environment and energy development तथा centre for study of science technology and policy द्वारा संयुक्त रूप से झारखंड के छह शहरों की वायु प्रदूषण स्थिति से संबंधित जारी रिपोर्ट प्रदूषण उत्सर्जन सूची में झारखंड का कौन सा शहर प्रथम स्थान पर है? यानी कि आपको बताना है कि भैया कौन सा शहर प्रथम स्थान पर है, तो वो है रामगढ़, ठीक है। छह शहरों की वायु प्रदूषण स्थिति यहाँ पर नापी गई, ठीक है। इमिशन इन्वेंट्री रिपोर्ट में झारखंड का कौन सा शहर प्रथम स्थान पर है, तो वो रामगढ़ में है, ठीक है। मैं थोड़ा जल्दी करा रहा हूँ ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो, जल्दी जल्दी कर लें, ठीक है। सूचकांक का ये अगला टॉपिक, मतलब हम लोग नौवां टॉपिक पे भी कवर कर रहे हैं। सूचकांक का ये अगला सवाल, देश में जलाशयों के लिए पहली बार हुए जनगणना में रिजर्वायर के मामले में झारखंड का कौन, झारखंड का देश में दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है। जल संरक्षण के लिए किए गए प्रयास में झारखंड का कौन सा स्थान है, तो वो जो स्थान है वो है पांचवा, ठीक है। अब देखो यहाँ पर मैंने सूचकांक ना जल्दी जल्दी इंपॉर्टेंट सवाल करा दिए। अब आपकी ये जिम्मेवारी है कि आप इस सूचकांक को बहुत अच्छे से एकदम रट्टा तरीके से कंप्लीट करो, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी। अब देखो यहाँ पर है प्रमुख नीतियाँ। अब प्रमुख नीतियों को भी याद करना बहुत ज़रूर, ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। अब यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट है, थ्योरेटिकल तो मैं आपको पढ़ाई देने वाला हूँ, लेकिन अगर आप थ्योरी नहीं पढ़ते हैं तो भी आपका ये सवाल बन जाएगा। कैसे बनेगा आइए समझते हैं, ठीक है। अब ये चीज़ को आपको रटना पड़ेगा। सबसे पहले हमने लिखा है Jharkhand industrial investment and promotional policy 2021 का फोकस जो विषय है वो है ease in of start business, ठीक है। वहीं पर झारखंड की पहली सीएसआर नीति जो है किस वर्ष लॉन्च की गई है, तो यह जो नीति लॉन्च की गई है वो 2020 में लॉन्च किया गया है। झारखंड एथेनॉल उत्पादन प्रोत्साहन नीति बहुत इंपॉर्टेंट है बाबू। इथेनॉल उद्योग में निवेश पर कितने प्रतिशत तक का सब्सिडी प्रावधान है, ये सवाल जहां सवाल इंपॉर्टेंट लगेगा वहां हम हैशटैग लगा देंगे, ठीक है। तो ये इथेनॉल उत्पादन के बारे में बात हो रही है और उसके कह सकते हो निवेश पर कितने प्रतिशत तक का सब्सिडी का प्रावधान है, तो वो जो प्रावधान यहाँ पर निर्धारित किया गया है वो निर्धारित किया गया है 25%, ठीक है। ये 25% यहाँ पर याद रख लेना है, ठीक है। सौर ऊर्जा नीति 2022, देखो यहाँ पर समझ लेना, सौर ऊर्जा नीति 2022 में से कौन सा कथन जो है वो सही चुनने के बारे में यहाँ पर बात कही गई है। तो देखिए इसे 4 जुलाई 2022 को मुख्यमंत्री के द्वारा लागू किया गया। इसके तहत वित्तीय बजट जो है 2026-27 तक कुल 4000 मेगावाट और ऊर्जा से बिजली उत्पादक का लक्ष्य रखा गया है। देखो ये सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, इसमें से कोई भी सवाल भिड़ जाएगा एग्जाम में। तीसरा, इस नीति के तहत 1000 सोलर ग्राम की स्थापना का लक्ष्य है, यानी कि सभी चीज जो है वो सभी कथन जो है इनमें से वो सही है, ठीक है। अगला प्रश्न, झारखंड में बने ऐसे वाहनों को प्रथम कितने खरीदारों को रोड टैक्स में 100% तक की छूट मिलेगी, जिसकी स्वीकृति झारखंड कैबिनेट द्वारा झारखंड इलेक्ट्रिक व्हीकल नीति 2022 तहत दी गई है। यानी कि ये इंपॉर्टेंट है 10,000, ठीक है। ऐसे वाहनों को प्रथम कितने खरीदारों को, मतलब 1000, मतलब 10,000 ऐसे खरीदार हैं जिनको इलेक्ट्रिक जो व्हील लेते हैं गाड़ी, उनको छूट मिलेगा रोड टैक्स से, ठीक है ना, जी हाँ। अब ये आता है एमएसएमई प्रोत्साहन नीति 2023, झारखंड स्टार्टअप पॉलिसी 2023, झारखंड आईटी डाटा सेंटर और बीपीओ इन्वेस्टमेंट प्रमोशनल नीति 2023 और झारखंड निर्यात नीति 2023 कब लॉन्च किया गया। अब अगर हम इतना एक एक क्वेश्चन में ऐड कर दिए हैं, याद कर लेना बाबू, 15 नवंबर 2023, ठीक है, भगवान बिरसा मुंडा के जयंती और झारखंड स्थापना दिवस पर इतना नीति जो है वो लॉन्च किया गया। अब इतना तो पढ़ना पड़ेगा, ठीक है ना, अब याद कर लोगे काम बन जाएगा, सिंपल सी फंडा है, ठीक है। झारखंड कारखाना संशोधन विधेयक 2023 जो झारखंड विधानसभा द्वारा 2 अगस्त 2023 को पारित किया गया, उसके संबंध में कौन सा कथन जो है वो असत्य है। मतलब कारखानों के लिए एक संशोधन विधेयक लाया गया 2 अगस्त 2023 को, इसको पारित भी किया गया। इनमें से कौन सा जो है वो ऑप्शंस असत्य है? मैं आपको सीधा आंसर बताऊंगा क्योंकि अभी बिल्कुल भी टाइम नहीं है कि मैं आपको इधर उधर लेके चलूं, ठीक है। अब इस प्रश्न का आपको उत्तर बता देना है, पहले तो आप खुद आंसर करो, ठीक है। या विधेयक जो है प्रवर समिति आप कह सकते हैं द्वारा अनुशासित है, ठीक है, ये कथन जो है वो असत्य है। क्लियर। आगे बढ़ते हैं, झारखंड फार्मास्यूटिकल पॉलिसी 2023 का जो मुख्य उद्देश्य रहा है वो रहा है कि हम झारखंड को निवेशकों के लिए पसंदीदा जगह बनाएं, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। और एक करोड़ मतलब एक लाख करोड़ रुपए से अधिक के निवेशों को आकर्षित करना और पाँच लाख व्यक्तियों को रोजगार मुहैया कराना इसका उद्देश्य है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। झारखंड औद्योगिक एवं निवेश प्रोत्साहन नीति 2021 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो 2021 की अगर हम बात करते हैं, और वो भी अगर हम बात करते हैं औद्योगिक निवेश प्रोत्साहन नीति 2021 की, तो इनमें से सारे जो कथन हैं वो एकदम से सत्य हैं। ठीक है, इसका जो लक्ष्य रखा गया वो भी हम आपको बता देना चाहेंगे कि पाँच वर्षों के लिए लागू किया गया। ठीक है, और इसका उद्देश्य पाँच लाख लोगों को रोजगार, एक लाख करोड़ से अधिक निवेशों को प्राप्त करना, ऐसी चीज़ें यहाँ पर सामने आई है, इसका उद्देश्य है ना। अब यहाँ पर है कि झारखंड प्रतियोगी परीक्षा भर्ती के अनुसूचित साधनों को रोकथाम एवं निवारण के उपाय विधेयक 2023। झारखंड सरकार विधानसभा 3 अगस्त 2023 को एक विधेयक पारित किया गया था, जिसमें से ये कहा गया कि भैया नकल अगर करोगे तो सीधा जेल में डाल देंगे। ठीक है, अब यहाँ पर पूछा गया है कि इनमें से कौन सा असत्य है, तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर दिया गया है कि न्यायालय द्वारा सजा होने पर संबंधित परीक्षार्थी पाँच साल तक प्रतियोगिता परीक्षा में शामिल नहीं हो सकेगा। ये एक्चुअली क्या है, देखो ध्यान से, इस विधेयक का मुख्य उद्देश्य है परीक्षाओं में होने वाली चोरी को रोकना, बिल्कुल सही। राज्य लोक सेवा आयोग, कर्मचारी चयन आयोग, भर्ती समितियों द्वारा आयोजित की जाने वाली परीक्षाओं और राज्य सरकार के लोक उपक्रमों द्वारा आयोजित परीक्षा के अलावा निगम और निकायों द्वारा आयोजित की जाने वाली परीक्षाओं पर यह लागू होगा। परीक्षार्थी अगर नकल करते हुए पकड़ता जाता है तो उसे एक साल की सजा, ठीक है, पाँच साल, पाँच लाख तक जुर्माना, दूसरी बार पकड़ जाने पर तीन साल की सजा और दस लाख का प्रावधान है। ये सारी चीज़ें हैं। ठीक है, अब आपको ये बात याद रख लेना है, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं फटाफट तरीके से। खेल नीति 2022 इंपॉर्टेंट है बच्चा। प्रशिक्षकों को प्रोत्साहन करने के लिए कौन सा पुरस्कार का प्रावधान है? तो याद रख लीजिएगा जयपाल सिंह मुंडा, ये कोच के लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, नई पर्यटन नीति 2022 का सही कथन को आपको चुलान आ, मतलब आ, कहते हैं फिर से जीवा जो उलट जाता है, चुलान करने के लिए हम बोलने लगे, चुनाव करना है आपको। ठीक है, सही कथन को आपको चुनाव करना है। और मैं आपको बता दूं इस प्रश्न का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि पर्यटन नीति के तहत कैपिटल इन्वेस्टमेंट पर 10 करोड़ की लिमिट तक 20 से 25% का सब्सिडी का प्रावधान है और बाकी चीज़ें यहाँ पर समान है। आप ये सारी चीज़ें याद कर लेना। ठीक है, अभी मुझे 100 क्वेश्चंस और कराने हैं तो जल्दी जल्दी भगाते हैं, क्योंकि कम से कम क्वेश्चंस तो भी करा दे, है ना। <clears throat> चलिए आ जाते हैं बजट पे। ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, दसवां टॉपिक है हमारा आज का, और ये भी इंपॉर्टेंट, दसवां नहीं ये ग्यारहवां टॉपिक होना चाहिए आई थिंक, बिल्कुल। दस उधर हो गया, ठीक है, खेल कर लिया, आठ कर लिया, नौ कर लिया सूचकांक, दस कर लिया, अभी नीतियाँ, ग्यारहवां टॉपिक है जी ये, ठीक है। और सारे सवाल जो हैं वो इम्पॉर्टेंट हैं, एक एक सवाल चुन चुन के सवाल जो है वो इम्पॉर्टेंट यहाँ पर कर रहा हूँ। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं झारखंड बजट 2023-24 में किस जिले में मिल्क प्रोडक्ट प्लांट की स्थापना का प्रवस, मतलब प्रस्ताव है, ठीक है। झारखंड बजट 2023-24 में तो वो आ जाएगा मिल्क प्रोडक्ट प्लांट का जो स्थापना के लिए प्रस्ताव है वो रांची में खोले जाने की बात कही गई है इस बजट में, ठीक है, कि रांची में हम लोग मिल्क प्रोडक्ट प्लांट खोलने की बात करेंगे, ठीक है। 2023-24 में ग्राम सेतु योजना के तहत कितने पुलों का निर्माण का प्रस्ताव है? बहुत पहले आया था ग्राम सेतु जो योजना है, और इस योजना का मुख्य उद्देश्य था कि ग्राम में गांवों के आसपास पुल पुलिया का निर्माण कराना। तो ये बजट में जो बात कही गई है कि कुल कितने पुलों का निर्माण कराना है, तो 23-24 के बजट में कहा गया है कि 70 पुलों का निर्माण लगभग लगभग कराना है, ठीक है। बजट 2023-24 में खेलकूद को बढ़ावा देने के लिए किस क्लब की स्थापना का प्रस्ताव है? तो सिद्धू कानू क्लब के नाम से आ, क्लब खोलने की बात कही गई है इस बजट 2023-24 में। बजट 2023-24 में किन दो स्थानों पर मेगा लिफ्ट सिंचाई परियोजना का प्रस्ताव है? ठीक है, तो पलामू और ये हमारा आ जाता है ऑप्शन नंबर ए, जो कि राइट आंसर हो जाएगा कि पलामू तथा पटमदा का यहाँ पर खोलने का प्रस्ताव है, ठीक है, मतलब सिंचाई परियोजना का प्रस्ताव दिया गया है इस बजट में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, झारखंड बजट 2023-24 में वर्ष 2022-23 के लिए राज्य का विकास दर कितने प्रतिशत जो है रहने का अनुमान है? अगर हम बात करें 2023-24 का और 22-23 का, तो इस बार जो है लगभग 7.8% रहने का अनुमान है, ठीक है। मतलब बजट 2023-24 में ऐसा अनुमान किया गया कि इसमें विकास दर इतना रहा है। समझ में आ रहा है कि नहीं? जी हाँ। झारखंड बजट 2023-24 में मिलेट मोटा अनाज को अधिक अधिक प्रोत्साहित करने के लिए, मतलब ज़्यादातर प्रोत्साहित करने के लिए कौन सा मिशन आरंभ किया गया? और ये जो मिशन था वो था मिलेट मिशन, ठीक है। मोटका अनाज, बड़ी मज़ा आता है मोटका बोलने में, तो ये मोटा अनाज जो है वो आप याद रख लीजिएगा, मिलेट मिशन के तहत इसको प्रोत्साहित करना है, आगे बढ़ाना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, झारखंड बजट 2023-24 में वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए राजकोषीय घाटा का कितना प्रतिशत अनुमानित है? अब देखो ये सवाल ना बच्चा आंसर ही कर सकता है, रट सकता है, क्योंकि इसको इकोनॉमिक्स में पढ़ना है। हालांकि आप जानते हैं तो बहुत अच्छे से जानते होंगे कि राजकोषीय घाटा क्या होता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। झारखंड बजट 2023-24 में वर्ष 2023-24 में राज्य का आर्थिक विकास दर 11-12 के लिए मूल्य पर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान है? तो ये लगभग 7.4% रहने का अनुमान है। वहीं पर तेईस चौबीस में तेईस चौबीस में राज्य का आर्थिक विकास दर कितना रहने का अनुमानित किया गया है? तो वो भी आप आंसर करेंगे कि 11.6% रहा है। ठीक है, झारखंड बजट 2023-24 में सरकार के आय का सबसे बड़ा जो स्रोत बताया गया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है बच्चा, बजट में अभी तक जितने भी सवाल कराए उसमें से सबसे इंपॉर्टेंट है वो है केंद्रीय करों में हिस्सेदारी। ये सबसे बड़ा प्रॉफिटेबल होगा आय के लिए। ठीक है, जी हाँ। <clears throat> झारखंड बजट 2023-24 में सरकार के खर्च का सबसे ज्यादा हिस्सा जो है वो किस क्षेत्र में जाएगा? सबसे ज्यादा कहां पर जाएगा? तो 23-24 में शिक्षा के क्षेत्र में ये सबसे ज्यादा जाने वाला है। क्लियर? पहले आप आंसर भी करते जाना और बताते भी जाना। झारखंड बजट 2023-24 में तीन जगहों पर मनोचिकित्सा केंद्र की स्थापना का प्रस्ताव है और वो स्थान इसमें से नहीं की जाएगी, इस स्थान में इसकी स्थापना नहीं की जाएगी। तीन जगह खोलने की बात कही गई है मनोचिकित्सा केंद्र, एक तो पलामू, चाईबासा, दुमका, बोकारो में नहीं की जाएगी। अगला आता है झारखंड बजट 2023-24 में किस स्थान पर नेतरहाट स्कूल के तर्ज पर आवासीय स्कूल बनाने की बात कही गई है? मतलब जैसे नेतरहाट स्कूल है उसी प्रकार से इस स्कूल को भी आवासीय स्कूल बनाने की बात कही गई है और उस स्कूल का नाम आपको बता देना चाहते हैं, मतलब किस स्थान पर जो बनाने की बात कही गई है वो है हमारा दुमका बोकारो। ठीक है, ये मतलब उपरोक्त सभी आप यहाँ पर कर सकते हैं। जी हाँ बिल्कुल। आगे बढ़े, थोड़ा सा जल्दी जल्दी, थोड़ा सा टेक्निकल एरर आ, आ जा रहा है। टेक्निकल एरर ये कि ये जल्दी से स्लाइड नहीं हो रहा, जिसकी वजह से मेरा ध्यान पढ़ाने से ज़्यादा इसको सही करने में लग जा रहा है, तो थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट आप करेंगे। ठीक है, चलिए इसका PDF हम आपको दे देंगे, आप उसके लिए बेफिक्र रहिए। जहाँ इंपॉर्टेंट है वहाँ चलते हैं, यहाँ पर आ जाते हैं। केंद्रीय जनजाति मामलों के मंत्री अर्जुन मुंडा ने वन धन योजना के तहत खूंटी जिले के किस प्रखंड से देश की पहली मोती खेती योजना की शुरुआत की? और ये पॉइंट मतलब एग्जाम में पूछा जा सकता है। ठीक है, मतलब मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पर इस सवाल से, मतलब इस टॉपिक से सवाल पूछे जा सकते हैं और मैं चाहूँगा कि आप इसको कवर करें। अब ये जो सवाल है ना, वो सवाल है आपका आर्थिक सर्वेक्षण वाले टॉपिक्स पे। ठीक है, इसको मत समझना कि सर वही वाला आप करा रहे हैं। तो मोती खेती योजना इंपॉर्टेंट है बच्चा, अड़की, अड़की से शुरुआत की जा रही है झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री अर्जुन मुंडा और वर्तमान में केंद्रीय जनजाति मामलों के मंत्री के द्वारा खूंटी जिले में इसकी शुरुआत की जा रही है, ठीक है। अब यहाँ पर जो चीज़ें हमें याद रखनी है उसको याद रखना, जैसे 2022-23 के अनुसार झारखंड प्रति व्यक्ति आय के मामले में वर्ष 2020-21 में देश के 28वें राज्य कौन से स्थान पर रहा है, मतलब 28वें राज्यों में से झारखंड कौन सा स्थान पर रहा है, तो वो आंसर हो जाएगा 26वां, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, क्लियर हो गया। अब यहाँ पर बताना है आपको कि देखो ये सवाल मैच हो जाता है एग्जाम में, ठीक है, हूबहू सवाल मैच हो जाते हैं, भले बहुत बच्चे इस सवाल को समझ नहीं पाते हैं लेकिन सवाल मैच हो जाता है। तो मैं सोच रहा हूँ कि यार तुम्हें समझ आए या ना आए, सवाल तो फिट करके ही रहना है, ठीक है। तो यहाँ पर जी भी ए में 2021-22 में किस क्षेत्र की हिस्सेदारी सबसे ज़्यादा रही है, आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट 2022-23 के अकॉर्डिंग, तो आप आंसर करेंगे कि भाई तृतीय क्षेत्र में जो है वो सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी रहा है, ठीक है। उसके बाद हम लोग थोड़ा सा इम्पोर्टेंट सवाल पर करेंगे कि गरीबों का प्रतिशत रहा है बहुआयामी आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट 2022-23 के अनुसार कि 2019-20-21 में झारखंड में जो प्रतिशत रहा है वो कितना रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर सवाल फंस सकता है एग्जाम में, 36.6% रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर एक थोड़ा सा बजट का भी सवाल आ जाता है, तो कभी आर्थिक सर्वेक्षण का भी आ जाता है। टेंशन ना लो, ये पूरा PDF मिल जाएगा आपको, आप उसे कर लेना, लेकिन मुझे जो चीज़ ज़रूरी लग रहा है बस वही बता रहा हूँ, ठीक है। 2023-24 में किस वर्ष तक जीरो ड्रॉप आउट पंचायत बनाने का लक्ष्य रखा गया है, तो ये जो लक्ष्य है वो 23-24 ही रखा गया है, इंपॉर्टेंट है, कर लेना एग्जाम में, ठीक है। चलो, किस स्थान पर पीपीपी मोड में अल्कोहल डेडिकेशन सेंटर खोलने का प्रस्ताव है, तो ये अल्कोहल वाला तो बच्चा सभी को याद रह जाएगा, रांची हो जाएगा, ठीक है। 2023-24 के तहत मानकी मुंडा शासन व्यवस्था 11 JPSC के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तहत मानकी मुंडा डाकुआ आदि को किस प्रकार का वाहन सुलभ जो है करा जाए कराया जाएगा। तो जितने भी आप लोगों ने शासन व्यवस्थाओं में पढ़ा होगा कि मानकी का क्या काम होता है, ठीक है, डाकुआ का क्या काम होता है, मुंडा किसको बोलते हैं, ठीक है, जो उनके शासन प्रणाली है, उस उन लोगों के लिए झारखंड बजट 2023 में उनको वाहन ये कराया जाएगा, दो पहिया वाहन, ये इंपॉर्टेंट है और ये चीज़ भी आपको याद रख लेनी चाहिए, ठीक है।
<clears throat> 2023-24 में राज्य सरकार द्वारा कौन सा पोर्टल विकसित करने का प्रस्ताव था बजट 2023-24 में? तो वो था आरटीआई पोर्टल, ठीक है, आरटीआई पोर्टल। क्लियर हो गया? जी हाँ। और यहाँ पर हाँ, किस तिथि को वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव द्वारा आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट 22-23 रिपोर्ट पेश की गई? तो वो जो तिथि थी वो थी 2 मार्च, और वही रिपोर्ट के अनुसार हम लोग चीज़ों को यहाँ पर पढ़ रहे हैं, ठीक है। आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट 2022-23 के अनुसार झारखंड का जो 21-22 में विकास का दर रहा है वो कितना रहा है, ये इंपॉर्टेंट है, 8.2% इसका विकास दर रहा है, याद रख लीजिएगा, ठीक है। वहीं पर आर्थिक सर्वेक्षण 22-23 के अनुसार 2020-21 में झारखंड के आय में कितने प्रतिशत की कमी दर्ज की गई है, तो वो होगा 5.5, ठीक है। बाकी हम लोग चलते हैं आगे, विविध टॉपिक शुरू हो गया है और इसके लगभग 90 क्वेश्चंस हैं, और मुझे लगता है कि ये 90 क्वेश्चंस से लेकर के 120 क्वेश्चंस हैं, माफ़ी चाहूँगा, 90 से लेकर के 120 क्वेश्चंस हैं, और इस 120 क्वेश्चंस को आपको जो है ना एज इट इज़ रट लेना है, मतलब कैसे भी आपको कंप्लीट कर ही लेना है, कुछ करो या ना करो लेकिन इसे ज़रूर कंप्लीट कर लेना। ये मेरा पर्सनली रिकमेंडेशन रहेगा कि बाबू तुमको इसको कंप्लीट करके ही जाना है। जैसे सवाल एक से शुरू करते हैं, जल्दी जल्दी करना होगा क्योंकि सवालों को याद भी तो करना है, आपको खुद याद करना है भाई, तो जल्दी से सवालों को समेट देते हैं, ठीक है। ठीक है, ये कलेक्शन हम आपके लिए लाए हैं ताकि आप चीज़ों को कर सकें। मयूराक्षी नदी पर स्थित झारखंड के सबसे लंबी नदी पुल जो दुमका सदर प्रखंड के कमदाबाद में मसलिया के मकरमपुर को सिंगरी हरको सड़क से जोड़ता है, इसकी लंबाई कितनी है? ठीक है, इंपॉर्टेंट है सवाल, ठीक है, 2340 मीटर है। यहाँ पर दो सड़कों की बात कर रही है, दुमका सदर प्रखंड के कुछ जगहों की बात हो रही है जिसमें सड़कों की जोड़ने की बात कही गई है कि जिसकी लंबाई कितनी है, तो तेईस मतलब तेईस सौ चालीस आपको याद रख लेना है, ठीक है, क्लियर हो गया। अगला सवाल है, झारखंड के किस जिले में लिक्विड यूरिया प्लांट का आधारशिला रखा गया है? लिक्विड यूरिया प्लांट जो है वो बात कही गई है कि देवघर में हम इसका बनाएंगे, ठीक है। नाबार्ड ने 2023-24 में झारखंड के कितने करोड़ रुपए की ऋण योजना प्रस्तुत की है? तो नाबार्ड जो है वो झारखंड के लगभग लगभग तैंतालीस हजार सात सौ पच्चीस करोड़ रुपए लोन कह सकते हैं ऋण योजना प्रस्तुत किया है। किसने? नाबार्ड ने।
किस शहर में पहली बार डबल डेकर फोर लेन, ठीक है, एलिवेटेड रोड का निर्माण किया जा रहा है? तो रांची में डबल डेकर ये रोड ये किया जा रहा है। माफ़ी चाहूँगा, रांची हमने कह दिया आंसर, लेकिन आंसर जो होगा वो जमशेदपुर होना चाहिए। जी हाँ, जमशेदपुर जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। Clear clear clear, yes sir. आगे बढ़ते हैं। झारखंड के कौन सा संस्थान टीबी रोगियों को पोषण सहायता प्रदान करने के लिए पोषण बास्केट जो है वो वितरित करेगा? ठीक है, वो है सीसीएल। सीसीएल टीबी रोगियों को पहले भी सवाल कराया है, अब भी करा रहा हूं। अगला प्रश्न है कि गरीब, यहाँ पर ध्यान से दे, देख लीजिएगा, गरीबों को बेहतर स्वास्थ्य, यहाँ पर सही कर लेना, सुविधा मुहैया कराने के लिए और डॉक्टर और स्वास्थ्य कर्मियों के बीच म्यूचुअल कॉपरेशन को लेकर के झारखंड के सबसे बड़े अस्पताल झारखंड रिम्स में किसके साथ एमओयू हुआ है? तो ये जो एमओयू हुआ है वो सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ साइकेट्रिक से एमओयू हुआ है कि बेहतर गरीबों को स्वास्थ्य सुविधा प्रोवाइड कर सके। ठीक है जी। अगला आता है हमारा, झारखंड के किस संस्थान में संस्थापित स्थापित कंपनी टेक्सोमिन ने मेक इन इंडिया अभियान को बढ़ावा देते हुए बोरवेल कपास का निर्माण किया है? तो वो होगा आईआईटी आईएसएम धनबाद। ठीक है, किस नगर निगम में साबरमती नदी के आधार पर रिवर फ्रंट का विकास किया जा रहा है? तो वो होगा मेदिनी नगर निगम। क्लियर? जल्दी जल्दी बढ़ा रहा हूं ताकि चीजें आपके भी कंप्लीट होते जाए और हमारा भी काम तमाम हो जाए। सात दिसंबर 2023 को नीति आयोग द्वारा घोषित एबीपी की पहली डेल्टा रैंकिंग में पूर्वी भारत में झारखंड के दुमका जिले का रामगढ़ प्रखंड को कौन सा स्थान मिला है? आंसर हो जाएगा दूसरा स्थान मिला है। ठीक है, अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत पहले चरण हेतु झारखंड के 20 स्टेशनों का चयन किया गया। इस योजना के तहत सभी चरणों के लिए झारखंड के कुल कितने स्टेशन का चयन किया गया है किया गया है? ठीक है, तो ये बात याद रख लेना कि भैया संतावन। ठीक है, अमृत भारत स्टेशन योजना एकदम अम, जो है ना अमृत जैसन मखमल हो जाएगा आपका स्टेशन, लगेगा कि जैसे हम लोग एयरपोर्ट में हैं, बहुत मजा आएगा। ठीक है, अगला प्रश्न यहां पर समझते हैं, पंचायत प्रतिनिधियों का मानदेय भत्ता बढ़ाने के लिए कौन सा जो कथन है वो सत्य है? कौन सा कथन जो है वो सत्य है? तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, समय ज़्यादा नहीं लेता हुआ, कि मुखिया को एक हज़ार रुपये की जगह पच्चीस सौ और उप मुखिया को पाँच सौ की जगह बारह सौ रुपया दिया जाएगा।
प्रखंड प्रमुख को पाँच हजार रुपये की जगह आठ हजार दिया जाएगा और जिला परिषद अध्यक्ष को दस हजार की जगह बारह हजार रुपये तथा जिला परिषद उपाध्यक्ष को पचहत्तर सौ की जगह दस हजार रुपया दिया जाएगा। लगभग लगभग सही कथन सत्य है, ठीक है। पहली नाव एम्बुलेंस का परिचालन साहेबगंज जिले में किस नदी से किया गया? तो साहेबगंज जिले में जानते हैं कौन सा नदी फेमस है, तो वो हो जाएगा गंगा नदी, ठीक है। केंद्र सरकार के द्वारा एकीकृत विकास के लिए झारखंड के कितने आदिवासी गांवों का चयन किया गया है? तो 5755 आदिवासी गांवों का चयन किया गया है, ठीक है। अगला आता है 2 मई 2023 को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के द्वारा झारखंड में कितने उत्कृष्ट विद्यालय सीएम स्कूल ऑफ एक्सीलेंस का उद्घाटन किया गया है? ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है। तो यहाँ पर आंसर जो हो जाएगा, कुल एक्सीलेंस अगर स्कूल की बात की जाए तो वो 80 आ जाएगा, ठीक है। अगला सवाल स्टैटिक इंपॉर्टेंट है। झारखंड में पहली बार किस महिला अधिकारी ने प्रशासनिक सेवा संघ की अध्यक्ष बनकर इतिहास रचा है? तो उनका नाम है रंजीता हेम्ब्रम, जो कि प्रशासनिक सेवा संघ के अध्यक्ष के रूप में चुनी गई हैं। किस वर्ष तक झारखंड को टीबी मुक्त बना दिया जाएगा? और ये झारखंड का लक्ष्य है, वो जो वर्ष है वो है 2024, और ये पॉइंट भी आप लोगों ने कर लिया, ठीक है। <clears throat> आपकी सरकार आपके द्वार का शुभारंभ झारखंड के किस मुख्यमंत्री, मतलब झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा जिला से किया गया? ये भी इंपॉर्टेंट है भाई, इंपॉर्टेंट है। गिरिडीह जिले से शुरुआत किया गया था। आपकी सरकार आपकी द्वार सभी डिस्ट्रिक्ट वो जा रहे थे, जिसकी शुरुआत गिरिडीह से की गई थी। इंपॉर्टेंट है, बन सकता है सवाल। अमृत 2.0 की योजनाओं की स्वीकृति देश का पहला राज्य कौन बन गया है? तो ऐसा सवाल में तो आप तो आंखें बंद करके आंसर मार देंगे कि सर झारखंड बन गया है, ठीक है। झारखंड के किस साहित्यकार को चौदहवां प्रेमचंद स्मृति कथा सम्मान जो है प्राप्त हुआ है? तो झारखंड के जो रणेंद्र हैं, आप लोगों ने बहुत चीज़ें पढ़ता पढ़ा भी होगा, गायब होता हुआ देश वगैरह वगैरह, ठीक है। रणेंद्र को ये पुरस्कार सम्मानित किया गया है। छत्तीसगढ़ में आयोजन हुआ था ट्राइबल फाउंडेशन की ओर से ग्लोबल ट्राइबल क्वीन 2022। इसमें खिताब जो जीता है वो किस लड़की ने जीता है? तो वो उस लड़की का नाम है पूजा लकड़ा, ठीक है। पूजा लकड़ा ने छत्तीसगढ़ में वहां पर खिताब जीता है। हाल ही में अस्मिता दोरजी पूरक ऑक्सीजन का उपयोग किए बिना माउंट एवरेस्ट के दक्षिण शिखर तक पहुंचने वाली भारतीय महिला बनी। उनका संबंध जो है वो झारखंड के किस जिला से है? तो वो है जमशेदपुर से, ठीक है। बिना ऑक्सीजन के माउंट एवरेस्ट के दक्षिण शिखर पर पहुंचने वाली ये महिला बनी है, तो ये भारतीय महिला बनी है, उनका संबंध है जमशेदपुर से। क्लियर हो गया।
आगे बढ़ते हैं। रामगढ़ जिले की पंद्रह वर्षीय सुभांशी चक्रवर्ती द्वारा निर्देशित किस फिल्म ने बुसान फिल्म फेस्टिवल में विजेता दर्ज किया है, विजेता बनी है? तो ये आंसर हो जाएगा नाटोक, नाटोक करके है। हाल ही में गठित झारखंड ट्राइब ट्राइब्स एडवाइजरी काउंसिल के पदेन अध्यक्ष कौन है? तो वो हैं हमारे हेमंत सोरेन जी। ठीक है, ज्यादा सवाल बचा नहीं है, इन सभी सवालों को आपको कर लेना है। ठीक है, महिला एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी 2023 का शुभंकर क्या था? और ये आपको याद रख लेना है, जूही हथनी, जो आपको थंबनेल में नजर आया ना, यहां से सवाल फंसेगा बॉस, इसीलिए मैं कह रहा हूं याद रख लेना, जूही हथनी इसका शुभंकर था। महिला एशियन चैंपियन ट्रॉफी में कुल कितने टीमों ने भाग लिया था? तो टीमों की अगर हम बात करें तो कुल छह टीमों ने भाग लिया था। और आयोजन जो है वो किस मैदान पर किया गया था? तो आयोजन जो है वो खेल गांव स्टेडियम रांची में किया गया था। अब छह देशों में से कौन सा देश इसमें से भाग नहीं लिया था? म्यांमार ने भाग नहीं लिया था। ठीक है, और अगला प्रश्न है कि एशियन गेम्स चैंपियन ट्रॉफी में भाग लेने वाली जो भारतीय टीम में झारखंड से शामिल जो खिलाड़ी थी वो कौन-कौन सी थी? तो थी भाई निक्की प्रधान थी, सलीमा टेटे थे, संगीता कुमारी थी। तो आंसर क्या होगा? उपरोक्त सभी। क्लियर? यस सर, यहाँ तक तो क्लियर हो गया और हमारा ये पूरा सेशन भी समाप्त हो गया। तो मैंने कुल ग्यारह टॉपिक्स कराए, तीन टॉपिक्स आपके ऐप पे करा दिए जाएंगे, आप बिल्कुल भी बेफिक्र रहिए और एकदम चिंता की कोई बात ही नहीं है, आप आराम से करते रहो। ठीक है, बाकी मेरा ये शुभकामना रहेगा आप सभी को कि भाई आपको ना बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाई करना है। ठीक है, आपके लिए ये सेशन लाया गया था ताकि आप करंट अफेयर में महारत हासिल हो सके और ये आपके लिए बेनिफिशियल होगा। ठीक है, ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है माय डियर स्टूडेंट्स, और ये नंबर पे आप कॉन्टैक्ट करके क्लासेस के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, कोई भी क्वेरीज हो तो वो प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, साथ ही हमारा ऐप डाउनलोड करना बिल्कुल भी मत भूलिए और लगाइए झारखंड का सबसे बेहतरीन टेस्ट सीरीज जो एग्जामिनेशन पैटर्न पे है। ऐप डाउनलोड कर लीजिए Jharkhand Warrior, प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक भी दिया जा रहा है और वहां से एक टेस्ट लगा लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि वाकई में सर आपका टेस्ट बेहतरीन है, लाजवाब है। बाकी ये नंबर आपकी जानकारी के लिए, कोई भी क्वेरीज के लिए आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं और Telegram ज़रूर से ज्वाइन कर लेना, Jharkhand Warrior Telegram ग्रुप याद करके ज्वाइन कर लेना। ठीक है, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा ना तो ईमानदारी से एक लाइक कर दीजिएगा और सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और मुझे कमेंट करके ये बात ज़रूर बताइएगा कि सर सेशन कैसा लगा। ठीक है, इसी के साथ मिलते हैं एक और मैराथन के साथ, और वो मैराथन है Jharkhand GK एक्सपेक्टेड 1000 क्वेश्चन, और मुझे पूरा उम्मीद है कि वो Jharkhand GK एक्सपेक्टेड 1000 क्वेश्चन से सवाल फंसेगा एग्जामिनेशंस में और 100% फंसेगा। ठीक है, इसलिए बच्चे रेडी रहिएगा नेक्स्ट मैराथन के लिए। तब तक मैं आप सभी से विदा लेता हूं। Thank you so much, take care.
आशा करता हूं कि ये वीडियो आप सभी को पसंद आ रहा होगा, लेकिन मैं एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन देने के लिए आया हूं। जिन भी भाई बंधु ने अभी तक टेस्ट सीरीज नहीं ज्वाइन करा है, ये ज्वाइन कर लीजिए। ये मैं आपको बार बार कहने के लिए इसलिए आ रहा हूं क्योंकि आपका जो टेस्ट सीरीज है वो एग्जामिनेशन पैटर्न पे है, आप चीजों को एनालिसिस कर पाएंगे। ऐसा नहीं कि हमने टेस्ट में अकड़ बकड़ बम्बे वो कुछ भी क्वेश्चन डाला है। जो जो टॉपिक आपके सिलेबस में मेंशन है वो वो टॉपिक वहां पर आपको बताया जाएगा कि बाबू आपका ये चीज में स्कोर कम हो रहा है, आप इसे इंप्रूवमेंट करिए। मान लीजिए झारखंड के स्वतंत्रता संग्राम के बारे में आप लोगों को पढ़ना है या फिर झारखंड गठन आंदोलन के बारे में पढ़ना है और आपने नहीं पढ़ा है और टेस्ट सीरीज में आप गलत कर रहे हो, आपको ये हिंट्स दिया जाएगा कि ये टॉपिक आपको कर लेना चाहिए। ठीक है, लिमिटेड है ये सभी छात्र, झारखंड के तमाम जिलों से बच्चे जो है हमारे इस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर चुके हैं, आप भी करिए। ठीक है, हमारा ऐप अभी तक सत्तर हजार बच्चों ने डाउनलोड करा है, आप भी जाइए और अपना रैंक वहां पर देखिए कि दस हजार, पांच हजार, एक हजार में कितना हमारा रैंक आ रहा है। पेपर टू और पेपर वन सबसे बेस्ट एनालिसिस के लिए होगा। Thank you. Class अगर पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक भी करते चलना।